जीतना है तो करो तैयारी एक्शन की, जीतना है तो करो तैयारी एक्शन की, मंजिल मिलेगी जरूर गर है तड़प सिलेक्शन की। नमस्कार दोस्तों, मैं Uday Singh maths guru Uday sir YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं UPTGT PGT मैथमेटिक्स के अंतर्गत अग्निपथ टेस्ट सीरीज, जिसका हम यूनिट वाइज टेस्ट कर रहे हैं। और इस यूनिट में हमने दो चैप्टर सम्मिलित किए हैं, जिसमें है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज और दूसरा है इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। चलिएगा शुरुआत करेंगे हम इस क्वेश्चन नंबर वन की। कह रहा है कि साइन ए प्लस बी बटे cos A minus B equal to one minus M बटे वन प्लस एम, तो कह रहा है then the value of M, M की वैल्यू फाइंड करनी है। हम एक काम कर रहे हैं, इनको पलट ले रहे हैं, है ना, वन प्लस एम को ऊपर कर ले रहे हैं, इसको नीचे, तो पलट दिया हमने, तो कितना आ गया भाई, ये आ गया हमारे पास वन प्लस एम बटे वन माइनस एम, और यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा कितना, ये कॉस ए माइनस बी ऊपर चला जाएगा और ये हो जाएगा हमारे पास साइन ए प्लस बी। ठीक है, हम यहाँ पे लगाएंगे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो, योगांतरा अनुपात लगाएंगे और ऊपर हम घटाएंगे। तो चलिए यह आ जाएगा वन प्लस एम, ऊपर घटा दीजिए, माइनस का वन हो जाएगा, प्लस का एम हो जाएगा, और नीचे क्या करना, जोड़ना है, तो ये हो जाएगा हमारे पास अंश और हर को जोड़ दीजिए उसी में। ठीक है, अंश में हर को नीचे ऊपर घटाया गया और नीचे क्या किया गया है, अंश में ही हर को जोड़ा गया है, है ना। कंपोनेंडो डिविडेंडो का अनुपात आप सभी जानते हैं, अपान बी लिखा होता तो हम उसे A minus B upon A plus B भी लिख सकते हैं, दोनों इक्वल ही होते हैं, दोनों रेशियो इक्वल होंगे। तो इसे क्या लिखेंगे हम, इसे लिखेंगे कॉस में A minus B minus sine A plus B divided by, और इसे लिखेंगे cos A minus B plus sine A plus B. ठीक है, अब क्या करें, वन से वन काट दें और एम से एम यहाँ पे कट जाएगा, ऊपर हो गया टू एम, नीचे हो गया two, two M by two, है ना। इधर क्या हो गया भाई, इधर हो गया टू एम बाई टू। अच्छा, इधर हम sine C cos C minus cos D लगा सकते हैं, लेकिन एक को चेंज कर लें तब। तो भाई यहाँ पे हम चेंज करते हैं, इस वाले को चेंज कर लेते हैं। भाई ये pi by A plus B लिखा है ना, साइन थीटा को अगर मैं कॉस बनाना तो क्या लिखेंगे, नब्बे माइनस थीटा। ठीक है, तो बना देते हैं भाई इसे, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा cos A minus B minus, हमने इससे भी कॉस बना लिया और क्या किया, नब्बे मतलब पाई बाई टू हो गया हमारे पास, पाई बाई टू, ठीक है, माइनस ए माइनस बी हो जाएगा, है ना, नब्बे माइनस थीटा लिख दिया हमने इसको, नब्बे माइनस थीटा, और इसे क्या लिखना है, इसे लिख देना है साइन ए प्लस बी। यहाँ पे सॉरी पहले कॉस ए माइनस बी है ना, स्टार्टिंग में क्या है, कॉस ए माइनस बी, कॉस ए माइनस बी, और यहाँ लगाएंगे प्लस और इसे भी बदलेंगे कॉस में, और ये आ जाएगा 90 माइनस ए माइनस बी, ठीक है। ऊपर cos C minus cos D का सूत्र लगाएंगे, cos C minus cos D मतलब क्या हो जाएगा, two into cos C minus cos D, two into sine C plus D बटे दो। साइन सी देखो A minus B plus pi by two minus A से ए कट जाएगा, pi by two minus two B, अब बटे दो होता है तो कितना हो जाएगा ये pi by four minus B, कितना आ जाएगा ये पाई बाई फोर माइनस का बी, है ना। चलिएगा उसके बाद अब देखेंगे साइन हो गया भाई, आगे क्या साइन डी माइनस सी होता है, साइन को रहने दीजिए डी, डी का मतलब पाई बाई टू, ये कितना हो जाएगा pi by two minus A minus B और माइनस का ए और प्लस का बी हो जाएगा, इस बार बी से भी कट जाएगा। अब हो जाएगा नब्बे माइनस टू ए, नब्बे माइनस टू ए का मतलब क्या हो गया, अगर बाई टू करेंगे तो पैंतालीस माइनस ए है ना, तो ये साइन हो जाएगा हमारे पास कितना पाई बाई फोर माइनस का ए डिवाइडेड बाई, नीचे भी हम लगाएंगे क्या cos C plus cos D, same होता है बस कॉस लग जाते हैं, एंगल भी वही है, है ना। तो मतलब सीधी सी बात यह है कि ये आ जाएगा हमारे पास कितना pi by four minus B हो जाएगा, अरे cos C plus two into cos C plus D बटे दो into cos C minus D बटे दो, और ये हो जाएगा कॉस में कितना पाई बाई फोर माइनस का ए, इस दो से इस दो को काट देंगे, ये देखिए साइन बटे कॉस ये टेन बन जाएगा, और ये हमारा बन गया tan pi by four minus B, और ये भी बन जाएगा tan pi by four minus का ए, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा वन में, ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू में हमसे कह रहा है कि then the, uh, the value of, देखिए यहाँ पे हमें एक बात तो समझ में आ रही है कि अगर हम यहाँ पे ना थोड़ा सा हिट कर लेट कर लें, theta is equal to zero degree ले लें, कितना ले लें, theta is equal to zero रखिए यहाँ पे, तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास है ना इक्वल कितना आ जाएगा, यहीं पे ऊपर ही लेट कर लीजिए, थीटा बराबर जीरो है ना, यहाँ पे आप इसे पुट करिए कितना theta equal to zero degree, तो आपको ये मिल जाएगा, देखिए टेन पैंतालीस हो जाएगा, टेन पैंतालीस प्लस टेन पैंतालीस कितना आ जाएगा, टेन पैंतालीस टेन पैंतालीस दोनों का मान दो आ जाएगा। अच्छा अब यहाँ पे जीरो रखिए बेटा, है ना भाई, अब यहाँ पे रखिए जीरो, देखिएगा थीटा की जगह पे जीरो रखेंगे तो कितना आ जाएगा सेक जीरो है भाई, तो ये कितना आ जाएगा सेक जीरो का मान कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। अच्छा यहां पे रखें तो ये आ जाएगा टू इंटू सेक जीरो, कितना आ जाएगा इसका वैल्यू टू आ जाएगा। Tan zero, tan zero, tan zero का वैल्यू कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा, और ये हो जाएगा टू टेन जीरो, तो ये भी क्या हो जाएगा, वैल्यू जीरो आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन हमको दो दे रहा है, है ना। देखिए इनको दोनों को हल करने पे क्या आ रहा था, यहाँ ये दो दे रहा था, ये वाला ऑप्शन हमको दे रहा है, तो कौन सा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर टू में बी ऑप्शन जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि यदि टेन थीटा बराबर b by a then the value of, अब देखिए हमें कुछ इसको ऐसे जनरलाइज करना है इस क्वेश्चन को जिससे कि टेन का हमें कोई एंगल मिल जाए। अच्छा ये बताइए, अगर इसने दिया है क्या टेन थीटा बराबर बी बटा ए, हम टेन का कोई एंगल चाहते हैं तो भाई या तो यहाँ अंडर रूट तीन बना ले, यहाँ एक बना ले तो साठ मिल जाएगा हमको। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे लेट करते हैं, लेट करेंगे, लेट कर लीजिए, क्या मान लीजिए कि बी बराबर कितना under root two, under root three, और बी बराबर वन, ठीक है, बी बराबर अंडर रूट तीन और ए बराबर हमने क्या किया वन मान लिया, है ना। अब देखिएगा, चलिए यहाँ पे रख लिया जाए भाई, ये कितना हो जाएगा अंडर रूट तीन बटा एक, है ना। यहां से क्या मिल गया हमको, ये मिल गया टेन थीटा बराबर, कोई भी ऐसा एंगल लेट कर लीजिए, ए और बी की वैल्यू लेट कर लीजिए, यहां पे रखिए और उसके बारे में बाद में फिर देखते हैं कि क्या करना है, ठीक है। देखते हैं tan theta plus under root तीन, अंडर रूट तीन का मतलब आ गया कि इसने आपको दे दिया कि मैं थीटा का मान यहाँ पे साठ अंश हूं, है ना, हमने साठ अंश बनाने की कोशिश भी की है। चलिएगा अब देखिएगा, हम ऐसा एंगल बनाना चाहते हैं जिसको आसानी से हम निकाल सके। इसकी वैल्यू पहले निकाली जाए। अच्छा ए बराबर कितना है एक, और ये कितना हो जाएगा एक गुणे कॉस टू थीटा, कॉस साठ का मतलब कितना हो गया एक सौ बीस प्लस बी का मान अंडर रूट तीन, और ये कितना है साइन एक सौ बीस, साइन एक सौ बीस। कैलकुलेट करते हैं, देखिए कॉस एक सौ बीस का जो मान होगा वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा भाई माइनस का एक बटा दो, कितना हो जाएगा ये माइनस का एक बटा दो, ठीक है, ये है माइनस का एक बटे दो हो गया। अच्छा अब देखिए यहाँ पे भाई अंडर रूट तीन है, रहने दीजिए अंडर रूट तीन, साइन नब्बे प्लस तीस कॉस तीस का मान होता है अंडर रूट तीन बटे दो, अंडर रूट तीन बटे दो कैलकुलेट किया जाए, हमें पता है माइनस का वन हो जाएगा और ऊपर ये तीन हो जाएगा बटा दो, दो बटे दो आ जाएगा, दो बटे दो का मतलब होता है एक। अब देखिए कौन सा ऑप्शन आपको a बराबर वन और b बराबर तीन अंडर रूट तीन रखने पे वन दे रहा है, तो a बराबर वन आ रहा है यहाँ पे, है ना, और यहाँ पे b बराबर कितना आ रहा है अंडर रूट तीन, a प्लस बी का मतलब क्या हुआ अंडर रूट तीन प्लस वन, और a प्लस बी का मतलब क्या हुआ अंडर रूट तीन प्लस वन, ये भी हो गया। अब हमको क्या चाहिए था, हमारा जो सॉल्व करने के बाद जो आया है वो कितना आया है, वन आया है, तो वन ये वाला ऑप्शन दे रहा है, है ना। तो तीन में कौन सा ऑप्शन सही करेंगे, तीन का ए वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चार की तरफ।
क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है कि in a right angle triangle, देखिए कोई राइट एंगल ट्राइंगल है, हम राइट एंगल ट्राइंगल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी कोण ले लीजिए, नब्बे अंश उसमें होना चाहिए। एक कोण आप उसमें नब्बे अंश मान लीजिए, एक कोण आप उसमें तीस अंश मान लीजिए और एक कोण आप उसमें साठ अंश मान लीजिए, ठीक है। मान लीजिए कि ये कोण ए है और ये कोण बी है और ये कोण सी है, तो यहाँ पुट करके देख लीजिए, तो साइन स्क्वायर ये कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर ए का मान है तीस अंश, साइन स्क्वायर बी का मान है नब्बे अंश, साइन स्क्वायर सी का मान है साठ। रखा जाए भाई स्क्वायर लगा हुआ है, साइन तीस का मान एक बटे दो होता तो एक बटे चार बन जाएगा, साइन नब्बे का मान वन होता है और साइन स्क्वायर साठ दिया गया है, है ना, साठ का मान रखेंगे अंडर रूट तीन बटे दो, तीन बटे चार आ जाएगा। एक बटे चार और तीन बटे चार मिला के एक हो जाएगा और एक एक मिला के कितने हो जाएंगे, दो, तो दो आना चाहिए। क्या होगा, sine square A plus sine square B plus sine square C का मान किसी राइट एंगल में हमेशा क्या होगा, राइट एंगल ट्राइंगल में हमेशा क्या होगा, दो आएगा, है ना। तो फोर में कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, कह रहा है value of sine thirteen pi by four is same as the value of, किसके बराबर होगी, देखते हैं। साइन तेरह, तेरह पाई है ना बाई फोर, चेंज कर लेते हैं इसको, हम इसको लिख सकते हैं कितना, साइन, इसे हम लिख सकते हैं टू पाई, अच्छा टू पाई करेंगे, चार दूनी आठ हो जाएगा, कितना बचेगा, पांच पाई, पांच पाई बाई फोर किया जाए। भाई साइन 360 प्लस थीटा साइन थीटा के बराबर होता है, मतलब ये वैल्यू साइन पांच पाई बाई फोर के बराबर होगी। है ऐसा ऑप्शन? बिल्कुल सही है ना, बी वाला ऑप्शन सेम दिया गया है, यानी कि पांच में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी सही हो जाएगा। छह, अब देखिए क्वेश्चन नंबर छह कह रहा है कि इफ कॉस की पावर फोर एक्स प्लस बटे cos square y plus sine square x बटे साइन स्क्वायर वाई, देखिए ये क्या कह रहा है, देन द वैल्यू ऑफ, इसमें हम पॉसिबिलिटी तलाशेंगे, है ना, सॉल्यूशन तो इसका बहुत महंगा, बहुत बड़ा है। कह रहा है कॉस की पावर फोर वाई, अब देखिए यहां अगर सिर्फ कॉस स्क्वायर एक्स बच जाता और यहां पे साइन स्क्वायर एक्स बच जाता तो ये वन हो जाता, cos square x plus sine square x identity होती है। लेकिन ऐसा कब संभव होगा, जब एक्स बराबर क्या हो, वाई। मतलब कि अगर हम इसमें एक्स बराबर वाई रख दें तो ये इसको संतुष्ट कर रहा है, है ना, ये इसको सेटिस्फाइड कर रहा है। देखिए यहां पे ये हो जाएगा कॉस की पावर फोर एक्स बटे कॉस स्क्वायर एक्स प्लस को साइन स्क्वायर, साइन की पावर फोर एक्स बटे साइन स्क्वायर एक्स दो पावर चार पावर से घट जाएंगी, है ना, तो कितना बचेगा, यहाँ पे इनको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो कॉस स्क्वायर एक्स बचेगा और यहाँ साइन स्क्वायर एक्स बचेगा। Cos square x plus sine square x one के बराबर होगा, यानी कि एक्स बराबर वाई इसको संतुष्ट करता है, है ना, इसे सेटिस्फाइड कर रहा है कौन, एक्स बराबर वाई। अगर x बराबर y इसको सेटिस्फाइड कर रहा है तो नीचे वाले को भी x बराबर y सेटिस्फाइड करेगा। आते हैं इसके पास, चलिए जहां x है वहां y रख दीजिए, जहां x है वहां y रख दीजिए, या जहां y है वहां x रख दीजिए, रख दीजिए, वही काम करिए, कोई दिक्कत नहीं। कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा cos की पावर फोर एक्स बटे cos square x plus sine की पावर फोर एक्स बटे साइन स्क्वायर एक्स। ये दो पावर कटेंगी तो यहाँ चार कितना बचेगी, यहाँ बच जाएगी कॉस स्क्वायर एक्स और यहाँ बचेगी साइन स्क्वायर एक्स, और इसकी वैल्यू क्या होती है वन, यानी कि छः में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात, क्या the distance of the highest point on the graph of the function. अच्छा, हम पहले इस फंक्शन को सिंप्लीफाई करते हैं। देखिएगा y इक्वल टू दिया गया है कितना, अंडर रूट तीन cos x plus sine x, ठीक है। हम एक काम करते हैं, हम इसको साइन या कॉस किसी में एक में चेंज कर लेते हैं, ठीक है। हम इसको साइन में चेंज कर रहे हैं भाई, हम क्या करेंगे, दो से भाग दे दीजिए यहाँ पे और यहाँ पे, दोनों जगह भाग दे दीजिए। अब दो से आपने भाग दिया है तो आपको गुणा भी करना पड़ेगा, कर दिया हमने। ये आ जाएगा y इक्वल टू कितना हो जाएगा दो, ये हो जाएगा दो, और ये हो जाएगा हमारे पास, देखिए साइन में किसका मान होता है ये, तो हमें पता चला कि साइन में ये पाई बाई थ्री का मान होता है, sine pi by three cos x plus cos pi by three sine x, है ना, यानी कि ये कन्वर्ट होके बन जाएगा two into sine pi by three plus x, pi by three plus x, ये y इक्वल टू आ गया। अच्छा, हमें क्या निकालना है, कह रहा था distance of the highest point on the graph of the function. इस फंक्शन का जो ग्राफ होगा हाईएस्ट कहां पे होता है भाई, जब हाईएस्ट पॉइंट पे क्या होगा, साइन की ये पूरे की मान क्या होगी, इसका जो हाईएस्ट जो होगा वो वन होती है इसकी वैल्यू, तो कितना हो जाएगा टू इंटू वन, कितना आ जाएगा टू आ जाएगा। हाईएस्ट पॉइंट पे जो ग्राफ होगा वहां पे हाईएस्ट कहां पे होता है ग्राफ, वन पे होता है, तो कितना हो जाएगा भाई, वहां पे जो साइन की मैक्सिमम वैल्यू होगी वो क्या होगी, वन हो जाएगी। तो वहां पे जो हमारे पास वैल्यू होगी है ना, द डिस्टेंस हमसे पूछी गई है, highest point on the graph of the function ये दिया गया है, from the x axis, x axis से कितनी होगी, दो यूनिट होगी, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सात में ए वाला ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर आठ, इसमें वैल्यू निकालनी है, value of sine x minus sine three x बटे साइन स्क्वायर एक्स माइनस, ठीक है, हम निकालते हैं इसकी वैल्यू और जरूर निकालेंगे। देखते हैं यहां पे ऊपर हम क्या करें, नीचे से पहले कॉमन ले लीजिए। हाँ भाई, नीचे से आप माइनस कॉमन लीजिए और ऊपर दे दीजिए उसको। ऊपर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन थ्री एक्स और ये आ जाएगा माइनस का साइन एक्स और डिवाइडेड बाई ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स और माइनस साइन स्क्वायर एक्स। ठीक है, अब देखिएगा ऊपर sine C minus sine D का सूत्र लगा देंगे, कितना आ जाएगा two into cos C plus D बटे दो, कितना हो जाएगा चार एक्स बटे दो, यानी कि कॉस टू एक्स हो गया। अच्छा, फिर into sine C minus D बटे दो, तो तीन एक्स माइनस एक्स यानी कि दो एक्स बचे बटे दो, यानी कि एक्स आ जाएगा साइन एक्स बटे, ये किसके बराबर होता है, cos square x minus sine square x, cos two x के बराबर होता है। कॉस टू एक्स से कॉस टू एक्स काट दिया जाए, कितना बचा हमारे पास, बचा टू साइन एक्स। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, एट में डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, देखिए यहाँ पे कॉस पचहत्तर लिखा हुआ है। अगर हम कॉस पचहत्तर को लिख दें तो हम इसे साइन पंद्रह लिख सकते, कॉस साइन पंद्रह पचहत्तर लिखा हुआ है, इसे हम कॉस पंद्रह लिख सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल लिखा जा सकता है। हम्म भाई ये साइन पचहत्तर को नब्बे माइनस पंद्रह से चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस पंद्रह माइनस साइन पंद्रह डिवाइडेड बाई कॉस पचहत्तर है ना, कॉस पचहत्तर को आप लिख सकते हो साइन पंद्रह, तो ये कॉस पंद्रह हम कहेंगे पहले लिख लो, ये हमने कॉस पंद्रह जो है पहले लिख लिया प्लस, और ये कॉस नब्बे माइनस पंद्रह तो ये हो जाएगा हमारा कितना साइन पंद्रह। ठीक है, अगर हम ऊपर नीचे से जबरदस्ती कॉस पंद्रह को कॉमन ले लें तो ये बन जाएगा हमारा one minus one minus tan पंद्रह बटे में वन प्लस टेन पंद्रह। दो बातें ध्यान रखनी है जो बहुत जरूरी हैं। एक, वन माइनस टेन थीटा और बटे वन प्लस टेन थीटा, तो ये बराबर होता है, ये आपको याद होना चाहिए ना, निकालना ना पड़े बार बार, pi by four minus theta है ना। और अगर ऊपर प्लस है one plus tan theta one minus tan theta, तो ये सूत्र बन जाता है किसका, tan pi by four plus theta का। इसे ध्यान रखेंगे। तो यहां पे ऊपर वाला बन रहा है, है ना, तो ये मतलब क्या बन रहा है, ये हमारा बन गया टेन कितना पैंतालीस माइनस थीटा कितना हमारा पंद्रह, पैंतालीस में पंद्रह गए कितने बचे तीस, कितना बन गया ये टेन तीस, टेन तीस का मान एक बट्टे अंडर रूट तीन। कौन सा ऑप्शन सही होगा? नौ में सी वाला जो ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे दस। क्या the value of one minus sine theta plus cos A. अच्छा, हमको इसका स्क्वायर निकालना है। देखिएगा बहुत आसान सा क्वेश्चन है ये, इक्वल टू आ जाएगा, ये आ गया वन। देखिए वन दिया, इस वन को हटाना तो इसको हाफ एंगल में चेंज किया जाए। इसको हाफ एंगल में चेंज करने का मतलब कि फिर इसको फुल एंगल में रखने का कोई मतलब नहीं, इसे भी चेंज कर लीजिए। ये आ जाएगा वन माइनस, ये हो जाएगा two into sine A by two और इंटू में आ जाएगा हमारा cos A by two plus, ये कॉस ए है, इसको हाफ एंगल में चेंज करेंगे जिससे ये वन कट जाए तो वो रखेंगे जिसमें माइनस का वन होता है, तो cos square A by two और माइनस का वन और पावर में हमारे टू है, माइनस वन से प्लस वन कैंसिल हो जाएंगे, कैंसिल कर दिया हमने, ठीक है। अब यहाँ पे एक काम छोटा सा करना है। देखिए कॉस ए बाई टू यहाँ भी है, यहाँ भी है, और टू भी है, दोनों जगह कॉमन ले लो, तो भाई स्क्वायर के बाहर टू निकलेगा तो वो फोर बन के निकलेगा। ये बन के निकला क्या, फोर, और क्या cos square A by two. बचा क्या यहाँ पे, यहां बचा हमारे पास कॉस ए टू निकल गया, sine A by two plus और कॉस ए बाई टू, है ना, निकल गया स्क्वायर। चलिए ये टू को अगर हम बाहर कर लें तो two cos square A by two, हमने हाफ एंगल का सूत्र पढ़ा है अभी, cos A is equal to होता है two cos square A by two minus one, यानी कि अगर हमें two cos square x by two की जगह रखना पड़े तो वन प्लस कॉस ए रख सकते हैं। क्या रख सकते हैं, वन प्लस कॉस ए। तो हमने टू को इसको लिखा two into cos square A by two और उसकी जगह पे हमने रख दिया वन प्लस कॉस ए। अब इसका सूत्र ओपन करेंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर से, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा sine square A by two plus cos square A by two plus two into sine A by two cos A by two. Sine square A by two plus cos square A by two की जगह पे वैल्यू हम वन रख सकते हैं सर्वसमिका से, plus two sine A by two cos A by two की जगह पे हम रख सकते हैं साइन ए, साइन ए का सूत्र है, है ना। हो गया कंप्लीट, वर्ग हट गया। कितना आ गया, two into one plus cos A, two into one plus cos A, और कौन सा है, two into one plus cos A. आप यहाँ पे छोटी सी घटना हमारे साथ जो घटित हुई, देखिए माइनस है यहाँ पे, तो ये माइनस का बनेगा, ये क्या बनेगा, माइनस का बनेगा, वन माइनस साइन ए, ठीक। यहाँ माइनस था, इस माइनस को हमने छोड़ दिया था, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, कोई भी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट नहीं आ रहा, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा भैया, डी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा दस में। आगे बढ़ते हैं साहब, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में हम क्रम से हटाएंगे इनको, ठीक है। हम पहले इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, इतना सॉल्व कर लो। तो कितना दिया है ये, ये दिया है इन्होंने कॉस और फिर दिया है टेन इनवर्स, ये दिया है साइन। अब हम चाह रहे हैं कि ये कॉस कॉट इनवर्स एक्स है ना, तो एक काम कर दीजिए, कॉट इनवर्स एक्स लंब बटे आधार होता है, टेन का आधार बटे लंब, है ना, आधार बटे लंब यानी कि बेस बाई ये हो जाएगा हमारा वन। बेस कितना है, लंब बटे आधार होता है, आधार बटे लंब, आधार क्या हो गया हमारा एक्स, परपेंडिकुलर कितना हो गया वन, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। अच्छा, अब अगर हमको यहाँ पे साइन के साथ अगर हम इसको साइन में चेंज करना चाहें तो लिख सकते हैं साइन इनवर्स लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, परपेंडिकुलर कितना है वन, अपान हाइपोटेनस कितना है वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये दोनों खत्म। अब क्या बचा हमारे पास, अब हमारे पास बचा कॉस और टेन इनवर्स, इनवर्स के अंदर कितना वन अपान रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक है भैया, अब समझिए कहानी को, फिर से एक बार ट्रायंगल बना लिया जाए तो क्या होता है, लंब बटे आधार, लंब कितना ये, आधार कितना under root one plus x square. जब भी हम इसका कर्ण निकालेंगे ना, हाइपोटेनस निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा भाई वन का स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी कि हो जाएगा x square plus two, x square plus two. ठीक है, अब ये हो गया कॉस। अब कॉस टेन को हटाना है, टेन को भी चेंज करना है किसमें, कॉस इनवर्स में, आधार बटे कर्ण, हाइपोटेनस बाई परपेंड हाइपो आधार बटे कर्ण, बेस बाई हाइपोटेनस। बेस कितना है, बेस हमको दिया गया है रूट में कितना, एक्स स्क्वायर प्लस वन या वन प्लस एक्स स्क्वायर बोल दीजिए। अच्छा, डिवाइडेड बाई रूट के अंदर ही है हमारा क्या, एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये दोनों खत्म हो जाएंगे, क्या बचेगा हमारे पास, हमारे पास बचेगा रूट के अंदर में x square plus one divided by x square plus two, है ना। इलेवन का सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फोर ट्वेल्व, क्या फाइंड द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। देखिए ये हो गया कॉस, कॉस और ये हो गया टेन इनवर्स। देखिए टेन इनवर्स को आप कन्वर्ट कर लीजिए, टेन को आप कॉस में कन्वर्ट करिए, इसे आप लिख सकते हैं ये बट्टा, है ना, ठीक है। इसके लिए ट्रायंगल बना लिया जाए, छोटा छोटा सा काम रहता है, लंब बटे आधार, लंब हमारा एक्स, आधार है एक, ये कितना आता है, ये आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर। अच्छा, तो कॉस टेन को हमने चेंज किया कॉस इनवर्स में, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण यानी कि बेस बाई हाइपोटेनस, बेस कितना है वन, हाइपोटेनस कितना है one plus x square is equal to sine अच्छा, अब दूसरा वाला ट्रायंगल देखिए कितना मांग रहा है ये, कॉट इनवर्स होता है आधार बटे लंब, है ना, बेस बाई परपेंडिकुलर। तो बेस कितना हो जाएगा, बेस हमारा हो जाएगा तीन, परपेंडिकुलर कितना हो जाएगा चार, और ये कितना आ जाएगा पांच। इसको भी चेंज कर दीजिए, यहां साइन है तो साइन इनवर्स में बदलिए। लंब बटे कर्ण, लंब कितना है, लंब है हमारे पास चार, कर्ण कितना है पांच, खत्म कर दीजिए। बचा क्या हमारे पास, हमारे पास दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए, वर्ग करेंगे आ जाएगा ये one plus x square is equal to कितना, ये आ जाएगा सोलह बटे पच्चीस। पलट दीजिए, पलटेंगे तो ये आ जाएगा one plus x square is equal to आ जाएगा पच्चीस बटे सोलह। एक उधर घटाएंगे तो एक्स स्क्वायर बराबर आ जाएगा पच्चीस माइनस सोलह बटे चार, यानी कि नौ बटे सोलह, नौ बटे सोलह। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक्स बराबर आ जाएगा प्लस माइनस तीन बटा चार। तो प्लस का तीन बटे चार और माइनस का तीन बटे चार दोनों इसको सेटिस्फाइड करेंगे, इसलिए बारहवें में सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह, अच्छा इस प्रश्न को देखते हैं, बहुत आसान सा प्रश्न है। ये तो टू टेन इनवर्स एक बटे पाँच, टू टेन इनवर्स एक बटे आठ को एक साथ रखा जाए तो ये आ जाएगा टू, लिया हमने कॉमन, और ये आ जाएगा टेन इनवर्स एक बटा पाँच प्लस एक बटा आठ टेन इनवर्स। हम्म, चलिए अब देखिएगा हमारी बात को समझिए। यहां पे लिखा है इन्होंने टेन इनवर्स, ये लिखा था, हमने टू कॉमन लिया तो ये आ जाएगा टेन इनवर्स एक बटे पाँच प्लस टेन इनवर्स एक बटे आठ, हम्म, प्लस ये सेक इनवर्स लिखा हुआ है, इसको ट्रायंगल में चेंज करके इसको भी टेन बना लीजिए। ये क्या होता है, कर्ण बटे आधार, तो कर्ण कितना हो गया इसका पांच अंडर रूट दो, और आधार कितना हो गया बेस सात हो गया, है ना। इसका वर्ग करो, पच्चीस दूनी पचास में उनचास, ये एक आ जाएगा, एक आ गया, ठीक है। चलिए हमको इसे टेन में बनाना है, तो ये क्या हो जाएगा भैया, टेन इनवर्स, टेन इनवर्स क्या होता है, लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर बाई बेस, परपेंडिकुलर एक बेस सेवन, ये कन्वर्ट होके आ गया एक बटा सात। अच्छा ये आ गया टू इंटू टेन इनवर्स टेन इनवर्स, दोनों को जोड़ दीजिए, आठ पाँच तेरह हो जाएगा, है ना, एक बटे पाँच प्लस एक बटे आठ, तेरह बटे चालीस डिवाइडेड बाई वन माइनस एक बटा चालीस। इसे कैलकुलेट करेंगे तेरह बटे चालीस और उनतालीस बटे चालीस, एक बटे तीन आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा, एक बटे तीन, तो ये टेन इनवर्स एक बटे सात हो जाएगा और ये आ जाएगा टू टेन इनवर्स एक बटे तीन प्लस टेन इनवर्स एक बटे सात, ठीक है। इसे तोड़ दीजिए, two tan x, two tan inverse x का आपने सूत्र पढ़ा होगा, टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा ये टेन इनवर्स टू एक्स, तो ये आ जाएगा दो बटे तीन बटे वन माइनस वन माइनस इसका स्क्वायर हो जाता है ना, एक बटे नौ, ठीक है, प्लस टेन इनवर्स एक बटे सात, ये आ जाएगा अब कितना, दो बटे तीन गुड़े ये नौ बटे आठ आ जाएगा, तीन त्रिक नौ आ जाएगा तीन, और ये आ जाएगा चार, तीन बटे चार आ जाएगा। ये आ गया अब हमारे पास टेन इनवर्स तीन बटे चार प्लस एक बटे सात ना, टेन के साथ ही रहेगा, टेन इनवर्स एक बटे सात। अब इसमें फिर से पुनः आपको क्या करना है, सूत्र को अप्लाई करना है, है ना, करते हैं अप्लाई भाई, आसान है, छोटा सा था, कैलकुलेशन तो है ही। Tan inverse, tan inverse x plus tan inverse y का सूत्र लगाएंगे यहाँ पे, क्या होता है x plus y, tan inverse x plus y, तो ये हो गया divided by one minus x plus y, x into y, तो तीन बटे अट्ठाईस आ जाएंगे, है ना। ये कितना आ गया, अब आ गया ये टेन इनवर्स कितना हो जाएगा ये सात त्रिक इक्कीस, इक्कीस और चार हो जाएंगे पच्चीस, तो पच्चीस बटे अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस बटे पच्चीस, ये सब कट जाएंगे, कितना आ जाएगा टेन इनवर्स वन, वन का मतलब tan inverse tan pi by four, यानी कि ये आ जाएगा पैंतालीस, कितना आ जाएगा ये पैंतालीस पाई बाई फोर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा तेरह में। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे चौदह, करा find the value of x given, हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। हम्म, आसान है प्रश्न ये भी, बस थोड़ा सा कैलकुलेशन है, ठीक है, चलेगा, छोटा सा काम करते हैं, इसे हम चेंज कर देते हैं। देखिएगा यहाँ पे साइन है ना, इसको साइन को कॉस में चेंज करो तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा कॉस कितना नब्बे माइनस थीटा में क्या दिया गया हमारे पास cot inverse x plus one.
ठीक है, इज इक्वल टू इधर कितना हो जाएगा ये कॉस के साथ एंगल में हमारा tan इनवर्स एक्स, ये कॉस और ये कॉस हो जाएंगे खत्म, खत्म कर दिया। अब एक छोटा सा काम करेंगे, इसको हम उधर ले जाएं, ये आ जाएगा पाई बाई टू इधर हो जाएगा बराबर tan inverse x plus cot inverse x plus one, है ना। लेकिन इससे पहले जब भी हम कभी ऐसा करते हैं कॉस कॉस हटाए ना, तो हम इसका एक छोटा सा काम ये करेंगे, इसका व्यापक मान लेंगे, है ना। तो भाई ये कितना हो जाएगा पाई बाई टू माइनस का cot inverse x plus one, x plus one equal to ये क्या होता है टू एन पाई, है ना। जब कॉस थीटा बराबर कॉस अल्फा होता है तो two n pi plus alpha जोड़ा जाता है, तो अल्फा की जगह पे क्या है टेन इनवर्स एक्स, ठीक है भाई। अच्छा, अब एकदम छोटा सा काम करना है यहाँ पे, हमें क्या करना है, एन बराबर जीरो रख दिया जाए। एन के मान क्या होते हैं, हम एन के मान जहां पे क्या होते हैं, जीरो होता है, एक होता है, दो होता है, तीन होता है, चार होता है, इंटीजर्स होते हैं, रखा जाए। एन बराबर जीरो रखो तो कितना आ जाएगा ये, अब ये आ जाएगा pi by two minus cot inverse x plus one equal to, ये तो जीरो हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स, यहाँ पे प्लस माइनस दोनों होते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास प्लस माइनस का टेन इनवर्स एक्स, है ना, plus minus tan inverse x, आप समझिएगा ये हो जाएगा। अब इसको हम ये भी लिख सकते हैं, छोटी सी बात, एक तो ये पाई बाई टू यहीं रहने दीजिए, कुछ नहीं किया भाई, चेंज किया, यहाँ पे जनरल वैल्यू ले ली, जनरल वैल्यू में हमने एन की वैल्यू हमको पता है एन इंटीजर्स होता है, तो एन का मान जीरो एक दो तीन चार पाँच कुछ भी रख सकते हैं, तो हमने जीरो रख दिया है, तो हमें यहाँ पे मिल गया pi by two minus cot inverse x plus one equal to plus minus, बस थोड़ा सा मेंटेन करना है, pi by two equal to आ जाओ। देखो इधर ये जो प्लस माइनस है, हमें पता है कि अगर हम इसको अंदर भी ले लें एंगल में तब भी हमें पता है कि जो टेन इनवर्स एक्स होता है वो टेन इनवर्स एक्स से रहेगा, और टेन इनवर्स के अंदर माइनस एक्स हो तो माइनस टेन इनवर्स एक्स के बराबर होता है, मतलब अंदर भी अगर इसको रख लिया जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। प्लस ये कॉट को उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा कॉट इनवर्स में एक्स प्लस वन। अच्छा, अब आपको पता है कि जब भी कभी ऐसा हो, है ना, जब भी कभी क्या हो, Tan inverse x plus tan inverse tan inverse x plus cot inverse x बराबर बराबर पाई बाई टू होता है। तो इसका मतलब क्या होता है कि ये दोनों एंगल क्या होंगे? बराबर होंगे। यानी कि प्लस माइनस का x बराबर होगा x प्लस वन, ठीक है। तो एक बार प्लस लेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा, माइनस ले लीजिए, है ना। तो माइनस का x is equal to x plus one, इसको इधर ले आओ, माइनस का टू एक्स बराबर one, it means x is equal to कितना, माइनस एक बटे दो। चौदह में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद देखेंगे क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी उसी टाइप का क्वेश्चन है जैसे ऊपर था। हम्म, आसान है, छोटा सा क्वेश्चन है, देखते हैं। देखिए ये, ये लिखा हुआ है साइन इनवर्स, लिख देते हैं इसे भी। यहां पे गुणोत्तर श्रेणी बन रही है, हम देख पा रहे हैं ये क्या बन रही है, एक जीपी बन रही है और अनंत गुणोत्तर श्रेणी है। तो अनंत गुणोत्तर श्रेणी ए एक्स बटे वन माइनस, देखिए माइनस तो लगाएंगे लेकिन इसका जो सर्वानुपात है वो माइनस का एक्स बाई टू है, तो ये प्लस का एक्स बाई टू कर देगा, है ना, प्लस का एक्स बाई टू हो गया, plus cos inverse a x square upon one minus r, है ना, a upon one minus r होता है, आर यहां पे कितना है, यहां पे है माइनस का एक्स स्क्वायर बटा दो, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर बटा दो इक्वल टू कितना, पाई बाई टू, नब्बे दिया है। यहां पे भी वही सेम बात लागू होगी, कौन सी, कि भाई यहां पे भी ये दोनों एंगल बराबर होने चाहिए अगर ये पाई बाई टू है तो, है ना। Sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू है, इसका मतलब ये दोनों एंगल क्या हैं, बराबर हैं। ये कब पॉसिबल होगा, जब ये दोनों एंगल क्या हों, बराबर हों। X by one plus x by two equal to हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे में one plus x square by two, ठीक है। एक एक्स से एक एक्स काट देंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करने पे आपको मिलेगा वन प्लस एक्स की घात दो बटे दो इक्वल टू, यहां एक एक्स बचा है और उस एक्स, एक एक्स का होगा multiply x plus x square by two, x square by two से एक्स स्क्वायर बाई टू काट देंगे, इधर बचेगा वन, इधर बचेगा एक्स, यानी कि एक्स बराबर कितना आ जाएगा वन, और जीरो और एक के बीच में हमारा मॉड एक्स है तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वन। चलिएगा आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सोलह।
क्वेश्चन नंबर 16 में हमको बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी। अच्छा, इसको थोड़ा सा मेंटेन करना है, करते हैं मेंटेन। देखिएगा यहां पे अगर हम एक काम छोटा सा ये कर लें, x is equal to let कर लें, क्या x की जगह पे चलो रख देते हैं हम साइन थीटा, ठीक है, x की जगह पे क्या रख दें, साइन थीटा रख, रखते हैं, रखो यहाँ पे, तो ये कितना आ जाएगा, दूसरा वाला पद, पहला वाला पद तो वही रहेगा हमारा, उसे नहीं कुछ करना है, कॉस इनवर्स एक्स प्लस दूसरे वाले पद में आ जाएगा कॉस इनवर्स, क्या हो जाएगा भाई, एक तो हमारा हो जाएगा साइन थीटा, दूसरा एक बटे दो, एक बटे दो का मतलब होता है कि साइन पाई बाई सिक्स, तीस अंश का मान होता है, है ना, प्लस ये हो जाएगा अंडर रूट तीन बाहर निकालेंगे, अंडर रूट तीन बटे दो वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो वन माइनस साइन स्क्वायर ये कॉस थीटा बन जाएगा, ये बन जाएगा कॉस थीटा। अंडर रूट तीन कॉमन लिया, अंडर रूट तीन बटे दो अलग हो गया, वन माइनस एक्स स्क्वायर अलग हो गया रूट के अंदर, एक्स की जगह पर साइन थीटा रखा तो रूट के अंदर one minus sine square theta cos square theta के बराबर हो जाएगा, रूट से बाहर निकालेंगे तो कॉस थीटा आ जाएगा। अच्छा, कॉस थीटा इंटू में क्या आ गया, अंडर रूट तीन बटा दो, अंडर रूट तीन बटा दो को आप लिखेंगे, ये क्या हो जाएगा, तो कॉस थीटा हो गया अंदर। अच्छा, यहां पे साइन थीटा है तो इसमें कॉस की वैल्यू रखिए ना, सूत्र तभी तो बनेगा, है ना। अच्छा, ये हमारा साइन थीटा हमने बना लिया इसको, हम्म, तो इसे वही रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, इसे कॉस ही रहने, साइन ही रहने दीजिए, साइन। तो इसको भी, इसको भी क्या करिए आप, कॉस थीटा है तो इसे आप कॉस में ही बनाइए अब, तो ये कॉस पाई बाई सिक्स होगा, अंडर रूट तीन किसका मान होता है, अंडर रूट तीन बटे दो, cos pi by six, cos साठ का मान होता है, और कॉस तीस का मान होता है, तो ये बन गया हमारा cos inverse x plus cos inverse, ये बन गया cos theta minus pi by six, cos A cos A cos B plus sine A sine B, तो कॉस ए माइनस बी का सूत्र बन गया। ए की जगह पे थीटा है, बी की जगह पे माइनस पाई बाई सिक्स है, दोनों को हटा देंगे, ये कितना आ जाएगा, अब ये हो गया cos inverse x plus theta minus pi by six, और यहां से अगर आप थीटा निकालना चाहेंगे तो थीटा बराबर आ जाएगा साइन इनवर्स एक्स, उठा के यहां रख दीजिए, cos inverse x sine inverse x minus pi by six, और इसकी वैल्यू क्या है, pi by two minus pi by six, नब्बे में तीस गए साठ, साठ का मतलब पाई बाई थ्री आ गया। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सोलह का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ।
कह रहा द वैल्यू ऑफ एक्स, हमें एक्स का वैल्यू निकालना है, जबकि हमको गिवन है क्या, two tan inverse x tan inverse two sec x, ठीक है। करते हैं सत्रह नंबर के सवाल को, बेहतरीन सा क्वेश्चन है ये। अब देखिएगा, हम चाह रहे हैं कि इसको भी टेन में ही कन्वर्ट कर लिया जाए। देखते हैं, टू टेन इनवर्स लिखा है ना, तो टू टेन इनवर्स एक्स का सूत्र पड़ा है ना, क्या होता है टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये आ जाएगा tan inverse two, two sine x आ गया, टू साइन एक्स आ गया, divided by one minus sine square x equal to tan inverse. देखिए लिखा हुआ टू सेक एक्स है ना, चलो अभी यही रहने दो, चाहे इसे लिख दीजिए two by cos x. Tan से टेन को खत्म कर दिया जाए दोनों तरफ से, है ना। फिर क्या बचा हमारे पास, टू साइन एक्स बटे one minus sine square x, आपको पता है कि ये कॉस स्क्वायर एक्स के बराबर होता है। इस कॉस एक्स से एक एक्स काट देना चाहिए, वैसे नहीं भी काटेंगे तो कॉस एक्स एक हमारे पास आ जाएगा गुणांक के रूप में, है ना, वहां से हमको नब्बे भी मिल जाएगा, पाई बाई टू। चलिएगा डी, हाँ नब्बे भी मिल जाएगा, पाई बाई टू, थीटा बराबर नब्बे भी मिलेगा। एक्स का वैल्यू निकालना है हमको, नॉट पाई बाई टू कह रहा, पाई बाई टू नहीं है, है ना, तो फिर पाई बाई टू नहीं है तो हम कॉस एक्स को काट ही देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब हमारे पास क्या बचेगा, इससे इसको काट दीजिए, दूसरा बचा two sine x is equal to cos x, ये कॉस स्क्वायर एक्स था ना, एक ही तो कटा है, ये हो जाएगा टेन एक्स बराबर वन, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा पाई बाई फोर। एक्स का मान पैंतालीस डिग्री, पैंतालीस यहाँ भी नहीं है, ये है सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। सत्रह में सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमें एक्स इज इक्वल टू पैंतालीस डिग्री गिवन है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, सत्रह में सी पाई बाई फोर, ये है अट्ठारह। अट्ठारह में भी कोई वैल्यू लेट कर लिया जाए, है ना, छोटा सा मान रखा जाए जिससे कि बहुत छोटा हो जाए। देखिए हम एक काम कर रहे हैं, हम दो और एक, एक और दो रख लेते, एम का मान दो रख लेते एक, लेकिन एक थोड़ा कम सटीक लग रहा है, कहीं लग रहा है गलती की संभावनाएं ना हो जाएं, तो हम क्या करेंगे, अपने से लेट करेंगे। क्या लेट करेंगे, क्या एम बराबर तीन ले लें, एन बराबर दो ले लें और यहां रख दें, तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा टेन इनवर्स तीन बटे दो माइनस, और ये हो जाएगा tan inverse m minus n, तीन माइनस दो एक आ जाएगा बटे एम प्लस एन एक बटे पांच हो जाएगा। ये हो जाएगा अब टेन इनवर्स टेन इनवर्स दोनों को घटा दिया जाए, तीन बटे दो माइनस एक बटा पाँच डिवाइडेड बाई वन माइनस तीन बटा दस। अरे यहाँ प्लस होता है तीन बटा दस, ठीक है। ये कितना आ जाएगा? टेन इनवर्स कितना हो जाएगा भाई? पाँच तिया पंद्रह पंद्रह में दो घटा देना है, पंद्रह में दो घटाएँगे तो आएगा तेरह बटे दस, और नीचे कितना हो जाएगा? दस प्लस तीन, नीचे भी हो जाएगा तेरह बटे दस, दोनों कैंसिल हो जाएँगे, वन आ जाएगा। और आपको पता है जब टेन इनवर्स वन बन जाता है तो ये पाई बाई फोर बन जाता है। Tan inverse tan pi by four, tan inverse और टेन खत्म, पाई बाई फोर बचे, तो 18 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा साहब? डी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि if sine inverse x plus sine inverse y plus sine inverse z equal to pi then the value of. अब देखिए इस प्रश्न को हम हल करते, लेकिन ऐसे प्रश्नों को जब भी दिया जाए tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z बराबर पाई, तो हम लेट करेंगे। यहाँ पाई कब आएगा? पाई का मतलब यह होता है, है ना, पाई का मतलब क्या होता है? 180। 180 का मतलब क्या लिख सकते हैं हम? 60 प्लस 60 प्लस 60, यानी कि ये वाला पार्ट भी हमें 60 के बराबर आ जाए, ये वाला पार्ट भी हमारे 60 के बराबर आ जाए, और ये वाला भी पार्ट अगर हमारे 60 के बराबर आ जाए तो वो 180 यानी कि पाई के बराबर हो जाएगा। ये कब आएगा 60 के बराबर? x की जगह पे क्या रखें कि 60 मिल जाए हमको? तो हमें पता है कि साइन 60 का मान अंडर रूट तीन होता है। अंडर रूट तीन बटे दो अगर हम x की जगह पे रख दें और वही y की जगह पे भी रख दें और z की जगह पे भी रख दें तो यहां भी 60 मिलेगा, यहां भी 60 मिलेगा, यहां भी 60 मिलेगा। तो मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर हम यहां क्या करें, लेट कर लें क्या भाई कि x बराबर है y बराबर है z और सब किसके बराबर हैं, अंडर रूट तीन बटे दो के। तो देखिएगा ये x बराबर y बराबर z यानी कि अंडर रूट रूट तीन बटे दो इसे सेटिस्फाइड कर रहा है। X की जगह पे भी उठा के अंडर रूट तीन बटे दो रख दिया जाए, y की जगह पे भी उठा के अंडर रूट तीन बटे दो रख दिया जाए और z की जगह पे भी उठा के अंडर रूट तीन बटे दो रख दिया जाए, तो ये इसको संतुष्ट करता है। क्या करेगा ये? संतुष्ट कर रहा है, सेटिस्फाइड करता है। और ये अगर सेटिस्फाइड करता है तो हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, इसकी। कुल मिला के एक्स वाई जेड अगर सब बराबर हैं तो ये किसके बराबर हो जाएगी, सब जगह रख दीजिए, वाई की जगह भी एक्स रखिए और जेड की जगह पे भी एक्स रख दीजिए, तो ये बन जाएगा कितना, थ्री, तीन बार हो जाएंगे। X under root one minus x square plus x under root one minus x square plus x under root one minus x square हो जाएगा ये, और ये बन जाएगा हमारे पास कितना, थ्री इंटू एक्स और रूट के अंदर आ जाएगा one minus x square. Three into x, x की का मतलब अंडर रूट तीन बटे दो इंटू रूट के अंदर वन माइनस तीन बटे चार, कितना आ जाएगा ये तीन अंडर रूट तीन और बटे में दो है ही हमारे पास, ये इंटू में आ जाएगा दो। भाई चार माइनस तीन, एक बटे चार रूट के अंदर एक बटे दो निकल के आएगा, कितना आ गया तीन अंडर रूट तीन बटे चार। अब वो ऑप्शन जिसमें एक्स वाई जेड की जगह पे अंडर रूट तीन बटा दो रखने पर हमको तीन अंडर रूट तीन बटा चार दे देगा, वही करेक्ट ऑप्शन होगा। तो ये तो होगा नहीं, ये भी नहीं होगा, इन दोनों में से ही तलाश है कि शायद कोई हो जाए। देखिएगा दो इंटू एक्स की जगह पे कितना अंडर रूट तीन बटे दो, वाई की जगह पे कितना अंडर रूट तीन बटे दो, जेड की जगह पे कितना अंडर रूट तीन बटे दो, इससे इसको काट दीजिए। अब ये कितना आ जाएगा तीन अंडर रूट तीन बटा चार। बिल्कुल सही जवाब ना, बी वाला ऑप्शन उन्नीस का क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस में जो बी होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे बीस। कह रहा है tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z. अब देखिए हमारे पास भी एकदम मामला साम एकदम क्लियर हो चुका है, क्या करना है, क्या करना है। हमने क्या बताया था, अभी जस्ट बात हुई इस मुद्दे पे, सेम मुद्दा ही था कि हमें वो वैल्यू उठा के रखनी है जिससे हमको पाई मिल जाए। अब देखिए यहाँ पे x की जगह पे क्या रख दें, टेन साठ, साठ का मान क्या होता है अंडर रूट तीन। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेट करेंगे x बराबर y बराबर z बराबर कितना अंडर रूट तीन। सब की जगह पे क्या रखना है, अंडर रूट तीन रखना है, क्योंकि अंडर रूट तीन इसे संतुष्ट कर रहा है, है ना, सेटिस्फाइड करता है। भाई यहाँ पे पता अंडर रूट तीन रखेंगे तो टेन इनवर्स टेन साठ की वैल्यू होती है अंडर रूट तीन, तो टेन इनवर्स टेन साठ यानी कि साठ आ गया, टेन इनवर्स टेन साठ साठ आ गया, टेन इनवर्स टेन साठ ये भी साठ आ गया, साठ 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 मिला के एक सौ अस्सी हो जाएंगे तीन बार में, है ना, साठ प्लस साठ प्लस साठ एक सौ अस्सी, मतलब ये सेटिस्फाइड कर रहा है, मतलब यहाँ पे रख दिया जाए वो वैल्यू। किसकी वैल्यू निकालनी है हमको, हमको वैल्यू निकालनी है one upon x y plus one upon y z plus z x. एक बटे तीन तीन रखेंगे तो एक बटे तीन हो जाएगा, प्लस ये भी एक बटे तीन हो जाएगा, प्लस ये भी एक बटे तीन हो जाएगा, कितना हो गया तीन बटे तीन, काट देंगे कितना आ जाएगा एक, तो किसके बराबर हो जाएगा, एक के बराबर हो जाएगा, यानी कि जो बीस में ऑप्शन सही होगा वो कौन सा होगा, सी। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इक्कीस लिखा है sine m theta बराबर, बढ़िया क्वेश्चन है ये, एकदम जबरदस्त। देखिएगा भाई, साइन साइन दोनों तरफ से हटाएंगे तो आपको पता है कि एम थीटा बराबर सूत्र होता है, व्यापक मान क्या होता है साइन का, जब भी हमारे पास साइन थीटा बराबर साइन अल्फा दिया होता है तो थीटा बराबर होता था हमारा n pi plus minus one की पावर एन इंटू अल्फा, है ना। तो यहां पे हम क्या करेंगे, चूंकि एन ऑलरेडी यूज किया गया तो हम यहां पे टू आर पाई ले लेंगे, टू आर पाई प्लस में माइनस वन की पावर में कितना आर और क्या है एन थीटा, ठीक है। अब देखिए जो ये माइनस वन है ये दो चीजों पे डिपेंड करेगा, एक तो सम और एक तो विषम। ये जो आर है, अगर आर का मान सम होगा तो ये पॉजिटिव होगा और आर का मान अगर विषम होगा तो ये नेगेटिव होगा। तो रखते हैं भाई, हम पहले आर को हम लेके चल रहे हैं कि वो क्या है, सम है, आर बराबर टू के, तो एम थीटा इक्वल टू, जहां आर है वहां पे टू के रखना है, है ना। जहां यहां पे टू नहीं होता, यहां पे क्या होता है एन पाई होता है, तो आर पाई हो जाएगा, ठीक है, यहां रख दिया जाए, जहां आर है वहां टू के रखो, तो टू के पाई प्लस माइनस वन की पावर टू के और एन थीटा, ठीक है भाई, ये आ जाएगा एम थीटा बराबर टू के पाई। भाई अगर पावर में सम संख्या होती है तो ये क्या होता है, अगर पावर में कोई इवन नंबर होगी तो पॉजिटिव ही रहता है। एन थीटा आ गया, इधर आ जाओ, थीटा ले लो कॉमन, थीटा लेंगे कॉमन तो आएगा m minus n is equal to कितना, टू के पाई, थीटा बराबर कितना आ जाएगा टू के पाई बटे एम माइनस एन। अच्छा ये आ गया टू के पाई एम माइनस एन आ गया। भाई अब अगला वाला भी चेक करना पड़ेगा क्योंकि अभी ऑप्शन अलग नहीं हो रहे हैं, है ना, देखते हैं। हाँ फिर क्या करिए, आर बराबर आप आर को क्या करिए, आप एक सम संख्या मान के, विषम संख्या मान के चलिए, एक ऑड नंबर मान के चलिए, तो ये हो जाएगा एम थीटा प्लस और इधर हो जाएगा आर की जगह पे कितना टू के प्लस वन और इंटू में आ जाएगा हमारा पाई और ये माइनस का एन थीटा हो जाएगा। इधर आ जाओ, इधर आएंगे तो थीटा का लेंगे कॉमन और ये प्लस का एन हो जाएगा m plus n is equal to ये आ जाएगा टू के प्लस वन इंटू पाई और थीटा बराबर कितना आ जाएगा टू के प्लस वन इंटू पाई डिवाइडेड बाई कितना एम प्लस एन। तो ऐसा ऑप्शन बिल्कुल दिख रहा है सी, है ना। तो 21 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 21 का जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा साहब। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 दिया है कि sine square theta two sine square theta बराबर वन है ना। हमें इसकी निकालनी है जनरल वैल्यू, इसकी जनरल वैल्यू को हम फाइंड करेंगे और जरूर फाइंड करेंगे, देखते हैं। हाँ भाई देखिएगा ये हो जाएगा टू Sine square theta equal to one, तो ये आ जाएगा sine square theta is equal to में एक बटे दो। अच्छा, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ये किसका मान होता है? ये sine square pi by four का मान है, पैंतालीस का मान होता है, एक बटे अंडर रूट दो, स्क्वायर लग जाएगा तो एक बटे दो हो जाएगा। और आपको पता है कि साइन स्क्वायर थीटा बराबर जब भी साइन स्क्वायर अल्फा होता है तो जो थीटा का व्यापक मान होता है वो क्या होता है? N pi plus minus alpha, ये होता है, यानी कि n pi plus minus pi by four. A वाला ऑप्शन सही हो जाएगा बाईस में। ठीक है, देखेंगे तेईस, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में भी हमको जनरल वैल्यू ही फाइंड करनी है। देखते हैं क्या है साइन एक्स, साइन एक्स को चुपचाप रहने दिया जाए। हम्म, साइन एक्स, साइन एक्स और साइन थ्री एक्स को एक जगह रख लिया जाए। Sine x plus sine three x minus three sine two x is equal to, यही सेम काम इधर भी कर लिया जाए, cos x plus cos three x two x, है ना। देखते हैं भाई, ये sine x sine C plus sine D का यहाँ पे हम सूत्र लगाएंगे, तो two into sine C plus D बटे दो, एक्स प्लस तीन एक्स, चार एक्स बटे दो, यानी कि हो गया sine two x, sine two x into कितना हो जाएगा cos C minus D, x minus तीन एक्स, दो एक्स बटे दो, कॉस माइनस को खत्म कर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, तो कितना आ जाएगा ये कॉस एक्स आ जाएगा minus three sine two x equal to, यहां पे भी cos C minus cos D का सूत्र लगा, cos C plus cos D का सूत्र लगाएंगे, two into cos C plus D बटे दो, है कुछ करने नहीं, टू कॉस होता है तो ये कॉस टू एक्स हो जाएगा, और यहां पे भी हो जाएगा कितना कॉस एक्स माइनस तीन कॉस टू एक्स। अच्छा, इन दोनों में देखिए साइन टू एक्स है कॉमन, ले लो कॉमन, यहां क्या बचेगा two cos x minus three बराबर, और यहां पे हम देख रहे हैं कॉस टू एक्स कॉमन है, तो ये कितना हो जाएगा, देखिए हम इन दोनों फैक्टर्स को ले भी जाते two two cos x minus three, तो कोई फायदा नहीं है क्योंकि कॉस एक्स का मान तीन बटे दो एक से ज्यादा हो ही नहीं सकता, तो ये वाला फैक्टर काट ही दीजिए, बे, बेफजूल का है ना, यहां से पॉसिबल ही नहीं होगा, संभव मान मिलेगा। अब मिल गया हमको साइन टू एक्स बराबर cos two x, sine two x बटे cos two x equal to one, यानी कि ये मिल गया tan two x is equal to one, यानी कि अब आ चुका हमारे पास two x is equal to आ जाएगा कितना n pi plus pi by four, और एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा N pi by two plus pi by eight, N pi by two plus pi by eight, यानी कि तेईस का ऑप्शन जो सही होगा वो बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर चौबीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौबीस में भी हमको इसकी जनरल वैल्यू फाइंड करनी है। देखते हैं, ये लिखा है साइन थीटा और टेन थीटा, टेन थीटा को हम लिखेंगे साइन थीटा, लिख लिया। डिवाइड में आएगा कॉस थीटा और कॉस थीटा लेंगे एलसीएम, बहुत जल्दी हो जाएगा ये, एक मिनट, ये कॉस थीटा आप एलसीएम ले लीजिए, ले लिया। और यहाँ पे सिर्फ माइनस का रूट टू बचा भाई, साइन थीटा बटे cos theta minus two root one by cos theta हो जाएगा ये ना, एक बटे कॉस थीटा इक्वल टू आ जाएगा अंडर रूट तीन, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, ये आ जाएगा sine theta minus under root तीन कॉस थीटा, भाई इधर मल्टीप्लाई होगा, इसको इधर ले आओ और इसको इधर भेज दीजिए। चलिए अब एक काम करते हैं, साइन के गुणांक और कॉस के गुणांक दोनों का वर्ग करके जोड़ के वर्गमूल ले लिया जाए, तो ये आ जाएगा वन प्लस अंडर रूट तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन, और इसका वर्गमूल चार, कितना आ गया दो। तो क्या करिए, दोनों तरफ एक बटे दो से इधर भाग दीजिए, इधर दीजिए, इधर दीजिए, दे दिया हमने भाग। यह है साइन थीटा, है ना, कितना बन रहा है ये साइन थीटा, तो इसे रख दीजिए साइन ए, और ये कॉस साठ का मान होता है पाई बाई थ्री माइनस, फिर ये है कॉस थीटा और sine pi by three is equal to एक बटे अंडर रूट दो बचेगा, ये क्या हो जाएगा, ये काटो इसको, ये आ जाएगा अंडर ए, इसको लिख सकते हैं अंडर रूट दो गुणे अंडर रूट दो, ये दो कट जाएगा, एक बटे अंडर रूट दो आ जाएगा। अच्छा ये एक बटे अंडर रूट दो आ गया, यानी इधर बन गया हमारे पास क्या, साइन कितना, थीटा माइनस का pi by three, sine A cos B minus cos A sine B, sine A minus B का सूत्र बन गया, किसके बराबर है, साइन पैंतालीस pi by four, sine theta बराबर साइन अल्फा जब भी आएगा तो हमने क्या बताया कि थीटा बराबर हो जाएगा N pi, N pi plus minus one की पावर एन अल्फा, अल्फा की जगह पे है पाई बाई फोर, यहां से हमको थीटा मिला कितना, N pi plus minus one की power N pi by four plus pi by three, pi by four plus pi by three, ये सही हो जाएगा। चौबीस में डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखेंगे। Tan A minus tan B बटे one plus tan A tan B कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा tan three x minus two x is equal to one, यानी कि ये आ गया टेन ए माइनस बी का सूत्र है टेन एक्स बराबर वन, टेन एक्स बराबर टेन पाई बाई फोर यानी कि टेन पैंतालीस, एक्स बराबर कितना आ जाएगा? एन पाई प्लस अल्फा। और आपको पता है एन बिलोंग्स आई है ना, आई, तो एन बराबर हम यहाँ पे रख सकते हैं क्या, जीरो रख सकते हैं, वन रख सकते हैं, डॉट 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 रख सकते हैं, यानी कि तब हमको अलग अलग एक्स की वैल्यू मिलती चली जाएंगी। यानी कि एक्स बराबर जब जीरो आप रखेंगे तो हमको पाई बाई फोर मिलेगा, कॉमा जब हम यहाँ पे वन रखेंगे तो ये मिल जाएगा pi plus pi by four, है ना। अब देखिए हम देखते हैं कि ये वैल्यू क्या हमको सच में सेटिस्फाइड कर रही है कि नहीं। अब देखिएगा यहाँ पे टेन थ्री एक्स कोई दिक्कत नहीं, माइनस जब हम यहाँ पे पाई बाई फोर रखेंगे, एक्स की जगह पे क्या रखेंगे, 45 रखेंगे, तो 45 दूनी 90 हो जाएगा और 90 का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये अनडिफाइंड आ जाएगा। क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड। यानी कि जो ये फॉर्मेट हमको मिलेगी वो क्या मिलेगी, अनडिफाइंड बटे अनडिफाइंड मिलेगी, इस वैल्यू के लिए भी और इसकी वैल्यू, इस वैल्यू के लिए भी। टेन एक सौ अस्सी, टेन एक सौ अस्सी प्लस पाई बाई फोर, वही हमारे पास टेन एक सौ अस्सी प्लस थीटा बराबर कितना हो जाएगा, वही हमारे पास ये बाई टू है, तो ये हो जाएगा टू, टू पाई हो जाएगा, एक सौ अस्सी प्लस थीटा, फिर से वही पाई बाई फोर, फिर टू थीटा आ जाएगा, वो नब्बे बना देगा, फिर अनडिफाइंड हो जाएगा। यानी कि कोई भी ऐसी वैल्यू नहीं होगी जो इस मान में इसको सेटिस्फाइड करे, है ना। इस व्यापक मान की कोई भी वैल्यू से सेटिस्फाइड नहीं करेगी, इसलिए क्या हो जाएगा, आंसर इसका फाइव हो जाएगा। ठीक है, चलेगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ने यहाँ पे लिखा हुआ tan theta plus tan two theta plus tan three theta equal to tan theta into tan two theta into tan three theta, ये लिखा गया है। हम क्या करेंगे, टेन टू थ्री थीटा को उधर भेज देंगे, क्योंकि हमें पता है कि tan theta plus tan two theta है ना, यहाँ पे कोई एक फॉर्मूला बन सकता है। अगर हम बना ले गए क्या, tan theta plus tan two theta divided by one minus tan theta tan two theta, ये अगर बना ले गए तो काम हो गया। हमने क्या किया, टेन थीटा को टेन थ्री थीटा को उधर ट्रांसफर कर दिया। फिर क्या किया, टेन थ्री थीटा कॉमन लेते तो ये tan theta minus tan two theta minus one होता। हमें क्या करना, माइनस कॉमन लेना है, तो कितना हो जाएगा one minus tan theta tan two theta. अब एक काम करते हैं, इसको डिवाइड में ले आइए, तो ये आ जाएगा डिवाइड में, डिवाइड में लाएंगे तो कितना हो जाएगा, tan theta plus tan two theta और डिवाइडेड बाई आ जाएगा कितना, वन माइनस का टेन थीटा और टेन टू थीटा और इक्वल टू हो जाएगा ये माइनस का टेन थ्री थीटा। अब आप देख पा रहे हैं कि ये tan A plus tan B divided by one minus tan A tan B, tan A plus B का सूत्र है, यानी कि टेन ए मतलब कि थीटा प्लस टू थीटा, यानी कि ये टेन थ्री थीटा हो गया और tan three theta is equal to हो गया माइनस का टेन थ्री थीटा। सबको इधर ले आएंगे तो ये आ जाएगा टू Tan theta theta is equal to zero और ये आ जाएगा tan three theta is equal to zero. और आपको पता है जब टेन थीटा बराबर जीरो होता है तो इसका जो व्यापक मान होता है थीटा का वो क्या होता है, एन पाई होता है, है ना। जब टेन थीटा बराबर क्या होता है, जीरो होता है, जो थीटा का व्यापक मान होगा वो क्या होता है, क्या होता है, एन पाई। तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, n pi by three, n pi by three. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स का सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्ताईस। कह रहा find the general value of theta which satisfied the equation. दो इक्वेशंस दी गई हैं, दोनों की हमें दोनों इक्वेशंस को सेटिस्फाइड करना चाहिए, वो हमको जनरल वैल्यू निकालनी है, है ना। एक हमको दिया गया है यहाँ पे कितना, cos theta is equal to दिया गया माइनस का एक बटे अंडर रूट दो। अब हमको पता है कि कॉस कहाँ कहाँ पे माइनस होता है। हम देख रहे हैं कि एक फर्स्ट भाई फर्स्ट सेकंड फर्स्ट क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट में तो कोई दिक्कत ही नहीं है ना। तो जहां पे माइनस होता है कॉस वो होता है कहां पे, सेकेंड क्वाड्रेंट और थर्ड क्वाड्रेंट में, यानी कि एक नब्बे प्लस थीटा है ना, नब्बे प्लस थीटा के लिए, और दूसरा क्या, यानी कि जो थीटा का मान यहां पे हम लेंगे वो कितना लेंगे, एक हो जाएगा हमारा नब्बे प्लस थीटा, है ना। यानी कि ये आ जाएगा कॉस, एक तो 180 माइनस, चाहे तो 180 माइनस थीटा कर दीजिए, पाई बाई फोर कर दीजिए, और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा हमारे पास कितना, दूसरा हो जाएगा हमारा pi plus pi plus pi by four, यानी कि एक सौ अस्सी प्लस थीटा, यानी कि एक सौ अस्सी माइनस थीटा यानी कि फर्स्ट सेकंड क्वाड्रेंट, और एक सौ अस्सी प्लस थीटा यानी कि थर्ड क्वाड्रेंट, दोनों में क्या होगा, ये निगेटिव होगा, है ना। तो कॉस का वैल्यू निगेटिव है तो ये हमने ले लिया। तो ये कितना आ जाएगा भाई, ये आ जाएगा हमारा three pi by four comma five pi by four, ये हमारा थीटा आ गया इसके लिए। हम अगले वाले का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे टेन थीटा दिया गया है, टेन थीटा बराबर कितना दिया गया, वन, है ना। कहाँ कहाँ पॉजिटिव होता है, एक तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है टेन, और ए एस टी थर्ड वाले में भी क्या होता है, पॉजिटिव होता है। यानी कि यहाँ से जो थीटा का मान हो सकता है वो क्या हो सकता है, एक तो पाई बाई फोर हो सकता है, दूसरा क्या हो जाएगा pi plus pi by four, एक सौ अस्सी प्लस पाई बाई फोर, यानी कि कितना हो गया ये फाइव पाई बाई फोर। हमें क्या करना है, जो दोनों में कॉमन होगा उसे ही हमें क्या लेना है, इन इन्हीं दोनों में से हमें ये जनरल वैल्यू फाइंड करनी है। तो देखिएगा यहाँ पे ये कॉमन है, ये दोनों में कॉमन है, तो जो इसका जनरल मान होगा, है ना, इसका क्या होगा, जो जनरल वैल्यू होगी, जनरल वैल्यू, तो जनरल वैल्यू के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, टू एन पाई के साथ क्या जोड़ देते हैं, पाई बाई जो एंगल है हमारा वो जोड़ देते हैं, जो दोनों में कॉमन एंगल होगा। तो जो इसकी जनरल वैल्यू हो जाएगी कितनी हो जाएगी, two n pi plus pi five pi by four, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सत्ताईस में प्लस कह रहा है टू एन पाई, कौन सा पहला सही होगा, है ना, सत्ताईस का ए क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 28 भी लगभग उसी टाइप का क्वेश्चन है। साइन थीटा बराबर हमको दिया गया है कितना, माइनस का अंडर रूट तीन बटा दो। साइन थीटा बराबर कितना दिया है, माइनस अंडर रूट तीन बटा दो। साइन में अंडर रूट तीन बटे दो किसका मान होता है, पाई बाई सिक्स। साइन साठ का, साइन कहाँ कहाँ निगेटिव होता है, फर्स्ट और फर्स्ट और सेकंड को छोड़ दीजिए, वहाँ पॉजिटिव होता है, तो हमें थर्ड में चाहिए, यानी कि जो थीटा का मान हो सकता है वो क्या हो सकता है, हो सकता है pi plus pi by three, है ना, 180 प्लस थीटा निगेटिव होता है। और इसके बाद, इसके बाद दो पाई, अगर हम 360 में भी पाई बाई थ्री घटा दें, यानी कि चौथे क्वाड्रेंट में अगर इसको ले जाएं, तब भी क्या होगा, दोनों नेगेटिव होते हैं। कैलकुलेट कर लिया जाए इनको, ये आ जाएगा चार पाई बाई थ्री कॉमा तीन दूनी छः, छः में एक गए, ये कितना जाएगा भैया, पाँच पाई बाई थ्री आ जाएगा। अच्छा, इसके बाद कॉट थीटा, कॉट थीटा बराबर एक बटे अंडर रूट तीन। अब देखिए कॉट फर्स्ट में होता है, फर्स्ट में पॉजिटिव होता है, अंडर रूट तीन का मतलब क्या हो गया भाई, है एक ये हो गया हमारा किसका मान होता है, ये साठ का मान होता है, कॉट साठ का। कॉट साठ मतलब कितना हो गया, पाई बाई थ्री, है ना, पाई बाई थ्री का मान हो जाएगा। और उसके बाद फिर कहाँ पे होता है positive cot, pi plus pi by three, pi plus pi by three का मतलब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर पाई बाई थ्री। और इसके बाद कहाँ पे पॉजिटिव होगा भाई, two pi plus pi by three, two pi plus pi by three, तो यहाँ पे भी क्या होगा, वो पॉजिटिव होगा, है, है ना, पॉजिटिव ही तो है। तो कहाँ पे टू पाई प्लस, तो two pi plus pi by three पे भी ये पॉजिटिव होगा। दोनों में कॉमन वाला एंगल देखा जाए, ये और ये दोनों में कॉमन है, तो इसकी जो जनरल वैल्यू हो जाएगी, थीटा वैल्यू क्या हो जाएगी, जनरल वैल्यू इसकी टू एन पाई प्लस जो कॉमन एंगल होता है उसे उठा के रख लिया जाता है, है ना। तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, two n pi plus pi by four pi, four pi by three, है ना। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा 28 में। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर बढ़ेंगे उनतीस की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29 में लिखा गया है कि sine square theta sec, sine square theta sec theta plus under root तीन tan theta equal to zero. तो हमें निकालना है यहाँ पे थीटा का जनरल सॉल्यूशन निकालना है, है ना। क्या करना है, इसका जनरल सॉल्यूशन ही फाइंड करना है, कोई दिक्कत नहीं, निकालते हैं, देखते हैं। ये लिखा गया है sine square theta. Sine square theta से अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो हम एक काम यहाँ पे कर लें, एक साइन थीटा को हम निकाल लें और देखिए यहाँ पे एक साइन थीटा बचेगा, सेक थीटा को कॉस थीटा बना दें तो ये टेन थीटा बन जाएगा, है ना भाई। ये साइन स्क्वायर थीटा है, ठीक है, sine square theta into sine square theta लिख दिया हमने, sine theta into sine theta लिख दिया, सेक थीटा को एक बटे कॉस थीटा कर दिया, साइन थीटा बटे कॉस थीटा टेन थीटा बन गया, tan theta into sine theta ये लिखा हुआ है, प्लस अंडर रूट तीन Tan theta equal to zero. हम दोनों में देख रहे हैं कि हमको टेन थीटा कॉमन मिल रहा है और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर बच रहा है sine theta plus under root तीन is equal to zero. Tan theta equal to आ जाएगा जीरो। जब टेन थीटा का मान जीरो है तो थीटा बराबर क्या होता है हमारा, एन पाई होता है, है ना। क्या होता है, जब टेन थीटा बराबर जीरो मिलता है तो इसका जो व्यापक मान होता है थीटा बराबर एन पाई होता है। और दूसरा क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर माइनस का अंडर रूट तीन। और आपको पता है कि जो साइन की वैल्यू होती है वो वन और माइनस वन के बीच में होती है, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, अमान्य हो जाएगी, है ना। ये वैल्यू हम नहीं लेंगे, तो थीटा बराबर एन पाई आ जाएगा। उनतीस का जो बी वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे तीस। क्वेश्चन नंबर तीस में हमसे कह रहा है कि find general solution of the equation. हमें इसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड करना है। देखिएगा, सिंपल सी बात है, अगर हम इसका जनरल सॉल्यूशन फाइंड करना चाहते हैं तो हम लिख सकते हैं टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, और जहां पे सेक है उसकी जगह पर रख सकते हैं one plus tan square theta, रख दीजिए। सेक को भी कन्वर्ट कर लीजिए टेन में ही, इक्वल टू वन, वन से वन काट दें तो ये आ जाएगा अब हमारे पास two tan square theta is equal to zero, यानी कि ये बन गया tan square theta is equal to zero. Tan square theta is equal to tan square zero अंश है कि नहीं। तब थीटा का आपको पता है, जब साइन स्क्वायर थीटा बराबर साइन स्क्वायर अल्फा या कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर अल्फा या टेन स्क्वायर थीटा बराबर टेन स्क्वायर अल्फा होता है, जो थीटा का मान होता है वो क्या होता है, n pi plus minus alpha. Alpha कितना है, जीरो, तो अल्फा का तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, एन पाई आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तीस में ए वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इकतीस के साथ। कह रहा है कि two cos square theta minus sine square theta equal to ये दिया गया है, तो इसको हम थोड़ा सा लिखते हैं। तो ये हो गया two cos square theta minus, हम चाह रहे हैं कि पूरे को भाई जो ऑप्शन आ रहे हैं वो कॉस में आ रहे हैं तो पूरे को कॉस में ही कन्वर्ट कर लिया जाए, माइनस जहां साइन स्क्वायर थीटा उसकी जगह पर हम रख सकते हैं one minus cos square theta equal to three into, देखिए लिखा हुआ one plus cos two theta, तो कॉस टू वन को तो रहने दीजिए, one plus cos two theta को लिखिए two cos square theta minus का वन, इस वन से इस वन को काट दीजिए, काट दिया, ये कितना आ गया, ये आ गया two cos square theta minus one, प्लस हो जाएगा cos square theta is equal to तीन दूनी छः कॉस स्क्वायर थीटा। अब देखिए तीन हो गया इधर, इस माइनस वन को यहीं रहने दीजिए, माइनस वन इक्वल टू ये तीन कॉस स्क्वायर थीटा को उठा के इधर ले जाइए तो ये कितने हो जाएंगे, छः से घट जाएंगे, क्या जाएगा थ्री कॉस स्क्वायर थीटा। अब ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कितना, एक बटा तीन, है ना, माइनस का एक बटा तीन। अच्छा दोनों तरफ क्या करिए, वर्गमूल ले लिया जाए, वर्गमूल लेंगे तो ये थीटा बराबर आ जाएगा कितना, इधर वर्गमूल आ जाएगा और ये आ जाएगा हमारा cos inverse under root minus one by three, है ना। और ऐसा कोई मान नहीं है, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, इकतीस में डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर बत्तीस, एक बेहतरीन क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा इसमें समझने की जरूरत है, यहाँ पे रूट लगा हुआ है, ठीक है। लिखा हुआ sine theta plus sine theta equal to दिया गया है एम माइनस एन बटे एम प्लस एन। हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, टेन, वैल्यू हमको निकालनी है tan pi by four plus theta by two की, है ना। ये हम वैल्यू निकालेंगे, इस वैल्यू को हम फाइंड करेंगे, बस थोड़ा सा समझने की जरूरत है। इसे हम लिख सकते हैं क्या, देखिए ये लिखा हुआ टेन पैंतालीस है ना, ये एंगल में है सब, तो tan A plus tan B यानी कि टेन ए यानी कि टेन पैंतालीस का मान वन हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा टेन थीटा बाई टू और ये आ जाएगा one minus tan A tan B यानी कि यहाँ पे आ जाएगा one minus tan theta by two. अब जो ये होता है, अगर हम इसमें साइन कॉस में इसको चेंज करना चाहें तो इसे हम लिख सकते हैं, साइन कॉस में चेंज कर दीजिए भाई, आ जाएगा one plus sine theta by two बटा कॉस थीटा बाई टू, नीचे भी हो जाएगा one minus sine theta by two by cos theta by two. Cos theta by two जब एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा cos theta by two plus sine theta by two divided by cos theta by two minus sine theta by two, है ना भाई। अब देखिएगा, अब अगर हम इसका वर्ग और वर्गमूल एक साथ कर दें बहुत आसान हो जाएगा। हम साइन बनाने की कोशिश में लगे, क्या कर दें हम, इसका वर्ग भी कर दें और वर्गमूल भी ले लें, वर्ग भी कर दें और यहां पे वर्गमूल भी ले लें, ले लिया जाए, वर्ग कर दीजिए, वर्गमूल को तो चुपचाप रहने दीजिए, रहने दीजिए। वर्ग करेंगे तो आ जाएगा cos square theta by two plus sine square theta by two plus two sine theta by two cos theta by two. तो cos square theta by two plus sine square theta by two की जगह पे आप वन रखेंगे, plus two sine theta by two cos theta by two मिला के हो जाएगा साइन थीटा, डिवाइडेड बाई ये आ जाएगा, सेम इधर यहाँ भी बन जाएगा वन माइनस साइन थीटा। अब आपको साइन थीटा की वैल्यू दी गई है, कितनी आई है आपकी साइन थीटा की वैल्यू, ये आ जाएगा वन प्लस साइन थीटा की जगह हम रख सकते हैं m minus n, m minus n, m minus n बटे एम प्लस एन बटे कितना आ जाएगा m plus n divided by, फिर ये आ जाएगा वन माइनस में कितना m minus n m plus n. ये चलेगा, एलसीएम लेंगे यहाँ पे, एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, देखो m plus n m plus n LCM वाला कट जाएगा, यहाँ पे कितना आ जाएगा m plus n plus m minus n divided by, LCM वाला कट जाएगा उसकी टेंशन नहीं लेना, m प्लस एन माइनस का m प्लस एन हो जाएगा, ये माइनस के अंदर मल्टीप्लाई होगा जब, इस m से ये m कट जाएगा, इस n से ये n कट जाएगा, बचेगा कितना, ऊपर बचेगा टू एम, नीचे बचेगा टू एन, टू टू से कट जाएगा, एम बाई एन आ जाएगा, यानी कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बत्तीस का जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे तैंतीस। क्वेश्चन नंबर तैंतीस में हमसे कह रहा है कि टेन थीटा और one plus tan square theta, इसकी वैल्यू क्या होगी, ये हमको निकालना है। तो देखिएगा टेन थीटा को तो चुपचाप रहने दीजिए, टेन थीटा, अच्छा ये डिवाइड में ले आओ, टेन थीटा को हम लिख सकते हैं, एक काम करो टेन थीटा को आप लिख दीजिए क्या, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, तो जो बटे वाला कॉस थीटा है उसे उठा लीजिए इनटू में, ये सेक थीटा बन जाएगा डिवाइडेड बाई, ये देखिए यहाँ पे चूंकि one plus tan square theta है, one plus tan square A है, ए दिया गया है यहाँ पे ए है, तो one plus tan square A किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर ए का। तो अब ये एक घात जो है इसको काट देगी और इस सेक को उठा के ऊपर ले जाओ, ऊपर ले जाओगे तो ये क्या बन जाएगा, sine theta into sine A into cos A. ठीक है, काट दिया हमने, कितना बन गया अब ये sine A into cos A, तो दो से गुणा करो, दो से भाग करिए, एक बट्टे दो हो जाएगा, two sine A cos A किसके बराबर हो जाएगा, साइन टू ए के बराबर हो जाएगा। तो तैंतीस में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तैंतीस में डी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में हमसे पूछा है कि ये किसकी वैल्यू होती है, है ना। अब देखिए अगर ये वैल्यूज हमको सारी याद होती तो बड़ा अच्छा रहेगा। तो ये अंडर रूट दस माइनस दो अंडर रूट पाँच लिखा है, रूट लगा हुआ है बाई फोर, है ना, ये वैल्यू किसकी है ये हमसे पूछा गया है। तो साइन छत्तीस, साइन छत्तीस का जो मान होता है वही कॉस चौवन का मान होता है, है ना। किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा अंडर रूट टेन माइनस दो अंडर रूट पाँच डिवाइडेड बाई फोर। ये साइन छत्तीस का मान होता है। और यहाँ पे कॉस अठारह का मान भी देख लिया जाए, कॉस अठारह का जो मान होगा वही साइन बहत्तर का मान होगा, और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ लग जाता है क्या, बीच में प्लस, ये आ जाएगा टेन प्लस दो अंडर रूट पाँच डिवाइडेड बाई फोर, ये होता है हमारा मान। तो ये किसका मान है, तो ये तो पंद्रह दिया है और टेन पंद्रह का मान आपको पता है टू माइनस अंडर रूट तीन होता है, है ना। तो भाई ये तो होगा नहीं, है ना, ये भी नहीं होगा, तो कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, नन, है ना। डी वाला ऑप्शन चौंतीस में क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर पैंतीस। पैंतीस कह रहा है कि domain of, domain of cosec theta, cosec theta का डोमेन क्या होता है, ये रियल नंबर्स होती है, इसकी डोमेन बस एन पाई को छोड़ दिया जाए, है ना, तो क्या हो जाएगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। कह रहा the value of sine square बहत्तर माइनस साइन स्क्वायर साठ, इन दोनों को हम, इन दोनों का हमको मान निकालना है। निकालते हैं इनका मान। अभी हमने साइन बहत्तर की बात भी की है, है ना, साइन सेवेंटी टू की बात भी की है, स्क्वायर लगा है, तो ये क्या हो जाएगा भाई, मान रख दिया जाए साइन स्क्वायर बहत्तर अंश, तो ये आ जाएगा टेन माइनस प्लस होता है ना, इसमें प्लस होता है, दो अंडर रूट पाँच बटे में कितना चार, इसका स्क्वायर है, स्क्वायर कर दीजिए, बीच में माइनस है, माइनस लगा दीजिए, साइन स्क्वायर साठ अंडर रूट तीन बटे दो का स्क्वायर हो जाएगा। कैलकुलेट करेंगे, देखिए वर्ग करोगे वर्गमूल दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ऊपर सिर्फ हमारे पास आने वाला है कितना, टेन प्लस दो अंडर रूट पाँच डिवाइडेड बाई कितना, सोलह आ जाएगा, माइनस तीन बटे चार। और कैलकुलेट करेंगे, सोलह यहाँ पे एलसीएम लिया जाएगा, ये आ जाएगा दस प्लस दो अंडर रूट पाँच माइनस आ जाएगा बारह। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ पे भाई घटा देंगे हम, कितना दस माइनस बारह घटाएंगे, माइनस का दो बचेगा, दो ऊपर से कॉमन लेंगे और वो नीचे वाले से कट जाएगा, तो यहाँ अंडर रूट पाँच बचेगा, माइनस का वन हो जाएगा, बट्टे में कितना आ जाएगा आठ, ये भी तो कट जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, छत्तीस का जो ए ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखेंगे, थर्टी सेवन। थर्टी सेवन में हमको दिया गया कॉस थीटा बराबर cos alpha into cos beta, then the value of tan square beta by two की वैल्यू हमको फाइंड करनी है। एक काम करेंगे, यहाँ पे छोटा सा ही है ना, यहाँ से हम कॉस बीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो कॉस बीटा बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा कॉस थीटा बटे कॉस अल्फा।
कॉस बीटा बटे कॉस अल्फा आ जाएगा। आ गया। हमको किसकी वैल्यू निकालनी है? Tan square beta by two की, है ना? लेके चलते हैं। Tan square beta by two, हम इसे साइन और कॉस में चेंज करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि tan square beta by two कब आया होगा, जब यहाँ पे साइन वाले फार्मूले, कॉस वाले फार्मूले को ऊपर साइन में चेंज किया गया होगा। या साइन में चेंज करने का मतलब क्या है कि ये ये रहा होता क्या, कॉस बीटा, है ना, cos beta one plus cos beta, one minus cos beta. चलो लेके देखते हैं। वन माइनस कॉस बीटा भाई यहाँ पे रखोगे, साइन साइन ऊपर बनना चाहिए, साइन बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, आराम से बन जाएगा। तो वन माइनस कॉस बीटा ऊपर हो गया, हाफ एंगल में जब चेंज करेंगे वन माइनस वन ब्रैकेट में हो जाएगा वन माइनस ब्रैकेट में हो जाएगा one minus two sine square beta by two, one one cut जाएगा, two sine square beta by two नीचे आ जाएगा तो और, और ऊपर आ जाएगा, नीचे क्या बनाना है हमको कॉस, इसके ले लीजिए वन प्लस कॉस बीटा, तभी तो आएगा, तभी तो आएगा tan square beta by two, बना लिया हमने। साइन बीटा को कॉस बीटा की ये वैल्यू उठा के रख दिया जाए, जब हम कॉस बीटा की जगह पे रखेंगे कॉस थीटा बटे कॉस अल्फा, तो एलसीएम लेंगे तो ये आ जाएगा cos alpha minus cos theta, जो एलसीएम है नीचे वाले एलसीएम से कट जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा cos alpha plus cos theta. हमने कॉस बीटा बराबर क्या रखा है, कॉस थीटा बटे कॉस अल्फा। जब ये रखेंगे ऊपर हमें लगाना है cos A minus cos B, cos C minus cos D का सूत्र लगाना है, कितना हो जाएगा two into sine C plus D बटे दो, सी प्लस डी बटे दो यानी कि चलो थीटा प्लस अल्फा लिख दीजिए, थीटा प्लस अल्फा बटे दो, और ये बन जाएगा कॉस सी माइनस डी बटे दो यानी कि डी माइनस सी होता है theta minus alpha by two. अरे यहाँ पे साइन ही होता है, कॉस वाले माइनस जब होता है तो साइन ही होता है यहाँ पे, हो गया। और नीचे क्या होता है, नीचे दोनों कॉस कॉस होते हैं, टू इंटू हो जाएगा cos theta plus alpha by two और इंटू हो जाएगा कॉस में theta minus alpha by two, है ना, इस टू से टू काट देंगे और ये बन गया हमारा कितना, टेन में theta plus alpha by two into tan theta minus alpha by two. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सैंतीस का जो ऑप्शन नंबर है वो डी वाला जो होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। थर्टी सेवन का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे थर्टी एट। थर्टी एट में कह रहा है कि ये फोर टेन एक्स दिया गया है। देखिए क्या इतना कुछ दिया गया है और उसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी है। निकालेंगे इस वैल्यू को।
हम सहारा लेंगे हिट एंड ट्रायल मेथड का, है ना। वैसे करना तो थोड़ा मुश्किल काम हो जाएगा, बहुत करना पड़ेगा, लेकिन हम हिट एंड ट्रायल मेथड से इसको, इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं, है ना। अब देखिए हम यहाँ पे जीरो रख के जरूर देखते हैं, लेकिन मामला निकल नहीं पाता, क्योंकि देखिए यहाँ पे एक्स की जगह पे हम जीरो रखते तो ये पूरा मान जीरो कर देता, यानी इसकी पूरे की वैल्यू जीरो आती। और हर जगह पे प्रत्येक ऑप्शन में अगर हम एक्स की जगह पे जीरो रखते तो भाई सब ऑप्शन जीरो आते, तो कोई हम अलग नहीं कर पाते। हम एक काम कर रहे हैं यहाँ पे, पहले हम हिट एंड ट्रायल मेथड के अंतर्गत ले रहे हैं थीटा बराबर 45 अंश, क्योंकि हमें पता है कि टेन पैंतालीस का मान रखना भी थोड़ा आसान होगा। तो ये देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा भाई, ऊपर इसकी जो वैल्यू आएगी आएगी फोर इंटू कितना, ये तो वन हो जाएगा, और अंदर कितना हो जाएगा वन माइनस वन। बटे में क्या है फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ऊपर बन चुका है जीरो, तो इसका मतलब ये जीरो हो गया, सब जीरो हो गया। अब देखिए पहला ऑप्शन कितना आ जाएगा, टेन पैंतालीस है ना, टेन पैंतालीस, तो पैंतालीस चौका कितना हो जाएगा 180, और टेन पाई, तो टेन पाई मतलब ये पहला जो ऑप्शन बन गया वो कितना बन गया टेन एक सौ अस्सी, और टेन एक सौ अस्सी का मान कितना होता है जीरो हो जाता है। बी के पास जाएंगे, टेन नब्बे है ना, ये क्या बन जाएगा टेन नब्बे, और टेन नब्बे क्या होता है अनडिफाइंड, है ना। चलिएगा ऑप्शन बी सी के पास जाएंगे, सी का है 45 हो जाएगा, एक्स की जगह पे 45 रखेंगे, टेन पैंतालीस और ये वन आ जाएगा। डी, डी वाले ऑप्शन के पास जाएंगे तो वो भी हो जाएगा साइन पाई, और साइन पाई का मान क्या होता है जीरो होता है। साइन पाई, साइन 180 का मान कितना हो जाएगा जीरो। मतलब कि एक बात तो कंफर्म हो चुकी है कि option number D, option number B नहीं हो सकता, क्योंकि भाई जीरो यहां ए में आ रहा है, डी में आ रहा है, और ये भी नहीं हो सकता। मतलब कि मामला फंसा है कि ए और डी में से कोई है। तो इसके लिए हम एक और रास्ता अख्तियार करेंगे, एक दूसरा रास्ता लेंगे हिट एंड ट्रायल का ही। थीटा बराबर यहां पे रख दिया जाए 60 अंश, कितना रखा जाए 60 अंश। तो अब इसकी वैल्यू निकाली जाए तो इसकी वैल्यू आ जाएगी फोर इंटू भाई साठ, तो टेन साठ का मान अंडर रूट तीन हो जाएगा, वन माइनस ये स्क्वायर लगा है तो तीन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई वन माइनस छः गुणे तीन और प्लस कितना हो जाएगा तीन का स्क्वायर यानी कि ये नौ हो जाएगा। हम्म कैलकुलेट किया जाए, ऊपर आ जाएगा माइनस का आठ अंडर रूट तीन बटा नीचे कितना आ जाएगा नौ एक दस, दस और ये छत्रिक अठारह, माइनस का आठ है ना, माइनस का आठ काट दीजिए, ये कितना आ गया अंडर रूट तीन। अब टेन साठ अंश रखने पे अगर जो मान हमको अंडर रूट तीन दे देगा वही करेक्ट हो जाएगा। तो ए और डी को हमें चेक करना है, तो ऑप्शन ए को अगर हम चेक करेंगे तो कितना आ जाएगा टेन छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस अंश, कितना हो जाएगा टेन 180 प्लस 60 है ना, 180 प्लस 60 ए एस टी, यहाँ तो टेन पॉजिटिव होता है, टेन 60 के मान के बराबर हो जाएगा टेन 60, और टेन 60 का मान क्या होता है, अंडर रूट तीन, मतलब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे साइन फोर एक्स है, साइन फोर एक्स मतलब कि साइन 240, साइन 240 का जो मान होगा वो कितना होगा, माइनस का अंडर रूट तीन बटे दो होता है, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, अड़तीस में ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, अड़तीस में ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, है ना। इसने फैक्ट कर दिया कि हम सही हैं। आगे बढ़ेंगे, उनतालीस कह रहा इफ, कह रहा है कि यदि थीटा बराबर कितना है, पाई बाई सेवन है, पाई बाई सेवन है। अब देखिएगा ये यहाँ पे कितना है थीटा, थीटा की जगह पे कितना है भाई पाई बाई सेवन, तो ये कॉस पाई बाई सेवन हो गया, और ये भी क्या हो गया कॉस हो जाएगा two pi by seven into ये हो जाएगा cos three pi by seven, तो कितना हो जाएगा भाई एक दो तीन, तो टू की पावर थ्री हो जाएगा, ये टू की पावर एन होता है, है ना। ये थीटा है, टू थीटा है, थ्री थीटा है, इस तरह से जब होगा तो क्या होगा टू की पावर एन यानी कि टू की पावर थ्री यानी कि एट हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, वन बाई एट, है ना। चलेगा, आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखा जाए, चालीस, यहाँ पे A plus B plus C की वैल्यू पाई दी गई है, हम्म, A plus B plus C की वैल्यू पाई दी गई है, तो एक काम करेंगे, यहाँ पे हम लेट करेंगे, क्या लेट करेंगे भाई, ए और बी और सी तीनों को जोड़ने पे नब्बे आना चाहिए, एक सौ अस्सी आना चाहिए, तो ए बी और सी तीनों की जगह पे अगर हम साठ अंश रख दें तो ये इसे सेटिस्फाइड करेगा, ठीक है। यहाँ पे आते हैं, अगर इसकी वैल्यू हम निकालना चाहें cos four A plus cos four B plus cos four C, तो देखिए सबकी जगह पर अगर हम साठ रखेंगे तो ये बन जाएगा कितना, ये बन जाएगा हमारा कॉस छह चौक चौबीस, कॉस दो सौ चालीस प्लस कॉस दो सौ चालीस प्लस कॉस दो सौ चालीस, मतलब तीन बार आएगा, तो हम इसे लिख देते हैं थ्री इंटू कॉस दो सौ चालीस अंश। तो थ्री इंटू, और उसको आपको पता है कि कॉस दो सौ चालीस की वैल्यू कितनी होती है, माइनस एक बटे दो, और ये कितना आ गया, ये आ गया माइनस का तीन बटा दो, मतलब जो ऑप्शन हमको माइनस का तीन बटा दो दे देगा वो वैल्यू इसकी करेक्ट हो जाएगी, है ना भाई। देखते हैं पहला ऑप्शन देखा जाए, ये है चार, थीटा की जगह पे साठ रखना है, साठ रखना सबकी जगह पे, तो देखिए ये, ये हो जाएगा माइनस का एक बटे दो, ये भी हो जाएगा माइनस का एक बटे दो, क्योंकि कॉस एक सौ बीस की वैल्यू कितनी होती है माइनस एक बटे दो, माइनस का एक बटे दो, इस दो और दो से इसको काट देंगे ये प्लस हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे वैल्यू आने वाली है हमारे पास माइनस का एक बटा दो। साइन के पास चलते हैं, साइन में आएंगे तो ये हो जाएगा चार इंटू साइन एक सौ बीस, है ना, साइन 120 का जो मान होता है वो अंडर रूट तीन बटा दो होता है। अंडर रूट तीन बटे दो, अंडर रूट तीन बटे दो, अंडर रूट तीन बटे दो, ये इनको काट दीजिए, कट गया। कितना आ गया? तीन अंडर रूट तीन बटा दो। अच्छा अब इसके पास आ जाओ सी वाले ऑप्शन के पास, मतलब जो ऑप्शन हमको क्या दे देगा, माइनस का तीन, माइनस का तीन बटा, माइनस का तीन बटा दो, वो करेक्ट हो जाएगा। आइए सी के पास चलते हैं। हम ऑप्शन नंबर जब सी के पास चलेंगे तो कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पे माइनस का वन है प्लस इसकी वैल्यू हमने देख लिया है, इसकी वैल्यू जो आई है वो कितनी आई, माइनस का एक बटा दो आई है। कितनी आई, माइनस का एक बटा दो। दोनों को कैलकुलेट करेंगे, माइनस का तीन बटे दो आएगा। यहाँ पे अगर आप रखेंगे ना इसकी तीन, माइनस का वन प्लस तीन अंडर रूट तीन बटे दो, इसकी वैल्यू आएगी डी वाले की। सी वाले से ये वैल्यू मैच कर रही है, देख रहे हैं सी वाले से दोनों एक दूसरे को मैच कर रहे हैं, ये सी है यहाँ पे और ये, तो मतलब सी वाला जो ऑप्शन है वो क्या है, करेक्ट हो जाएगा। तो 40 में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सी। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इकतालीस, फोर्टी वन, एक बेहतरीन क्वेश्चन है, कह रहा है कि cos inverse cos three pi by two है ना। अब देखिएगा, हमको पता है एक बात, बड़ी छोटी सी बात है, है ना, जो इसकी रेंज होती है किसकी, कॉस इनवर्स एक्स की, वो क्या होती है, जीरो से पाई के बीच में होती है, जीरो से पाई तक होती है, है ना, जीरो से पाई होती है इसकी रेंज, इसको यहीं रहने दिया जाए। ये आ जाएगा कॉस इनवर्स कॉस, कितना लिखा हुआ है ये, three pi two, three pi by two, three pi by two को चेंज कर लिया जाए, कितना, pi minus pi by two, two pi, तो दो दूनी चार हो जाएगा, चार में एक घट जाएंगे, तीन आ जाएगा। अच्छा अब देखिए कॉस 360 माइनस थीटा किसके बराबर हो जाएगा, कॉस थीटा के बराबर हो जाएगा, तो ये कॉस इनवर्स हो जाएगा, कॉस पाई बाई टू के बराबर हो जाएगा, है ना। ये दोनों हट खत्म हो जाएंगे, जीरो से पाई के बीच में है हमारा एंगल, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो ये पाई बाई टू आ गया। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 41 का जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे 42, क्वेश्चन नंबर 42 दिया गया है, cos two sine inverse one by three is equal to किसके बराबर होगा। एक काम करते हैं, यहाँ पे मान लिया जाए, माना कितना, टू साइन इनवर्स एक बटे तीन बराबर कितना, थीटा। हमने मान लिया इसको कि ये टू साइन इनवर्स एक बटे तीन जो है वो थीटा के बराबर है, है ना। तो अब देखिएगा, ठीक है, हमने इसे मान लिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे ये आ जाएगा टू साइन इनवर्स है, लिख दिया हमने, कोई दिक्कत नहीं, इसको हमने यहाँ पे थीटा मान लिया। अच्छा दूसरा काम कर सकते हैं यहाँ पे और आसान कर सकते हैं इसको, मत मानिए सीधा, हाँ अरे यहाँ पे two, two sine inverse x का सूत्र लगा दीजिए ना, देखिएगा यहाँ पे cos two sine inverse x का यहाँ पे सूत्र लगा दीजिए तो क्या होता है, Sine inverse, sine inverse two x, two two sine inverse x बराबर होता है sine inverse two x root one minus x square, ये होता है, यही लगा दीजिए यहाँ पे, तो ये आ जाएगा टू इंटू एक्स, एक्स की जगह पे एक बट्टे तीन और अंडर रूट आ जाएगा वन माइनस एक बटा नौ। ठीक है, कैलकुलेट करते हैं इसको, ये हो जाएगा कॉस साइन इनवर्स दो बटे तीन इंटू, देखिए यहाँ पे आठ है ना, यहाँ आठ है, नौ माइनस एक आठ बटे तीन, आठ बटे तीन, आठ का मतलब क्या हुआ दो अंडर रूट दो बटे तीन, है ना। तो अब कितना हो जाएगा, ये ऊपर हो जाएगा चार बटे चार अंडर रूट दो बटा नौ, ये आ जाएगा कॉस साइन इनवर्स कितना चार अंडर रूट दो बटे में नौ। अब इस साइन को भी चेंज कर दीजिए तो कॉस बन जाए, ये है कॉस, और कॉस में चेंज करोगे तो क्या आ जाएगा, कॉस इनवर्स में चेंज होगा, अंडर रूट आ जाएगा वन माइनस, भाई साइन इनवर्स एक्स को अगर हम कॉस इनवर्स एक्स बनाना चाहते हैं तो कैसे बनता है, साइन इनवर्स एक्स बराबर क्या हो जाएगा cos inverse root one minus x square, तो रूट माइनस का हो गया ये चार अंडर रूट दो बटे नौ का स्क्वायर। ठीक है, ये दोनों खत्म, रूट के अंदर आ गया हमारे पास वन माइनस सोलह, सोलह चरचौक सोलह हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, ये बत्तीस बटे नौ नहीं है इक्यासी, इक्यासी में बत्तीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ये उनचास आ जाएगा, ये आ जाएगा अंडर रूट उनचास, अब बटे में आ जाएगा इक्यासी। कैलकुलेट करेंगे तो सात सत्ते उनचास होता है, नौ बट सात बटा नौ इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। बयालीस में ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे तैंतालीस। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस भी कुछ बढ़िया सा क्वेश्चन है, लिखा हुआ है साइन। हम एक काम करते हैं, इसको आप थीटा मान लीजिए, है ना, ये आ गया साइन। अभी हमारे पास ऐसा कोई फार्मूला नहीं है जिससे इसे हम सॉर्ट आउट कर सकें। अगर हम इसको थीटा मान लेते हैं, है ना, किसको लेट कर लें हम क्या, एक बटे दो कॉस इनवर्स चार बटे पाँच बराबर थीटा, तो थीटा का उधर मल्टीप्लाई करो टू थीटा हो जाएगा, है ना। तो यानी कहने का मतलब ये टू थीटा हो जाएगा, तो ये कॉस इनवर्स चार बटे पाँच बराबर कितना हो जाएगा, टू थीटा, इनवर्स को उधर भेज दीजिए, तो ये अब आ जाएगा कॉस टू थीटा बराबर चार बटे पाँच। इसे चेंज करेंगे तो ये आ जाएगा वन माइनस टू Sine square theta is equal to चार बटे पाँच, है ना। ये आ जाएगा फिर वन माइनस चार बटे पाँच इक्वल टू दो साइन स्क्वायर थीटा, दो साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है भाई। हमें अब निकालना क्या है ये भी तो पता होना चाहिए। अगर इसको हमने पूरे को थीटा मान लिया तो हमको किसकी वैल्यू चाहिए, हमको वैल्यू चाहिए साइन थीटा की। साइन थीटा की जो वैल्यू होगी वही इसकी वैल्यू हो जाएगी, है ना। इसको हमने थीटा मान लिया पूरे को, ठीक है। अब देखिएगा ये आ जाएगा पाँच माइनस एक, एक बटे पाँच इक्वल टू आ जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा। इसको डिवाइड में ले आओ, sine square theta equal to आ जाएगा एक बटे दस, तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, वर्गमूल ले लेंगे, है ना, वर्गमूल निकाल लेंगे, हमको साइन थीटा की वैल्यू निकालनी है, साइन थीटा, तो साइन थीटा इक्वल टू आ जाएगा एक बटे अंडर रूट दस। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन है ना, 43 का बी ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, चवालीस, फोर्टी फोर, बेहतरीन क्वेश्चन। लिखा हुआ टेन इनवर्स, ये टू इधर है ना, इंटू में, इधर इंटू में ले आओ, इधर ले आओ, तो ये बन जाएगा टू टेन इनवर्स, ये क्या बनेगा two tan inverse one minus x divided by one plus x equal to, इधर हो गया ये टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, ये आ जाएगा tan inverse two x, two x, तो two into one minus x divided by one plus x है, टू एक्स हो जाएगा, वन माइनस इसका स्क्वायर हो जाएगा, वन माइनस एक्स का square divided by one plus x का स्क्वायर, यही तो होगा भाई। टू टेन इनवर्स एक्स बराबर क्या होता है, tan inverse two x upon one minus x square, तो हमने इसको स्क्वायर कर दिया है, इज इक्वल टू कितना आ गया ये टेन इनवर्स एक्स, इसको इससे काट दीजिए, ठीक है, एक्स क्या है जीरो से बड़ा है, हम्म, ये आ गया टू इंटू में आ गया हमारे पास वन माइनस एक्स एक्स, और इधर डिवाइड में आ जाएगा, देखिएगा ये आ जाएगा, एलसीएम लेंगे तो आएगा कितना, पहले तो डिवाइड में ये वाला वन प्लस एक्स अभी रहने दीजिए, रखा है, ये आ जाएगा वन प्लस एक्स का whole square minus one minus x का whole square, A plus B का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जब होता है तब क्या होता है, फोर ए बी बचता है, तो यहाँ पे डिवाइड में क्या बचेगा हमारे पास फोर एक्स, और यहाँ पे क्या बचेगा वन प्लस एक्स का होल स्क्वायर, इसको इससे काट दिया जाए, काट दिया हमने, इक्वल टू इधर कितना है सिर्फ एक्स है, है ना, इधर कितना है सिर्फ एक्स है, हमें क्या करना है कैलकुलेट करना है, कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा ये, अब ये आ गया हमारे पास two into into one minus x, ये वन प्लस एक्स ऊपर चला जाएगा, एक बचा ना, दो घाते थी, एक बच गया, डिवाइडेड बाई यहाँ पे कितना आ गया ये चार एक्स, चार एक्स बराबर एक्स, है ना। इससे इसको काट देंगे, दो हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर का उधर गुणा करेंगे, ये कितना आ जाएगा one minus x square is equal to दो एक्स स्क्वायर, ठीक है। उधर ले जाएंगे तो हो जाएगा ये तीन x square is equal to one, और एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा एक बटे अंडर रूट तीन, है ना। और ऐसा मान कहाँ पे है, जीरो से बड़ा होना चाहिए, plus minus under root, plus minus एक बटे अंडर रूट तीन आता तो माइनस को छोड़ दीजिए भाई, एक्स का मान जीरो से बड़ा है, जीरो से भी नहीं हो, जीरो भी नहीं होगा, हम्म, जीरो से बड़ा है तो कौन सा ऑप्शन लेंगे, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा चवालीस में भी। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस के साथ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में हमसे कहा गया कि यक्स यदि एक्स बराबर एक बटे पाँच है तो इसकी वैल्यू फाइंड करिए। तो एक काम करते हैं, देखिए लिखा हुआ है कॉस, अगर हम इसे लिख दें cos inverse x plus cos inverse x plus sine inverse x, तो कॉस इनवर्स एक्स और साइन इनवर्स एक्स की जो वैल्यू होगी वो पाई बाई टू के बराबर हो जाएगी। तो ये हम क्या कह सकते हैं, इसे इसे हम कहते थे लिखा हुआ pi by two plus cos inverse x, है ना भाई, टू कॉस इनवर्स लिखा था, टू कॉस इनवर्स एक्स हमने इसे तोड़ दिया, तो ये हो जाएगा cos inverse x plus cos inverse x plus sine inverse x, cos inverse x plus sine inverse x pi by two के बराबर हो जाएगा। तो ये आ गया हमारे पास इतना, कॉस नब्बे प्लस थीटा कितना हो जाएगा, कॉस नब्बे प्लस थीटा हो जाएगा माइनस में कितना, साइन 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 हो जाएगा, और ये थीटा हो जाएगा हमारे पास cos inverse x, sine theta के बराबर होता है कॉस नब्बे प्लस थीटा, है ना, माइनस का साइन थीटा के बराबर, तो माइनस का साइन थीटा हो गया। इसे भी कन्वर्ट कर लिया जाए, माइनस को यहीं रहने दिया जाए, ये हो जाएगा साइन, इसको साइन में कन्वर्ट करो, साइन इनवर्स आ जाएगा और रूट लगा देंगे, ये आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये दोनों खत्म हो जाएंगे, है ना। अच्छा, ये दोनों खत्म और ये माइनस बना रहा। हम्म, अच्छा, लेकिन ये यहाँ पे है हमारे पास कॉस दिया गया है, कॉस ये दिया गया है, कॉस में है, cos pi by two plus हो जाएगा। अच्छा, तो अब ये माइनस हमारे पास बना हुआ है, माइनस अंडर रूट में, तो ये आ जाएगा वन माइनस, इसका वैल्यू देखें भाई कितना, एक बटे पाँच, तो एक बटे पच्चीस आ जाएगा, है ना, कितना आ जाएगा एक बटा पच्चीस। अब इसके बाद तो इसको कैलकुलेट किया जाए तो ये हो जाएगा माइनस का अंडर रूट के अंदर आ जाएगा कितना, चौबीस हो जाएगा ये, और बटे में कितना आ जाएगा पच्चीस, माइनस अंडर रूट चौबीस बटा पच्चीस। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी वाला जो ऑप्शन है वो पैंतालीस का करेक्ट हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कह रहा है the root of the equation, कह रहा है इक्वेशन के रूट क्या होंगे ये हमको बताना है। हम बताएंगे और जरूर बताएंगे, लेकिन बस थोड़ा सा इंतजार है, है ना। यहाँ पे लगा देते हैं हम सूत्र, सूत्र लगाएं, इससे अच्छा है कि हम यहाँ पे ऑप्शन वेरीफाई करवा लें। भाई एक बार आप क्या करो, यहाँ पे x बराबर जीरो रख के देख लो। x बराबर जीरो रखेंगे तो भाई ये जीरो हो जाएगा, हैं बाई ऑप्शन ए x बराबर जीरो पर देखो ये कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ये भी जीरो आ जाएगा, बराबर जीरो। मतलब पहला ऑप्शन सेटिस्फाइड कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे ऑप्शन के पास जाएंगे, बी के पास जाएंगे, x इक्वल टू वन रखेंगे तो वन रखेंगे तो देखिए आ जाएगा साइन इनवर्स तीन बटे पाँच, साइन इनवर्स तीन बटे पाँच प्लस, और ये भी आ जाएगा साइन इनवर्स कितना, चार बटे पाँच, और ये कितना आ जाएगा साइन इनवर्स वन, है ना। देखिए अब अगर यहाँ पे ये हो जाता साइन इनवर्स तीन बटे पाँच प्लस, और ये हो जाता कॉस इनवर्स, ये भी हो जाएगा तीन बटे पाँच जब आप कॉस में बदल देंगे इसको, इक्वल टू इधर आ जाएगा पाई बाई टू, तो ये भी सेटिस्फाइड कर रहा है ना, sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू। ये एक्स इक्वल टू वन भी सेटिस्फाइड कर रहा है और माइनस भी सेटिस्फाइड करेगा, क्योंकि यहां भी माइनस आएगा, यहां भी माइनस आएगा, यहां भी माइनस आएगा, और आपको पता है साइन इनवर्स माइनस एक्स किसके बराबर होता है, माइनस साइन इनवर्स एक्स के बराबर हो जाता है, है ना। अगर ये माइनस के साइन इनवर्स एक्स के बराबर हो जाएगा तो क्या होगा, दोनों तरफ से माइनस खत्म हो जाएगा और सेम सिचुएशन बन जाएगी। मतलब कि ए भी सेटिस्फाइड करेगा, बी भी सेटिस्फाइड करेगा, सी भी सेटिस्फाइड करेगा, ऑल आर ट्रू होगा, यानी कि छियालीस में कौन सा सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सैंतालीस, फोर्टी सेवन। लिखा हुआ है sum of the following series is series to infinity, infinity तक इसका सम निकालना है। देखिएगा अगर हम इसका एनथ टर्म निकालते, है ना, अगर हम इसका टी एन निकालते, एनवा पद अगर इसका निकालते तो क्या आता भाई, सिंपल सी बात है, पहले देखो एक आ रहा है, फिर दो, एक एक एक, मतलब कि यहां पे आने वाला था वन बाई में एक ही रहता, ये वन हो गया, ये टू हो गया, थ्री हो गया, मतलब कि अगर एन बार जाता तो one plus one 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 two three four five six dot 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 कहाँ तक, एन तक जाता। देखो यहाँ पे एक का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, अगर एन बार जाएगा तो ये एन का स्क्वायर हो जाएगा, है ना, ये एन का स्क्वायर हो जाएगा। इसी एन को हमें थोड़ा सा मेंटेन करने की जरूरत है, तो करते हैं इसको मेंटेन। तो हम इसको मेंटेन करेंगे थोड़ा सा इसमें क्या करेंगे, काम करेंगे तो ये एकदम सिंप्लीफाई हो जाएगा, यानी कि अंश और हर में इसको हम कुछ बनाना चाहते हैं कि जिससे ये टेन वाला बन जाए कुछ, ठीक है। बनाते हैं इसको हम, देखते हैं। तो ये देखो क्या बनेगा, ये वन अपान वन प्लस, ये वन अपान वन प्लस है ना, इसको एक काम छोटा सा कर लीजिए, वन प्लस एन यहाँ कॉमन ले लो, वन प्लस एन बच गया, यानी कि ऊपर प्लस है ना, देखो यहाँ पे ये प्लस है ना, तो ये one minus tan one, one minus लिखते हैं, one plus x into y, तो ऊपर क्या होना चाहिए, एक्स माइनस वाई, जिससे कि वन बचे, ऐसा कुछ जुगाड़ होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, इसे हम लिखेंगे एन प्लस वन माइनस का n divided by one plus n into one plus n, ठीक है। तो यानी कि अब ये देखें, हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि ये क्या बन गया, इसका एनथ टर्म अगर हम निकालेंगे तो ये टेन इनवर्स भी तो इसके साथ में इंक्लूड कीजिए, है ना। तो ये बन जाएगा, अब इसके साथ टेन लगा दीजिए, टेन इनवर्स भी लगाइए, इसके एनवा पद में टेन इनवर्स भी लगेगा टी एन में, तो इसका जो टी एन होगा वो भूल गए हम लगाना, यहाँ पे लगा लेते हैं। टी एन बराबर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स कितना, ये हो जाएगा एन प्लस वन माइनस का एन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हो जाएगा one plus n into one plus n, यानी कि सूत्र बन गया क्या, tan inverse x minus tan inverse y, यानी कि ये बन गया हमारा टेन इनवर्स में n plus one, n plus one minus tan inverse n, ठीक है। अब एक काम करते हैं छोटा सा, एक बार आप एन बराबर वन रखिए तो टी वन बराबर कितना आ जाएगा, टी वन बराबर आ जाएगा tan inverse two minus tan inverse one, two निकालिए, टी टू निकालिए, tan inverse three minus tan inverse two, T three निकाल लिया जाए, टी थ्री कितनी आ जाएगी, tan inverse four minus tan inverse three, dot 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 dot, आप इनफाइनाइट तक जाइए, चूंकि सीरीज हमारी इनफाइनाइट की है, तो आप टेन इन्फिनिटी निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, ये टी इन्फिनिटी निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा भाई, यहाँ भी इन्फिनिटी हो जाएगा, टेन इनवर्स इन्फिनिटी दोनों हो जाएगा, इन्फिनिटी प्लस वन इन्फिनिटी हो जाएगा माइनस, और ये भी हो जाएगा हमारा इन्फिनिटी। देखते हैं इनको सबको सम किया जाए, भाई हमको निकालना है क्या, एस इनफाइनाइट निकालना है, है ना, सबको जोड़ना है। तो देखिए क्या होगा, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा और ये इससे कट जाएगा, बचेगा क्या हमारे पास, tan infinity, tan inverse, infinity का मतलब tan pi by two, tan pi by two minus, और ऊपर टेन इनवर्स वन का मतलब क्या हो गया, ये पाई बाई फोर है होता है, है ना, कितना हो जाएगा पाई बाई फोर, और ये टेन ये दोनों खत्म हो जाएंगे, पाई बाई टू माइनस का पाई बाई फोर हो जाएगा और आंसर आ जाएगा पाई बाई फोर, पैंतालीस आ जाएगा। सैंतालीस का जो बी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 48, 48 के साथ। अब देखिएगा यहाँ पे 48 में कह रहा है, अगर हम टेन इनवर्स, ये कह रहा है कि tan inverse, tan inverse one minus x बटे one plus x, one minus tan inverse one by y, one minus y by one plus y. ठीक है, हम एक छोटा सा काम करेंगे यहाँ पे, लेट करेंगे, मानेंगे। ठीक है, क्या लेट करेंगे, लेट करेंगे हम यहाँ x is equal to zero और y is equal to two. X is equal to zero रखेंगे और y इक्वल टू क्या रखेंगे, टू। तो रख के देख लेते हैं, यहाँ पे रखा जाए तो ये क्या बन जाएगा, ये बनेगा, ये बनेगा टेन इनवर्स वन। देखिए x की जगह पर जीरो रखेंगे तो टेन इनवर्स वन बनेगा। क्या बनेगा, टेन इनवर्स वन माइनस, और ये बन जाएगा टेन इनवर्स कितना, one minus two, one minus two, तो ये आ जाएगा माइनस का वन डिवाइडेड बाई ये zero, sorry one plus two, यानी कि ये थ्री बन जाएगा। और आपको पता है कि टेन इनवर्स माइनस एक्स क्या करेगा, इसको प्लस का कर देगा, कर दीजिए प्लस का, तो ये आ जाएगा tan inverse, tan inverse minus x क्या होता है, माइनस टेन इनवर्स एक्स के बराबर होता है, तो ये प्लस का हो जाएगा। और यहाँ पर वन को लिखना क्यों भूल रहे हैं हम, वन प्लस हो जाएगा टेन इनवर्स एक बटे तीन, दोनों को कैलकुलेट किया जाए तो कितना आ जाएगा ये टेन इनवर्स, दोनों को जोड़ेंगे एक प्लस एक बटे तीन, यानी कि ये आ जाएगा चार बटे तीन डिवाइडेड बाई, है ना, डिवाइडेड बाई वन माइनस एक बटे तीन, तो ये दो बटे तीन हो जाएगा। अच्छा, टेन इनवर्स चार बटे तीन डिवाइडेड बाई दो बटे तीन, दोनों को काट दिया जाए, टेन इनवर्स टू, है ना, क्या आना चाहिए, वो ऑप्शन, वो ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पे जहां पे x की जगह पे जीरो और y की जगह पे टू। अब आपके दिमाग में चलेगा कि जीरो और टू क्यों रखेंगे, भाई वन नहीं रख सकते क्योंकि वन रखेंगे ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, अलग अलग हो जाएगा, दोनों वैल्यू अलग अलग लेट करेंगे। हम यहाँ जीरो इसलिए ख्याल आया कि जीरो रख लिया जाए कि यहाँ पे वन बन जाएगा, और इधर क्या होगा, थोड़ा सा चेंज होगा, दोनों को कैलकुलेट करेंगे, जो ऑप्शन करेक्ट होगा उसे रख लिया जाएगा, है ना। तो इसके साथ आते हैं यहाँ पे, भाई x की जगह पे जीरो रखेंगे, y की जगह पे टू रखेंगे तो ये पाई बाई फोर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा। अगर x की जगह पे जीरो और y की जगह पे टू रख देंगे तो ये पैंतालीस आ जाएगा। वही सेम इसके साथ होगा कि ये भी पैंतालीस आ जाएगा। इसके साथ आ जाओ, cos inverse y minus x, y minus x का मतलब ये हो जाएगा cos inverse, cos inverse y कितना है दो minus zero divided by root के अंदर वन इंटू भाई जीरो हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, और ये आ जाएगा कितना, इंटू में आ जाएगा वन प्लस चार, यानी कि ये पांच आ जाएगा, यानी कि वैल्यू आने वाली है कितनी, ये आ जाएगा कॉस इनवर्स, मतलब ये ऑप्शन नहीं हो सकता, ये ऑप्शन नहीं हो सकता है, ये ऑप्शन नहीं हो सकता, इसकी चेकिंग चल रही है। कॉस इनवर्स आ जाएगा कितना, दो बटे अंडर रूट पाँच, और ट्रायंगल बना लिया जाए, सामने आधार ये दो, कर्ण कितना अंडर रूट पाँच है ना, ये आ जाएगा वन, ठीक है। अगर इसको हम टेन में चेंज करना चाहें, इसी को टेन में चेंज करना चाहें तो टेन इनवर्स लंब बटे आधार ये एक बटे अंडर रूट दो आ जाएगा। मामला थोड़ा सा अलग हो गया है ना भाई, कितना हो जाएगा, एक बटे लंब बटे आधार ये एक बटे दो आ जाएगा, जबकि हमें क्या चाहिए, हमें तो ये चाहिए, तो ये साइन के साथ हो जाएगा, है ना, पलट जाएगी वैल्यू भाई, ये साइन के साथ एकदम सेम है, ये हो जाएगा कितना, इसे कर लेते हैं साइन इनवर्स, देखिए सब कुछ एंगल वाला वही सेम है जो वहाँ पे था, तो दो बटे अंडर रूट पाँच आएगा, दो बटे अंडर रूट पाँच, आओ इसके साथ, ठीक है, इसके लिए आ जाइए इसके साथ। लंब, लंब कितना है दो, कर्ण कितना है अंडर रूट पाँच, ये कितना आ जाएगा वन, ठीक है। तो इसके लिए अगर हम इसको टेन में बदलना चाहेंगे तो क्या आ जाएगा, टेन इनवर्स टू, है ना। तो डी वाला जो ऑप्शन है, डी वाला ऑप्शन जो है वो टेन इनवर्स टू हमको दे रहा है, इसलिए अड़तालीस में कौन सा सही हो जाएगा, डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर उनचास के पास चलेंगे, हम्म फोर्टी नाइन के पास चलेंगे। उनचास कह रहा है सॉल्व द इक्वेशन, इस इक्वेशन को हमको सॉल्व करना है। देखिएगा ये लिखा हुआ है साइन, साइन और अंदर लिखा हुआ है टू, ये लिखा है कॉस इनवर्स और ये है कॉट, लिखा हुआ है टू टेन इनवर्स एक्स, और आपको पता है अगर ये टू टेन इनवर्स एक्स लिखा है और इसे हम लिखना चाहें तो यह टेन इनवर्स में कन्वर्ट हो जाएगा और कितना आ जाएगा ये टू एक्स, टू एक्स अपान में आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, है ना भाई, इक्वल टू कितना, देखिए जीरो लिखा हुआ है ना तो जीरो रहने दीजिए। देखिए आपको पता है कि जब साइन थीटा बराबर है ना, आपको पता है ना साइन थीटा बराबर जीरो होता तो थीटा बराबर क्या होता है एन पाई, तो रख लिया जाए भाई ये साइन को हम हटा रहे हैं, उधर जीरो है, ठीक है, हम इसको व्यापक मान ले रहे हैं, टू इंटू कॉस इनवर्स, ठीक है, और ये कॉट है, और अगर हम इसको कॉट इनवर्स बना लें तो ये आ जाएगा वन माइनस का एक्स स्क्वायर और डिवाइडेड बाई आ जाएगा टू एक्स, ठीक है, इक्वल टू कितना आ जाएगा अब ये, इक्वल टू में है हमारे पास एन पाई, क्या है एन पाई, ठीक है, रख दिया हमने, ये दोनों हट जाएंगे। अब आ गया हमारे पास two cos inverse one minus x square by two x is equal to n pi. अब एन का मान एक बार आप जीरो रख के देख लीजिए, है ना भाई, एक बार क्या करेंगे एन का मान हम जीरो रखेंगे, चलिएगा पुट करेंगे और एक बार एन का मान माइनस वन रख लेंगे, कुछ भी रख सकते हैं भाई, एन का मान क्या है, इंटीजर से पूर्णांक है, तो हम इसको एन बराबर माइनस वन के लिए चेक कर रहे हैं, ठीक है, जीरो भी रख के चेक कर सकते हैं, माइनस वन रख रहे हैं तो ये आ जाएगा टू कॉस इनवर्स और ये आ जाएगा one minus one minus x square by two x equal to कितना, माइनस का पाई। अच्छा माइनस का पाई बाई टू हो जाएगा ये, है ना, एक मिनट देख लेते हैं, हाँ ठीक है, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा cos inverse one minus x square by two x is equal to minus का पाई बाई टू। भाई कॉस के साथ जाएगा, अगर ये कॉस के साथ जाएगा तो ये आ जाएगा one minus x square by two x is equal to और कॉस नब्बे बनेगा, क्योंकि कॉस माइनस थीटा भी प्लस है थीटा होता, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये हो जाएगा हमारा नब्बे, नब्बे का मान होता है जीरो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे हमको दे देगा one minus x square is equal to zero और x is equal to x square is equal to one, that means x is equal to कितना आ जाएगा, प्लस माइनस का वन आ जाएगा, प्लस वन भी माइनस वन भी, है ना। ये भी वैल्यू एक्सेप्टेबल है, ये भी एक्सेप्टेबल है और दोनों ऑप्शन दिए गए हैं डी में, इसलिए हमारा जो डी वाला होगा वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी कह रहा है कि चेक करना इसको, cos inverse one minus x. भाई पहले हम बाई ऑप्शन वन ट्राई करेंगे, ऑप्शन ए हम एक्स की जगह पे वन रख रहे हैं, ठीक है, वन रख के देखते हैं, तेरा वन आएगा, टू आएगा, जीरो आएगा या नन ऑफ the above आएगा। एक्स इज इक्वल टू वन के लिए आएगा तो यही ट्रू हो जाएगा, नहीं तो इसके बारे में जीरो के बारे में भी सोचा जाएगा। रखते हैं, कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा कॉस इनवर्स वन माइनस वन, ठीक है, माइनस, यहाँ माइनस है, माइनस हो गया two cos inverse x is equal to में यहाँ पे है हमारा पाई बाई टू। अच्छा यहाँ पे वन की जगह, एक्स की जगह पे हमको वन रखना है, हमने यहाँ पे वन रख दिया, ये हो जाएगा हमारा कितना, कॉस इनवर्स, ये जीरो हो जाएगा, माइनस टू, ये कॉस इनवर्स वन है, है ना, वन किसका मान होता है, कॉस जीरो का मान, कॉस जीरो का मान, ठीक है, और जीरो किसका मान होता है, कॉस इनवर्स, ये होता है कॉस पाई बाई टू का मान, नब्बे का मान, माइनस टू, भाई ये दोनों खत्म, इंटू जीरो आ गया, ये दोनों खत्म, कितना आ गया pi by two minus zero, ये आ गया पाई बाई टू है, और बराबर में क्या है पाई बाई टू, बराबर में क्या है पाई बाई टू, बराबर में क्या है पाई बाई टू, बराबर में क्या है पाई बाई टू। तो ये इसको संतुष्ट कर रहा है, है ना, ये इसको सेटिस्फाइड कर रहा है, ये इसको सेटिस्फाइड कर रहा है, तो पचास में ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। चलेगा, आज का सफर यहीं तक, कल हम बात करेंगे इक्यावन से लेकर की। क्वेश्चन नंबर इक्यावन आपकी स्क्रीन पर देखिए, यहाँ पे लिखा है three tan two x minus four tan three x, ये लिखा हुआ है। अगर हम इसमें थोड़ा सा काम करें, टेन थ्री एक्स है ना ये, ये इधर भी दिया गया है टेन थ्री एक्स, इसमें थोड़ा सा हमें मेंटेनेंस की जरूरत है और ये क्वेश्चन, क्वेश्चन बहुत आसानी से लग सकता है। देखिएगा हम क्या करेंगे, लिखा हुआ three tan two x Three tan two x minus का लिखा हुआ फोर है ना, एक काम करेंगे इससे हम तोड़ लेंगे। हम्म, ये लिखा हुआ है थ्री टेन टू एक्स, देखिए ये चार है ना, चार से एक तोड़ दीजिए, चार से एक तोड़ लेंगे तो ये बन जाएगा माइनस का थ्री टेन थ्री एक्स, है ना, बन गया माइनस का ये। और ये जो हमारे पास है ये तो इधर रखा ही है पहले से, क्या है ये टेन स्क्वायर थ्री एक्स और ये है टेन टू एक्स। एक जो माइनस का टेन थ्री एक्स हम बचाए हैं उसको इधर ले जाइए माइनस में, तो इधर माइनस में, इधर माइनस में तो उधर प्लस में जाएगा, उधर जाएगा प्लस में, तो ये बन जाएगा टेन थ्री एक्स। यहाँ से हम थ्री कॉमन लेंगे, ठीक है, यहाँ से हम थ्री कॉमन लेंगे। अच्छा थ्री कॉमन लेंगे तो ये आ जाएगा कितना, tan two x minus tan three x is equal to, इधर से हम अगर टेन एक्स कॉमन लेते हैं, टेन थ्री एक्स कॉमन लेते हैं, तो टेन थ्री एक्स कॉमन लेने के बाद यहाँ पे बन जाएगा one plus tan three x into tan two x, ये बन जाएगा। आइए यहाँ पे रख दिया जाए इसको थ्री, ये आ जाएगा हमारे पास टेन टू एक्स माइनस का tan three x divided by आ जाएगा, डिवाइडेड बाई आ जाएगा कितना, आ, इसको नीचे ले आइए one plus tan two x और टेन थ्री एक्स, ठीक है, इज इक्वल टू इधर कितना बचा, इधर बचा टेन थ्री एक्स। देखिए ये फॉर्मूला बन रहा है tan A minus tan B divided by लिखा हुआ है one plus tan A tan B, ये सूत्र बन गया हमारा टेन ए माइनस बी का। तो ये आ जाएगा three into tan A minus B, tan two x minus three x, यानी कि टेन का, टेन के अंदर माइनस का एक्स बचेगा, दो एक्स में तीन एक्स घटेंगे तो माइनस का एक्स बचेगा, इक्वल टू आ जाएगा ये टेन थ्री एक्स, ये हो गया। अच्छा अब एक छोटा सा काम हमें यहाँ पे करना है, हमको सबको दोनों को एक तरफ उठा लीजिए, ये माइनस एक्स है ना तो माइनस यहाँ निकल आएगा और ये बन जाएगा हमारा tan three x plus three tan x equal to zero, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे हम टेन थ्री एक्स का फॉर्मूला रख लेते हैं। टेन थ्री एक्स का फॉर्मूला रखेंगे तो कितना हो जाएगा ये, ये होता है हमारा three tan x minus tan cube x divided by one minus three tan square x plus का कितना three tan x equal to zero. देखिए ऊपर से हम देख रहे हैं टेन एक्स कॉमन लेंगे और टेन एक्स कॉमन लेंगे तो एक फैक्टर के रूप में आ जाएगा tan x equal to zero, और जब tan x equal to zero होता है तो थीटा बराबर एन पाई होता है, एक वैल्यू यहाँ से मिल गई। लेकिन यहाँ पे ऐसा कोई मान नहीं है जो इसे सेटिस्फाइड कर रहा हो, जो इसे संतुष्ट कर रहा हो, है ना। हम क्या करेंगे, अब जो बचा है उसे देखा जाए। ये कितना बचा हमारे पास, ये बच गया हमारे पास थ्री, टेन एक्स तो जा चुका है, minus tan square x divided by में आ जाएगा one minus three tan square x. अच्छा प्लस का कितना? थ्री इक्वल टू कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। अब एलसीएम ले लिया जाए, एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा कितना? थ्री माइनस का हो जाएगा थ्री टेन स्क्वायर एक्स और प्लस हो जाएगा ये तीन और माइनस का हो जाएगा nine tan square x equal to zero हो जाएगा। तो सवाल मल्टीप्लाई होकर ज़ीरो हो गया। नौ एक ये दस हो जाएँगे, ये दस टेन दस हो जाएँगे माइनस के और ये हो जाएगा हमारे पास छः, छः बराबर में आ जाएगा दस टेन स्क्वायर एक्स, काट देंगे तीन से दो से दो तीन छः हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा। यानी कि यहाँ से आने वाला है हमारे पास टेन स्क्वायर एक्स बराबर कितना? तीन बटे पाँच। ठीक है, चलिए ये आ गया टेन स्क्वायर एक्स बराबर तीन बटे पाँच। और आपको पता है जब भी आपको इस तरह की सिचुएशन दी जाती है, है ना, टेन स्क्वायर बराबर ये करके होता है हमारे पास, तो इसे हम लिख सकते हैं कितना, टेन इन एक्स बराबर आ जाएगा हमारा, एक्स बराबर आ जाएगा कितना, एन पाई प्लस माइनस हो जाएगा और ये अंडर रूट आ जाएगा तीन बटे पाँच। ऐसा कौन सा ऑप्शन दिख रहा है भाई? प्लस वाला ऑप्शन है यहाँ पे हमारे पास, पहले नंबर पे हम देख रहे हैं, है ना, ये प्लस वाला ऑप्शन है यहाँ पे, तो 851 का जो ए वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना, n pi plus tan inverse root three by five ये हो जाएगा। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 52 देखेंगे, ये क्वेश्चन थोड़े से बड़े हैं, है ना, तो देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है टेन थीटा, टेन थीटा को रहने दीजिए, टेन थीटा हम इसको सबको हटा के पूरे स्क्रीन में ले रहे हैं, थोड़े से क्वेश्चन बड़े हैं और अच्छे क्वेश्चन हैं। देखिएगा ये हो जाएगा tan theta, tan theta plus ये लिखा है tan theta plus pi by three, ठीक है, लिखा रहने दिया जाए। देखिए इसे हम लिख दें अगर टू पाई बाई थ्री को हम लिख सकते हैं pi minus pi by three, है ना, ठीक है, ये क्या हो जाएगा टू पाई बाई थ्री को हमने लिख दिया pi minus pi by three, यानी कि टू पाई बाई थ्री ही लिखा हुआ है, तो ये हो जाएगा पाई प्लस थीटा, तो क्या हो जाएगा pi plus theta tan theta के बराबर ही होगा, है ना, तो ये आ जाएगा हमारा प्लस, ये हो जाएगा थी टेन थीटा और ये आ जाएगा टेन थीटा नहीं, थीटा नहीं, थीटा नहीं, थीटा की जगह पे कितना है pi minus pi by three, theta minus pi by three, तो ये आ जाएगा थीटा माइनस का pi by three is equal to three, है ना। चलिएगा कैलकुलेट करते हैं। अब देखिएगा हम क्या करेंगे, इनको हम टेन में पूरे को चेंज कर लेते हैं, तो ये तो टेन थीटा हो जाएगा, थोड़ा सा बड़ा है ये क्वेश्चन, ठीक है, टेन थीटा हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम टेन ए प्लस बी का सूत्र रखेंगे तो tan A plus tan B हो जाएगा टेन थीटा, टेन थीटा टेन साठ, टेन साठ का मान कितना हो जाएगा? अंडर रूट तीन बट तीन, है ना? वन माइनस ये हो जाएगा अंडर रूट तीन टेन थीटा, अंडर रूट तीन टेन थीटा प्लस, और ये हो जाएगा टेन थीटा माइनस का अंडर रूट तीन डिवाइडेड बाई, ये जब एक दो बार आप क्वेश्चन निकाले रहेंगे ना तो अपने आप याद रहेगा ये tan theta equal to three. अब क्या करेंगे, हम लेंगे एलसीएम। एलसीएम जो यहाँ पे आएगा वो कितना आ जाएगा, ये वाला एलसीएम आ जाएगा। एलसीएम करने के बाद हम करते हैं मल्टीप्लाई, इसको तो अभी चुपचाप रहने दीजिए, पहले इन दोनों का एलसीएम ले लिया जाए। ये आ जाएगा टेन थीटा प्लस, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ होगा, पहले हम टेन थीटा का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, चाहे तो वन का मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा tan theta plus under root तीन। अब अंडर रूट तीन टेन थीटा का मल्टीप्लाई कर लिया जाए तो ये आ जाएगा under root three tan square theta और प्लस हो जाएगा तीन टेन थीटा, ठीक है। फिर इसके बाद इसका मल्टीप्लाई कर दिया जाए, वन का कर देते हैं तो ये हो जाएगा टेन थीटा माइनस का अंडर रूट तीन और माइनस के अंडर रूट तीन टेन थीटा का कर दीजिए तो ये आ जाएगा माइनस का अंडर रूट तीन टेन स्क्वायर थीटा और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस तीन टेन थीटा इक्वल टू में कितना है थ्री। अच्छा डिवाइड में हमारे पास आ जाएगा, इनका डिवाइड में आ जाएगा A plus B A minus B, तो कितना हो जाएगा वन माइनस का थ्री टेन स्क्वायर थीटा। देखते हैं जो कैंसिल हो रहा है उसे काट दिया जाए, ये कट जाएगा, under root three tan square theta plus के माइनस के ये कैंसिल हो जाएंगे, बाकी को जोड़ लिया जाए, जो बच रहा है उसे जोड़ लिया जाए, ठीक है। हाँ देखते हैं यहाँ पे ये लिखा हुआ है टेन थीटा, टेन थीटा को चुपचाप रहने दीजिए, चाहो तो एलसीएम ले लिया जाए, एलसीएम लेंगे तो इस टेन थीटा का मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ, टेन थीटा माइनस का आ जाएगा थ्री टेन क्यूब थीटा, ठीक है। टेन थीटा एक ये है, तीन ये है, एक ये है, तो तीन एक चार एक पाँच, तो पाँच ये हो जाएंगे, है ना। कितना हो जाएगा ये पाँच, हम्म, ठीक है। एक टेन थीटा यहाँ पर है हमारे पास और एक थीटा यहाँ पे टेन थ्री टेन थीटा है, तो ये पाँच हो जाएंगे। हम्म, tan theta plus tan theta ये हो जाएंगे चार एक पाँच, अब पाँच तीन आठ हो जाएंगे, आठ हो गए ना, ये भी तो, तो तीन आगे टेन थीटा ही तो है, तो ये आ जाएगा हमारे पास टेन, हमने इसको मल्टीप्लाई कर लिया, प्लस कितना आ गया eight tan theta divided by इस एलसीएम का इधर मल्टीप्लाई होगा थ्री के साथ, तो थ्री माइनस आ जाएगा कितना, ये हो जाएगा तीन नौ, नौ टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे टेन थीटा है, नौ, नौ टेन थीटा ये भी हो जाएंगे, ये नौ टेन थीटा माइनस का three tan cube theta equal to कितना आ जाएगा, तीन कॉमन ले लीजिए, वन माइनस का थ्री टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तीन इधर से भी कॉमन लीजिए तो ये आ जाएगा थ्री टेन थीटा माइनस Tan cube theta equal to, देखिए थ्री थ्री दोनों तरफ से कैंसिल हो जाएगा, तो इधर बचेगा हमारे पास वन माइनस का थ्री टेन स्क्वायर थीटा। इसको बट्टे में ले आइए तो ये आ जाएगा थ्री टेन थीटा माइनस का tan cube theta divided by one minus three tan square theta is equal to one. और ये सूत्र होता है किसका, टेन थ्री थीटा का। तो tan three theta equal to कितना हो जाएगा हमारे पास, tan three theta is equal to रहेगा tan pi by four, one बचेगा इधर टेन पाई बाई फोर कर देंगे, है ना। व्यापक मान क्या हो जाएगा इसका, थ्री थीटा इक्वल टू आ जाएगा एन पाई प्लस अल्फा होता है, पाई बाई फोर हो जाएगा। तो थीटा बराबर कितना आ जाएगा, n pi by three plus pi by twelve. ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। चलिएगा, तो एक बेहतरीन क्वेश्चन था ये, इसे इसका आंसर तो हमें याद रहे तो बहुत बढ़िया रहेगा, है ना। तो कितना हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यही तो हमने निकाला है n pi by three plus pi by twelve, है ना। तो बावन में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला। देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन आपके सामने, आप लोग भी पेन कॉपी उठा लीजिए, लगाते जाइए मेरे साथ। क्वेश्चन नंबर बावन के बाद क्वेश्चन नंबर तिरपन देखेंगे, कह रहा है sine theta minus three sine two theta plus sine three theta equal to, ये दिया गया है। एक छोटा सा हमें काम करना है इसमें, है ना। जहां पे ये सूत्र हमें दिया गया है, देखिएगा ये दिया गया है और ये ये दिया गया है। हम यहाँ पे एक छोटा सा काम करेंगे, हम इनको सेपरेट करेंगे। ये क्वेश्चन लिखा है हमारे पास, क्वेश्चन में लिखा गया है sine theta minus three sine two theta, तो हम इसे सेपरेट करते हैं इसे। तो ये आ जाएगा हमारे पास two two sine two theta. चाहो तो आप डायरेक्ट ही अप्लाई कर दीजिए, यहीं पे लगा दीजिए भाई, ये थ्री थ्री वाले हैं साथ में, ये साइन थीटा हो जाएगा, ये हो गया, आ, लिख लेते हैं एक मिनट, ये sine theta minus three sine two theta plus sine three theta equal to दिया गया है कॉस थीटा माइनस का थ्री कॉस टू थीटा प्लस का कॉस थ्री थीटा। अच्छा, एक छोटा सा काम ये करना है, इन दोनों के साथ लगा दो, साइन थीटा और साइन टू थीटा के साथ, आप साइन थ्री थीटा के साथ ये पद उठा लीजिए, ये पद उठा लीजिए, इधर ये और ये, इसमें sine C plus sine D का सूत्र लगा दीजिए। तो two into sine C plus D बटे दो, यानी कि theta plus three theta four theta बटे दो, यानी कि साइन टू थीटा बन जाएगा। चलिए ये साइन टू थीटा बन गया, into cos C minus D बटे दो, थीटा माइनस थ्री थीटा, यानी कि हो जाएगा two theta by two minus का टू थीटा बाई टू, और कॉस के अंदर माइनस का कोई मतलब ही नहीं है, तो बाई टू थीटा बचेगा सिर्फ, यानी कि हो गया कॉस थीटा। और ये चुपचाप इसे रहने दीजिए, माइनस का हो जाएगा three sine two theta equal to, यहां पे आ जाओ cos C plus cos D, cos C plus cos D क्या होता है, two cos C plus D बटे दो, तो कितना आ जाएगा theta plus three theta four theta, यानी कि ये कॉस टू थीटा हो जाएगा, इंटू कॉस कितना ये हो गया टू थीटा और कॉस सी माइनस डी बटे दो, थीटा माइनस थ्री थीटा बटे दो, माइनस टू थीटा बटे दो कॉस के अंदर, है ना? तो कितना आ जाएगा? वो वही हो जाएगा, कॉस थीटा ही बन जाएगा और माइनस का आ जाएगा थ्री कॉस टू थीटा। एक काम करते हैं, इन दोनों में देखो कुछ कॉमन है, इन दोनों में हमको कॉमन मिल रहा है साइन टू थीटा। यहाँ क्या बचा? यहाँ बचा टू कॉस थीटा माइनस का वन इक्वल टू आ जाएगा। और इधर देखिए इन दोनों में हमको कॉस टू थीटा कॉमन दिख रहा है, हम ले लेंगे तो ये आ जाएगा two cos theta, two cos theta minus का थ्री, माइनस का थ्री बचेगा यहाँ पे। अब देखिएगा चूंकि हम अगर इस फैक्टर को लेंगे भी ना, टू कॉस थीटा माइनस तीन इक्वल टू जीरो, तो कॉस थीटा बराबर तीन बटे दो आएगा, वो पॉसिबल नहीं होगा। तो इससे अच्छा कि हम यही निपटा देते हैं, इसको काट दिया हमने। वैसे काटते नहीं है ऐसे सिचुएशन में, हो सकता है कि वो कोई वैल्यू दे दे हमको, लेकिन ये वैल्यू कोई मिलेगी नहीं, अमान्य वैल्यू मिलेगी, हमने इसलिए काट दिया इसको। Sine two theta equal to cos two theta, divide में ले आइए इसको, ये आ जाएगा साइन टू थीटा बटे कॉस टू थीटा, यानी कि tan two theta is equal to में कितना आ जाएगा वन। और आपको पता है वन में किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई फोर की वैल्यू होती है टेन में, तो पाई बाई फोर हो जाएगा। भाई थी-, टेन थीटा बराबर टेन अल्फा होता है, तब जो व्यापक मान होता है theta is equal to N pi plus alpha होता है, तो एन पाई प्लस कितना आ जाएगा, पाई बाई फोर आ जाएगा। इस टू का डिवाइड कर दीजिए तो थीटा इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, N pi by two plus pi by eight, N pi by two plus pi by eight. तो तिरपन में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिएगा इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन। हाँ ये क्लियर, आवाज वगैरह एकदम क्लियर आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं किसी तरह की, एक बार बता दीजिएगा। चलेगा, very good morning Ashok Gangwar sir. चलिएगा, हाँ सर चलिएगा, अटेम्प्ट करते जाएंगे मेरे साथ, मजा तभी आने वाला है। बहुत अच्छे क्वेश्चंस का कलेक्शन है, बेहतरीन क्वेश्चंस है ना। यहां पे लिखा हुआ है find the positive interval solution of x and y. अब देखिए हमें एक्स और वाई का पॉजिटिव सॉल्यूशन निकालना है। अब आप सही से देखेंगे तो देखिएगा यहां पे लिखा हुआ है साइन इनवर्स एक्स बटे root one plus x square, और अगर आप एक्स की जगह पे क्या रख दें, अगर आप एक्स की जगह पे रख देते हैं सेक थीटा, नहीं नहीं टेन थीटा रखिए, अगर आप टेन थीटा एक्स की जगह पर रखेंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर टेन थीटा हो जाएगा, नीचे one plus tan square theta यानी कि सेक स्क्वायर थीटा मतलब साइन थीटा बन जाएगा। कुल मिला के एक्स की जगह पे क्या होना चाहिए था, टेन थीटा होना चाहिए था, है ना। क्या होना चाहिए था यहाँ पे, टेन थीटा होना चाहिए था। तो ये सा, सा डायरेक्ट फार्मूला टेन इनवर्स एक्स का बन रहा है यहाँ पे। अगर हम आप एक्स की जगह पे क्या रख दें, एक्स की जगह पे थोड़ा सा देख लीजिए, वैसे वो डायरेक्ट आपको पता होना चाहिए कि ये टेन होता है, ये टेन ही होता है एक्स बटे root one plus x square, tan inverse x होता है ये। देखिएगा हम फिर भी कर लेते हैं, टेन थीटा इज इक्वल टू हमने एक्स इक्वल टू क्या रख दिया, टेन थीटा रख दिया, एक को देख लेंगे दूसरा क्लियर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारे पास एक्स बटे रूट में one plus x square, x की जगह पे हमको रखना है टेन थीटा डिवाइडेड बाई हो जाएगा रूट में देखो one plus tan square theta, root के अंदर सेक स्क्वायर थीटा बनेगा, रूट के बाहर आएगा तो सिर्फ सेक थीटा हो जाएगा। और आप टेन थीटा को तोड़ दीजिए, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, एक बटे कॉस थीटा को आप लिख दीजिए सेक थीटा, तो यहाँ पे हो जाएगा ये sine theta into sec theta और डिवाइड में हमारे पास है सेक थीटा। साइन थीटा बटे कॉस थीटा को हमने एक बटे कॉस थीटा को सेक थीटा लिख दिया, कट दिया, साइन थीटा आ गया। अब आपको पता ही है किसके बराबर, साइन थीटा के बराबर है, तो साइन थीटा यानी कि थीटा खत्म हो जाएगा, थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स। कुल मिला के टेन इनवर्स एक्स है। ये क्या लिखा हुआ है, ये पूरा टेन इनवर्स एक्स है, इसे हम लिखेंगे टेन इनवर्स एक्स। और इसी तरह से ये क्या है, टेन इनवर्स वाई है। ये क्या, अगर आप वाई की जगह पे कॉट थीटा रखेंगे तो टेन इनवर्स वाई है ये, नहीं टेन इनवर्स वाई नहीं है ये, ये है कॉट इनवर्स वाई है ना। ये क्या है, कॉट इनवर्स वाई है भाई, कॉट रखेंगे तो कॉट इनवर्स वाई आएगा, cot inverse y equal to tan inverse three, ये लिखा हुआ है ये, ठीक है। आप चाहे तो ट्रायंगल बना के भी इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। टेन में, टेन में इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इधर भी टेन है, ठीक है भाई। ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स प्लस ये टेन इनवर्स एक बटा वाई हो जाएगा equal to tan inverse three. इधर फार्मूला लगा दीजिए tan inverse x plus tan inverse y वाला, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एक्स प्लस एक बट्टे y divided by one minus x बट्टे वाई इक्वल टू, भाई टेन इनवर्स टेन इनवर्स दोनों तरफ से खत्म, इधर थ्री बचा। अच्छा, अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मतलब एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा एक्स वाई प्लस वन और ये आ जाएगा कितना y minus x equal to three. अब देखिए हमें वो पेयर इसमें सेटिस्फाइड करवा देना है जो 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 ऑप्शन भाई करेक्ट होगा वो सेटिस्फाइड करेगा इसको। चलिए वन और सेवन रख दीजिए, एक्स की जगह पे वन उसकी जगह पे सेवन, तो हो जाएगा कितना सात एक आठ, आठ बटे छह, आठ बटे छह तो तीन नहीं आएगा, तो पहला ऑप्शन तो हुआ गलत, पहला ऑप्शन हुआ गलत। फिर हम x की जगह पे दो और y की जगह पे तीन रखेंगे तो तीन दूनी छह प्लस सात, सात बटे एक, ये भी नहीं आएगा, दूसरा भी गलत हो गया। तीसरा ऑप्शन रखिए, x की जगह पे दो, तो दो गुणे और ये हो जाएगा y की जगह पे सात प्लस एक बटा कितना सात माइनस का दो, ठीक है, सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह, एक पंद्रह, पंद्रह बटे पांच, पांच तीन पंद्रह, ये इसे सेटिस्फाइड कर रहा है, देखो तीन ही तो लाना है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, चौवन में सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिएगा साहब आगे बढ़ेंगे, आप अटेम्प्ट तो करिए साथ में, तो चौवन का सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। पचपन, चौवन दो बार आ गया था, ठीक है, पचपन देखेंगे, लिखा हुआ है six tan square theta minus cos two theta is equal to two cos square theta. हाँ बढ़िया क्वेश्चन है ये भी, देखिएगा यहां पे हमें बताना है कि कौन सा मान क्या होगा, है ना। देखते हैं हम इसको, इसमें सीधा सा क्या काम एक करेंगे, ठीक है, ये टेन स्क्वायर थीटा है ना, six tan square theta. Tan square theta को आप कन्वर्ट करिए भाई, सब कॉस में है तो टेन को कन्वर्ट करने का डायरेक्ट कॉस में तो नहीं कन्वर्ट होगा, लेकिन सेक में कन्वर्ट हो जाएगा। टेन स्क्वायर थीटा की जगह पर हम रख सकते हैं sec square theta minus one, तो रखेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स, सिक्स हो जाएगा, हम्म, six x, sec square theta minus six का मल्टीप्लाई भी कर दीजिए साथ में, ये आ जाएगा six sec square theta minus का सिक्स। हमने टेन की जगह पे रखा है sec square theta minus one और सिक्स से किया है मल्टीप्लाई, और इसे भी हाफ एंगल में चेंज कर दिया जाए तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा two cos square theta minus one होता तो ये प्लस वन हो जाएगा, है ना, इक्वल टू ये आ जाएगा टू कॉस स्क्वायर थीटा। अब एक काम करेंगे, सिक्स को ना ये वाले सेक स्क्वायर थीटा को कॉस में कन्वर्ट करिए तो ये आ जाएगा सिक्स बट्टे कितना cos square theta minus six, चाहे तो कैलकुलेट कर लीजिए, माइनस के छः है, एक में जोड़ेंगे तो माइनस का पाँच बचेगा हमारे पास, माइनस का पाँच माइनस का आ जाएगा two cos square theta equal to कितना, चाहे तो इसे भी इधर उधर उठा लीजिए, ये minus two cos square theta नहीं इधर ले आएंगे तो चार हो जाएंगे, ये कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे चार कॉस स्क्वायर थीटा, अब आ गया इक्वल टू में जीरो। अब लीजिए एलसीएम, एलसीएम लेंगे तो आ जाएगा छः माइनस ये हो जाएगा फाइव कॉस स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा माइनस का फोर कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल टू जीरो। हम चाहेंगे कि माइनस ले लो कॉमन, देखते हैं ये आ जाएगा माइनस लेंगे कॉमन तो आ जाएगा फोर और ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर और प्लस का आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस का आ जाएगा छः इक्वल टू जीरो। अब करेंगे इसके हम लोग फैक्टर, है ना, कितना आना चाहिए, छः चौको चौबीस, चौबीस आठ त्रिक चौबीस, है ना, ये आ जाएगा फोर में कितना कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर प्लस आठ कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस का थ्री कॉस स्क्वायर थीटा और माइनस सिक्स इक्वल टू हो जाएगा जीरो, है ना। एलसीएम लेंगे, सॉरी कॉमन लेंगे यहाँ पे तो फोर कॉस स्क्वायर थीटा यहाँ आराम से कॉमन आ जाएगा और ये बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस दो, माइनस का तीन यहाँ कॉमन लेंगे, ये भी बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा प्लस दो। भाई दो फैक्टर हुए हैं, एक हो गया कॉस स्क्वायर थीटा प्लस दो यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा बराबर माइनस दो, और ये वैल्यू पॉसिबल नहीं होगी कॉस के लिए, है ना। तो हमें सिर्फ ये वाला फैक्टर लेना है, कौन सा, four cos square theta minus three equal to zero, ये बन जाएगा cos square theta equal to कितना, तीन बटे चार, ठीक है। अब ये हो जाएगा cos square theta equal to में कितना, तीन बटे चार है ना, तो हम इसे लिख सकते हैं क्या, अंडर रूट तीन बटे दो का स्क्वायर, है ना। और आपको पता है जब कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर अल्फा होता है तो होता क्या है, तब थीटा बराबर होता है n pi plus minus cos में किसकी वैल्यू अंडर रूट तीन बटे दो होती है, तीस की, तीस मतलब पाई बाई सिक्स है ना, प्लस माइनस। जब कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर अल्फा हो तो क्या होता है व्यापक मान theta is equal to n pi plus minus pi by three है ना। तो भाई पचपन में कौन सा ऑप्शन सही हो गया, बी वाला जो ऑप्शन है वो पाई बाई थ्री नहीं पाई बाई सिक्स ना, साठ तीस अंश का मान होता है ना, तो पाई बाई सिक्स, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पचपन में बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलेगा, जवाब देते जाएंगे मेरे साथ में ही ना, बेहतरीन क्वेश्चंस का कलेक्शन है, मजा आएगा, आप भी लगाते जाइए तब मजा आने वाला है। ठीक है, चलिएगा आगे बढ़ेंगे साहब, देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, सत्तावन, छप्पन मिस हो गया क्या, चलिए छप्पन भी एक बेहतरीन क्वेश्चन था, कहें तो आ, मैं उसे लिख लेता हूं। पचपन छप्पन, छप्पन में दिया गया था, तो क्वेश्चन मिस है वो छूटा है, देखिएगा लिखा हुआ था सात कॉस स्क्वायर थीटा, बहुत छोटा क्वेश्चन था, सात cos square theta plus three sine square theta is equal to four दिया गया था। तो हमें थीटा का व्यापक मान निकालना था। हम क्या करेंगे, हमें पता है कि हम सात से चार अलग कर लें, चार अलग कर लें कॉस स्क्वायर थीटा, तो तीन और बनेंगे, तो तीन वाले से हम तीन कॉमन ले लें, है ना भाई। चार को सात से हमने क्या किया, सात को तोड़ दिया, चार प्लस तीन, हम चाह रहे हैं कि cos square theta plus sine square theta बना लिया जाए, तो तीन हमने लिया कॉमन और यहाँ ब्रैकेट में बचेगा sine square theta cos square theta plus sine square theta equal to four हो जाएगा भाई। ये आ जाएगा four cos square theta equal to कितना, ये तीन बच, ये तीन हो गया, उधर घटे के जाके एक आ जाएगा और यहां से आ जाएगा cos square theta equal to एक बटा चार। और आपको पता है कि इन दिस कंडीशन ये हो जाएगा हमारा कॉस स्क्वायर थीटा और ये हो जाएगा हमारा कॉस स्क्वायर पैंतालीस अंश, पैंतालीस अंश का मान हो जाएगा ये, है ना। अच्छा कितना हो जाएगा, एक बटे चार लिखा हुआ है, एक बटे चार, पैंतालीस का नहीं, पैंतालीस को एक बटे काट साठ, साठ, साठ का मतलब pi by three, pi by three. तो ये कितना हो जाएगा, जब आपको पता है कि कॉस स्क्वायर थीटा बराबर कॉस स्क्वायर अल्फा होता है तो थीटा बराबर क्या होता है, n pi plus minus alpha, तो n pi plus minus alpha यानी कि n pi plus minus pi by three हो जाएगा इसका आंसर, है ना। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सत्तावन, फिफ्टी सेवन। अटेम्प्ट करते जाइए, आप भी मेरे साथ अटेम्प्ट करते जाइए, तभी मजा आने वाला है। देखिएगा यहाँ पे ये लिखा हुआ sine cube x plus sine x cos x plus cos cube x is equal to one. तो यहां पे हमको निकालना है थीटा का व्यापक मान, एक्स का व्यापक मान निकालना है। देखिएगा एक छोटा सा काम करेंगे, यहाँ पे हम चाह रहे हैं कि साइन क्यूब एक्स और इन दोनों को एक साथ रख लिया जाए, तो ये हो गया हमारा साइन क्यूब एक्स और ये प्लस का आ जाएगा cos cube x is equal to, और इसको उधर भेज दीजिए, ये आ जाएगा वन माइनस का साइन एक्स और कॉस एक्स, ठीक है, इतना आ गया। देखिए साइन क्यूब एक्स यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे a cube plus b cube का, a cube plus b cube का फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा हमारे पास कितना, sine x plus cos x, a plus b होता है, a plus b into a square plus b square minus a b, sine square x plus cos square x minus sine x cos x. तो भाई sine square x plus cos square x की जगह पे हम वन रखेंगे, वन माइनस ये आ जाएगा साइन एक्स और आ जाएगा कॉस एक्स, ठीक है। अच्छा, इक्वल टू, इक्वल में ये हमारे पास है ऑलरेडी, तो ये आ जाएगा वन माइनस का साइन एक्स और क्या है साथ में कॉस एक्स है। हम इधर लाएंगे तो फैक्टर हमें लेना पड़ेगा, एक आ जाएगा फैक्टर हमारा वन माइनस का sine x into cos x के रूप में कॉमन आ जाएगा, और दूसरे ब्रैकेट में जो बचेगा वो साइन एक्स बचेगा प्लस का कॉस एक्स बचेगा, और जो ये माइनस का इधर आया ये माइनस का वन बचेगा, इक्वल टू जीरो। दो फैक्टर हो चुके हैं हमारे पास, हम दोनों को सॉल्व करेंगे और अपने ऑप्शंस को ढूंढे, ढूंढने की कोशिश करेंगे। चलेगा, अब देखिए अगर हम मान लीजिए कि ये वाला फैक्टर जीरो के इक्वल करते हैं, पहला वाला वन माइनस का sine x cos x equal to zero करते हैं, तो ये sine x cos x equal to कितना आ जाएगा वन, और दो से दोनों तरफ करिए मल्टीप्लाई तो two sine x cos x equal to two, यानी कि sine two x equal to कितना आ जाएगा टू, और ये क्या हो जाएगा अमान्य हो जाएगा, क्योंकि साइन की जो वैल्यू होती है वो माइनस वन से प्लस वन के बीच में होती है, टू नहीं होगी, तो ये अमान्य हो जाएगा। दूसरे वाले फैक्टर की तरफ ले चलेंगे आपको, ये लिखा हुआ है sine x plus cos x is equal to minus one equal to, sine x plus cos x minus one equal to zero आएगा, तो हम इसको वन कर देंगे। और आपको पता है ऐसी सिचुएशन में क्या करते हैं हम, भाई साइन का जो गुणांक होता है और जो कॉस का गुणांक होता है दोनों को ले लेते हैं, तो वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर अंडर रूट टू, दोनों साइड हमें क्या करना है अंडर रूट टू से भाग दे देना है, तो ये कितना आ जाएगा एक बट्टे अंडर रूट टू, और ये भी आ जाएगा एक बट्टे अंडर रूट टू, और इधर भी आ जाएगा एक बट्टे अंडर रूट टू, है ना, कर दिया हमने। हाँ चलिएगा, एक तो हम ये कर सकते हैं, दूसरा इसे, इसे भी करना ही होगा, तो ये क्या बन जाएगा भाई, ये बनेगा एक बटे अंडर रूट दो है ना, एक बटे अंडर रूट दो किसकी वैल्यू हो जाएगी, मान लीजिए कि हमने इसको बना दिया कॉस, कॉस वाला बना देते हैं, तो ये आ जाएगा कॉस में कितना, ये आ जाएगा x minus pi by four, pi by four, भाई ये cos A cos B cos pi by four हो जाएगा, और साइन ए साइन बी हो जाएगा, इक्वल टू कितना आ जाएगा, ये भी आ गया हमारा कॉस पैंतालीस, कॉस पैंतालीस, पैंतालीस का मतलब पाई बाई फोर, और आपको पता है इस सिचुएशन में क्या हो जाएगा, x minus x pi by four is equal to हो जाएगा कितना, two n pi, two n pi plus minus pi by four होता है, ठीक है। एक बार आप प्लस ले लीजिए यहाँ पे, तो ये आ जाएगा x माइनस का pi by four equal to two n pi plus pi by फोर। तो यहाँ से x इक्वल टू आ जाएगा, जब हम प्लस ले रहे हैं तब की बात हो रही है, x इक्वल टू आ जाएगा टू एन पाई और ये आके pi by four plus pi by four ये मिला के हो जाएंगे कितने, पाई बाई टू। अच्छा, यानी कि पहला वाला बी वाला ऑप्शन भी हो सकता है। और एक बार अगर हम यहाँ से माइनस लेते हैं, है ना, तो देखिए क्या आने वाला है, तो ये आ जाएगा x इज इक्वल टू, भाई अगर हम यहाँ पे जहाँ पे माइनस लेंगे तो x minus pi by four ये हो जाएगा equal to two n pi minus का पाई बाई फोर, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और x इज इक्वल टू आ जाएगा टू एन पाई। तो टू एन पाई भी आ रहा है और two n plus pi by two भी आ रहा है, मतलब कि ऑप्शन ए भी आ रहा है और ऑप्शन बी भी आ रहा है, दोनों ऑप्शन आ रहे हैं। तो ये भी सही होगा, ये भी सही होगा, और ऐसा दिया कहाँ है, सी वाला ऑप्शन, यानी कि सत्तावन में जो सी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर जरूर लिखेंगे, शुभी पाठक जी, एस के मैथ्स सी, ठीक है, चलिएगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा यहाँ पे, सत्तावन में सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर देखेंगे अट्ठावन, ये क्लियर हो रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, एक बार बताते जाएंगे जहां पे दिक्कत समझ में आएगी। चलिएगा, अट्ठावन लिखा, find the general value of theta given tan three theta is equal to minus one, ये गिवन है और हमको निकालना क्या है, हमें निकालना है यहाँ पे इसकी जनरल वैल्यू, ठीक है। तो ये आ जाएगा tan three theta equal to minus one दिया गया, माइनस वन का मतलब होता है कि हम लिख सकते हैं इसको माइनस पाई बाई फोर, ये लिखा जा सकता है, ठीक है। तो आपको पता है थीटा इज इक्वल टू, जब tan theta is equal to tan alpha होता है तो थ्री थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा n pi, n pi plus alpha, है ना, माइनस का पाई बाई फोर। तो ये हो जाएगा हमारा three theta equal to, theta equal to हो जाएगा n pi by three minus pi by twelve, है ना। और ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है ना, पहला है ना दूसरा है ना तीसरा है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन अट्ठावन में सही हो जाएगा, अट्ठावन का जो डी होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर देखेंगे उनसठ, अटेम्प्ट करते जाइए आप भी, मजा तभी आने वाला है। देखिएगा ये लिखा हुआ है tan theta plus pi by twelve equal to three tan theta minus pi by twelve. हमें इसको सॉल्व करना है और निकालना है थीटा का व्यापक मान। यहां देखते हैं, अगर हम छोटी सी एक बात करें यहां पे तो हम इसे यह भी लिख सकते हैं, क्या इसे लिखा जा सकता है tan tan theta plus pi by twelve divided by, हमें पता है कि हमें कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाना ही पड़ेगा तभी कुछ आने वाला है। तो ये आ जाएगा theta minus pi by twelve is equal to है थ्री। कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई कर दिया जाए, कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई करेंगे, योगांतरा अनुपात अप्लाई करेंगे तो ये ऊपर हो जाएगा tan theta plus अरे उसके साथ एंगल है ना और बड़ा, ये हो जाएगा tan theta plus pi by twelve plus, ऊपर प्लस कर रहे हैं, tan theta minus pi by twelve, ये हो गया, और डिवाइडेड बाई यही नीचे माइनस हो जाएगा tan theta plus pi by twelve minus tan theta minus pi by twelve equal to तीन प्लस एक और ये तीन माइनस एक हो जाएंगे। अब देखिए ऊपर हम इसको साइन और कॉस में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा साइन थीटा प्लस साइन, इसको ए मान लो ए और इसको मान लो बी, तो हो जाएगा sine A cos B plus cos A sine B. तो साइन ए प्लस बी का सूत्र बन जाएगा ऊपर, तो यानी कि ये बनने वाला है हमारे पास साइन ए मतलब theta plus pi by twelve plus theta minus pi by twelve. अब देखो जो एलसीएम आएगा वो एलसीएम नीचे वाले एलसीएम से कट जाएगा, नीचे भी बस सब कुछ बन रहा है लेकिन साइन ए माइनस बी का सूत्र बनेगा, साइन ए माइनस बी का सूत्र बनेगा साइन, तो ये हो जाएगा theta plus pi by twelve, sine cos जब चेंज करेंगे तो नीचे बन जाएगा साइन ए माइनस बी, तो ए ये है, माइनस का हो जाएगा थीटा और प्लस का हो जाएगा pi by twelve equal to कितना हो जाएगा भाई, इधर चार हो जाएगा और इधर ये दो हो जाएगा। इन दोनों को कैंसिल कर देंगे, कैंसिल हो जाएंगे। इसके बाद थीटा को थीटा से कैंसिल कर देंगे, पाई बटे बारह, पाई बटे बारह, दो पाई बटे बारह यानी कि पाई बाई सिक्स हो जाएगा। और यहां पे क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा sine two theta equal to इधर दो बचेगा इंटू साइन में पाई बाई कितना सिक्स, पाई बाई सिक्स का मतलब क्या हो गया तीस अंश, तीस अंश का मान कितना हो जाएगा एक बट्टे दो, दो से दो काट दिया जाए तो sine two theta equal to आ जाएगा वन, और वन किसका मान होता है साइन में पाई बाई टू का, नब्बे का मान है ना। तो कितना आ जाएगा ये साइन थीटा बराबर साइन थीटा बराबर साइन अल्फा जब होता है तो जो व्यापक मान होता है two theta equal to कितना हो जाएगा एन पाई, दिख रहा है ना, कट तो नहीं रहा, एक मिनट। तो जो व्यापक मान हो जाएगा वो हो जाएगा n pi n pi plus minus one की पावर एन इंटू ये पाई बाई टू, थीटा बराबर कितना आ जाएगा n pi by two plus minus one की पावर एन और ये आ जाएगा पाई बाई फोर, ठीक है, एन पाई बाई टू, ठीक है, माइनस वन की power n pi by four, कौन सा ऑप्शन आ गया यहाँ पे, पहला वाला जो ऑप्शन आ गया फिफ्टी सेवन का वो क्या हो गया, फिफ्टी नाइन का करेक्ट हो गया, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, यही इसका मान होगा, ठीक है, चलेगा। इसे आप और अपने तरीके से छोटा कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे साहब, सिक्सटी, सिक्सटी में भी हमको व्यापक मान ही निकालना, find the general value of theta. देखिए लिखा हुआ two sine square theta, two sine square theta. हम चाह रहे हैं कि टू साइन स्क्वायर थीटा को भी थोड़ा सा मैनेज किया जाए और इसको भी जैसे साइन स्क्वायर टू थीटा लिखा हुआ है ना, इस टाइप का कुछ बनाया जाए। तो एक बात हमको पता है कि हम इसे लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा है और ये साइन स्क्वायर टू थीटा लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसे हम साइन स्क्वायर टू थीटा इधर रहने दिया जाए, यह आ जाएगा साइन स्क्वायर टू थीटा को इधर रोका जाए। ये जो वन है ना, इसको लिखा जाए क्या, वन प्लस वन, दो लिख दिया हमने, और टू साइन स्क्वायर थीटा हम इसका कॉस टू थीटा का सूत्र बनाना चाह रहे हैं, आ जाएगा वन माइनस में आ जाएगा कितना, टू साइन स्क्वायर थीटा। अभी हमने कुछ किया नहीं, इस टू को वन प्लस वन लिखा और इसको इधर भेज दिया है, है ना। फिर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sine square two theta equal to one minus, नहीं नहीं ये प्लस हो जाएगा, one minus two sine square theta आपको पता है किसके बराबर होता है, ये कॉस टू थीटा के बराबर होता है, कॉस टू थीटा के बराबर होता है, कन्वर्ट हो गया ये, है ना, ये कॉस टू थीटा हो गया। और ये क्या है हमारे पास साइन स्क्वायर टू थीटा दिया गया है, साइन स्क्वायर टू थीटा को हम तोड़ देंगे कॉस में, है ना, तो ये कितना आ जाएगा one minus cos square two theta, sine square theta बराबर क्या होता है one minus cos square theta, तो बस यहाँ टू थीटा टू थीटा हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा वन प्लस में कॉस टू थीटा। इस वन से ये वाला वन कैंसिल आउट कर दिया जाए। अब दोनों को इधर उठा लिया जाए, अगर इधर उठाएंगे तो आपको पता है कि कॉस, या उसको उधर ले जाओ कॉस थीटा ले जाएंगे, cos two theta equal to हो जाएगा, ब्रैकेट में आ जाएगा हमारे पास कॉस टू थीटा प्लस का वन इक्वल टू जीरो। दो चीज़ें मिल चुकी हैं, एक तो ये हो जाएगा हमारे पास कि cos two theta equal to zero आ जाएगा, तो इन दिस सिचुएशन ये क्या हो जाएगा, जब कॉस थीटा बराबर जीरो होता तो इसका व्यापक मान जो होता है वो क्या होता है भाई, वो होता है हमारा टू एन प्लस वन। ये ध्यान रखेंगे, ये थोड़ा सा चेंज होता है, ये थोड़ा सा चेंज होता है, कितना होता है ये टू एन प्लस वन और इंटू में पाई बाई टू, ये होता है, है ना। तो थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा, ये थीटा इक्वल टू हो जाएगा, थीटा इक्वल टू हो जाएगा, टू से डिवाइड करेंगे, टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा पाई बाई फोर, अब पाई बाई फोर का मल्टीप्लाई करिए तो कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा n pi by two plus इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो पाई बाई फोर ही रहेगा। अच्छा, ऐसा एक मान है, अभी अगले वाले से कभी रास्ता तलाशा जाए, एक मान है क्योंकि दोनों मान दिए गए हैं। देखो यहाँ पे ये मान भी है हमारे पास n pi by two plus pi by four, ये मान नहीं है यहाँ पे ऑप्शन में दिए नहीं गया, दूसरा तलाशते हैं। हाँ एन पाई ये है ही नहीं, तो इसका मतलब अभी दूसरा रास्ता भी हमको देखना पड़ेगा। काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन बनाया गया है ये। तो ये हो जाएगा cos two theta is equal to कितना, माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमको मिल जाएगा cos two theta is equal to कितना, कॉस पाई का मान होता है ये माइनस वन, है ना, किसका मान होता है ये, कॉस पाई का मान होता है माइनस वन, कॉस पाई हो गया। तो ये two theta is equal to हो जाएगा टू एन पाई और प्लस माइनस पाई।
डिवाइड कर दीजिए तो थीटा बराबर आ जाएगा n pi n pi plus minus का pi by two, n pi plus minus का पाई बाई टू। ये ऑप्शन बी बी में मिल रहा है, मतलब कि ये वाला भी कहीं ना कहीं से हमको मिलेगा। अब उसकी तलाश में हम जरूर निकलेंगे, ठीक है। चलिएगा सिक्सटी में दूसरे वाले ऑप्शन की तलाश में भी निकलना पड़ेगा अभी। देखिएगा यहाँ पे दिया क्या था हमको, two sine square theta plus sine square two theta equal में दिया गया था दो, है ना। हम इसको तोड़ेंगे, ये आ जाएगा two sine square theta plus, भाई इसका स्क्वायर अगर लगा देंगे, मान लीजिए साइन टू थीटा का होल स्क्वायर कर दें तो हो जाएगा two sine theta cos theta का होल स्क्वायर, तो हो जाएगा फोर, और ये हो जाएगा हमारे पास साइन स्क्वायर थीटा, और ये हो जाएगा cos square theta equal to में आ जाएगा टू, है ना। अब देखिएगा इक्वल में आ गया हमारे पास टू आ गया, हम्म दोनों तरफ से दो लेके कॉमन काट दिया जाए, ये आ जाएगा sine square theta plus two sine square theta cos square theta equal to one, इसको उधर भेज दिया जाए तो ये आ जाएगा two sine square theta cos square theta. अब देखिए इधर आ जाएगा बराबर उधर जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, तो one minus sine square theta हो जाएगा, जो बन जाएगा cos square theta. Cos square theta को इधर उठा लीजिए तो ये माइनस का आ जाएगा कितना, cos square theta equal to zero. अब आप यहाँ पे कॉस स्क्वायर थीटा कॉमन लीजिए तो ये आ जाएगा two sine square theta minus का वन इज इक्वल टू हो जाएगा जीरो, है ना। अब आपको पता है दो फैक्टर मिल जाएंगे, एक cos square theta is equal to zero मिलेगा तो थीटा इज इक्वल टू हमको n pi plus minus alpha होता है तो एन पाई मिल जाएगा। दूसरा, जब हम ये वाला फैक्टर लेके चलेंगे two sine square theta minus one equal to zero, तो ये बन जाएगा sine square theta is equal to एक बटे दो, एक पैंतालीस, यानी कि साइन स्क्वायर ये पाई बाई फोर का मान होता है, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा n pi plus minus pi by four. Sine square theta बराबर साइन स्क्वायर अल्फा जब होगा तो इसका व्यापक मान होता है theta is equal to n pi plus minus plus minus alpha, है ना। तो n pi plus minus pi by four, कौन सा ऑप्शन हो गया भाई, यही बी वाला जो ऑप्शन है वो मैच कर रहा है, अब पूरा पूरा मैच कर रहा है, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सिक्सटी का जो बी होगा वो करेक्ट होगा। चलेगा, आप भी अटेम्प्ट करते जाइए, मजा तभी आने वाला है, है ना। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन। सिक्सटी वन में कह रहा है कि इसके बराबर होगा, ये हमको बताना है। देखिएगा हमको एक बात समझ में आ रही है कि ऊपर कॉस थ्री थीटा है तो मतलब इनसे भी जुगाड़ हो सकता है। अगर हम कॉस फोर थीटा और कॉस टू थीटा को एक साथ लेके कॉस सी प्लस डी का सूत्र लगा दें तो मामला हल हो सकता है। देखिएगा तो cos C plus cos D, two into cos C plus D बटे दो, तो cos four theta plus two theta six theta बटे दो, यानी कि कॉस थ्री थीटा बन जाएगा ये। Okay, cos C minus D, cos चार थीटा माइनस दो थीटा यानी कि दो थीटा बचे दो, यानी कि कॉस थीटा।
कॉस थीटा प्लस का सेम कॉस थ्री ए को चुपचाप वैसे ही रखना रहने दीजिए बाइज्जत। ए है सब जगह वैसे ए ही लिखा जाए, ए ए डिवाइड में आएंगे। यही सेम काम इन दोनों के साथ करेंगे। साइन सी प्लस डी तो आपको पता है two sine C plus D बटे दो, तो ये आ जाएगा साइन थ्री थीटा हो जाएगा, थ्री ए हो जाएगा, है ना भाई, छः हो जाएंगे बटे दो तीन हो जाएगा, इंटू कॉस, वही हमारा चार में दो गए दो, एक बचेगा कॉस ए बचेगा, plus sine three A, sine three A tan three A, ऊपर देखिए कॉमन है, ऊपर कॉस थ्री ए कॉमन है, ले लिया कॉमन, बचा क्या, बचा two cos A plus one, और नीचे आइए, नीचे साइन थ्री ए कॉमन है पूरे से, साइन थ्री ए, ये तो एलेवेंथ का क्वेश्चन है, two cos A plus one, इन दोनों को कैंसिल आउट कर दिया जाए, कैंसिल कर दिया हमने, बचा क्या, कॉस थ्री ए बटे साइन थ्री ए, ये हो गया हमारा cot three A, cot three A, कौन सा ऑप्शन सही हो गया, 61 का सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया, है ना, 61 का इकसठ का सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलिएगा सत्येंद्र वर्मा जी, बिल्कुल सर ये बी वाला नहीं, टेन नहीं बनेगा सर, ऊपर कॉस है ना इसलिए कॉट बनेगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे साहब, 62 बेहतरीन question, cos theta is equal to इतना दिया हमें, कॉस टू थीटा निकालना है, और आप बताइए कि कॉस, कॉस टू थीटा कब निकलेगा, मतलब आपको क्या निकालना है, two cos square theta minus one, ये निकालना है आपको, two cos square theta minus one, तभी तो बनेगा कॉस टू थीटा। आइए कॉस को स्क्वायर कर देते हैं दोनों तरफ, स्क्वायर करिए, इसी का स्क्वायर कर दीजिए दोनों साइड, करिए भाई स्क्वायर, एक मिनट, ये आ जाएगा cos square theta, cos square theta equal to, इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, वन बाई फोर हो जाएगा, इसका भाई A square plus one by A square plus two A B होता है तो सिर्फ टू बचेगा, ठीक है। एक काम करो, ये जो दो है ना इसको दे दो, एक दो इसको दे दो, तो ये आ जाएगा टू कॉस स्क्वायर थीटा, और इधर सिर्फ टू बचा है, इधर क्या बचा, one by two into A square plus one by A square, multiply कर दो सभी में, टू बचा है, टू का मल्टीप्लाई तो ये प्लस का वन हो जाएगा, ठीक है। इस वन को इधर भेज दीजिए, इस वन को प्लस के वन को इधर भेज दीजिए, इधर भेजेंगे तो बन जाएगा two cos square theta minus one, two cos square theta minus one equal to आ जाएगा कितना, वन बाई टू। भाई हमने वन बाई टू बचा, ये टू एक किया है, इसको दिया था वन बाई फोर से, और इस टू का एक बटे दो का मल्टीप्लाई किया है अंदर, तो एक बटे दो A square plus one by A square, ये कॉस टू थीटा है, यही कॉस टू थीटा है, और कॉस टू थीटा की वैल्यू हमको मिल गई A square plus one by A square. बताइए एक बटे दो ए स्क्वायर प्लस एक बटे ए स्क्वायर, कौन सा ऑप्शन सही हो गया, 62 का जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो गया, है ना।
चलिएगा, कौन सा ऑप्शन सही हो गया इसमें? सी वाला ऑप्शन जो है 62 का करेक्ट हो गया। ठीक है, ये वीडियो डिलीट नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे साहब। यहां पे दिया गया है कि tan two tan A equal to three tan B. ये क्वेश्चन का आंसर याद रहे तो बहुत अच्छा रहेगा, है ना, ये याद रहे तो बहुत अच्छा रहेगा। देखिए हमें पूछा क्या गया, पहले हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे। क्या पूछा गया है हमसे? साइन टू बी बटे five minus cos two B. तो देखिए साइन टू बी को अगर हम टेन के टर्म में कन्वर्ट करना चाहें, क्योंकि मामला यहां पे सब कुछ टेन के टर्म में है, तो इसे हम लिख सकते हैं क्या, two tan B, two tan B divided by one plus tan square B, है ना, ये टेन का होता है, और डिवाइडेड बाई ये हो जाएगा five minus one minus tan square B, cos two B का सूत्र लगा रहे हैं टेन के टर्म में, और डिवाइडेड बाई कितना, one plus tan square B. One plus tan square B, one plus tan square B, LCM आएगा ऊपर नीचे से जो कैंसिल आउट हो जाएगा, जो बचने वालों में से बचेंगे वो बचेंगे two tan B divided by कितना भाई, फाइव से इधर मल्टीप्लाई कर दो, ये आ जाएगा कितना, five plus five tan square B, minus के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, प्लस का टेन स्क्वायर बी हो जाएगा। चलिए अब ये हो जाएगा पांच में एक घटेंगे चार, ऊपर कितना है दो टेन बी, दो टेन बी और डिवाइडेड बाई पांच में एक गए चार, चार प्लस छह टेन स्क्वायर बी। ठीक है, बाकी अगर आपको याद होता तो ये स्टेप करने की जरूरत नहीं थी, सीधा ये मल्टीप्लाई हो जाता है ना। ये मैंने लिखने लिखा इसलिए है क्योंकि आपको क्लियर हो रहा है। ये स्टेप, इस ये वाला स्टेप लिखने की जरूरत नहीं थी, ये वाला जो पूरा हमने लिखा सीधा ये लिखते और पांच से मल्टीप्लाई करके सीधा ये लिखते। चलिए दो ऊपर से कॉमन लीजिए, नीचे से भी कॉमन लीजिए, टू टेन बी बटे में कितना आ जाएगा ये two plus three tan square B, मतलब वो ऑप्शन जो हमको दे देगा टेन बी बटे two plus three tan square B, वही करेक्ट ऑप्शन होगा, है ना। तो हम यहाँ पे ऑप्शन उठा रहे हैं, प्रश्न आपको याद रहे तो बड़ा अच्छा रहेगा। टेन ए माइनस बी उठाइएगा, टेन ए माइनस बी, ये क्यों उठा रहे हैं क्योंकि हमें पता है कि tan A minus tan B और टेन ए की जगह पे अगर हम रखेंगे तो हमें क्या रख, रख, टेन ए की जगह पे क्या रख सकते हैं, तीन बटे दो टेन बी, तो क्या होगा एक टेन बी बचेगी ऊपर, तो ये हो जाएगा टेन ए माइनस बी, इसलिए हम उठा रहे हैं टेन ए माइनस बी। सूत्र क्या है हमारे पास, वही tan A minus tan B divided by one plus tan A tan B. चलिए टेन बी ए की जगह पे हम रख सकते हैं, टेन ए की जगह पे रख सकते हैं क्या, तीन बटे दो टेन बी, तीन बटे दो टेन बी और माइनस का कितना? टेन बी। अब देखिए क्लियर हो रहा होगा, दो से एलसीएम लेंगे, दो कटेगा तो तीन टेन बी माइनस दो टेन बी, एक टेन बी बचेगा, मतलब मामला नजदीकी है, इक्वल टू वन प्लस तीन बटे दो टेन बी, टेन ए की जगह पर रख रहे हैं तीन बटे दो टेन बी और इंटू में एक टेन बी पहले से है, एलसीएम लीजिए दो, तो कितना आ जाएगा three tan B minus two tan B, ऊपर बचा टेन बी डिवाइडेड बाई ये कितना आ जाएगा two plus three tan square B. कौन सा ऑप्शन आया? बिल्कुल सही था, सी वाला ऑप्शन ही करेक्ट आएगा, है ना। तिरसठ में सी ऑप्शन करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर चौसठ देखेंगे साहब। एक छोटा सा क्वेश्चन है ये, चौसठ, सिक्सटी फोर है ना, सिंप्लीफाई करने का हाई स्कूल लेवल का क्वेश्चन है ये। देखिएगा, लिखा sine x minus sine three x, नीचे लिखा हुआ sine square x minus cos square x. नीचे से हमको थोड़ा सा क्लू मिल रहा है कि कॉस टू थीटा का फार्मूला बन सकता है, लेकिन अगर इसमें माइनस कॉमन लिया जाए तो, तो एक काम करते हैं, यहां से भी माइनस कॉमन लेते हैं, यहां से भी माइनस कॉमन लेते हैं, तो मामला बराबरी पर छूट जाएगा। तो हमने ऊपर भी चेंज किया, साइन थ्री एक्स माइनस का साइन एक्स डिवाइडेड बाई, नीचे कॉमन लिया तो cos square x minus sine square x हुआ, कितना हो जाएगा अब ये कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का साइन स्क्वायर एक्स। ऊपर फार्मूला लगाएंगे sine C minus sine D का, sine C minus sine D का सूत्र होता है two into cos C plus D बटे दो, तो ये हो जाएगा two into cos three x plus x, चार एक्स बटे दो, तो दो एक्स आ गया, into sine C minus D बटे दो, तीन एक्स माइनस एक्स, दो एक्स बटे दो, एक्स आ गया, डिवाइडेड बाई, और नीचे ये क्या है cos two x, cos two x से कॉस टू एक्स काट दीजिए, कितना आ गया टू साइन एक्स। कौन सा ऑप्शन सही हो गया? चौसठ में डी ऑप्शन करेक्ट हो गया, है ना, सिक्सटी फोर का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव में दिया गया sine square A plus sine square B plus sine square C equal to क्या होगा। ऐसी सिचुएशन में मैंने आपको बताया है कि ऐसे ऑप्शंस को निकाल, या तो आपको याद हो, और अगर याद नहीं है ये सारे रिजल्ट, तो सबसे अच्छा तरीका है कि आप इसे इक्विलेटरल ट्रायंगल में लेके जाएं, यानी कि यहां पे आप पुट करें ए इज इक्वल टू, यहां पे आप पुट करें A equal to B equal to C equal to कितना साठ डिग्री, सब जगह पे आप साठ डिग्री पुट कर दें तो देखिए कितना हो जाएगा। अब साइन स्क्वायर साठ प्लस साइन स्क्वायर साठ प्लस साइन स्क्वायर साठ, थ्री साइन स्क्वायर साठ, थ्री इंटू साइन स्क्वायर साठ का वैल्यू रखेंगे अंडर रूट तीन बटा दो, तो ये आ जाएगा तीन बटे चार, यानी कि नौ बटे चार। वो ऑप्शन करेक्ट होगा जो हमको आंसर देगा नौ बटे चार, है ना, जो नौ बटे चार ऑप्शन आंसर देगा, उत्तर देगा, वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। देखते हैं और कैलकुलेट करते हैं कि नौ बटे चार कौन सा ऑप्शन दे रहा है। भाई इसके साथ आओ, यहाँ पे कॉस साठ प्लस कॉस साठ प्लस कॉस साठ, एक बटे दो प्लस एक बटे दो प्लस एक बटे दो, यानी कि इसका आंसर जो आएगा तीन बटे दो आएगा। अच्छा ये कितना हो जाएगा भाई? ये हो जाएगा टू इंटू वन प्लस एक बटे दो गुड़े एक बटे दो गुड़े एक बटे दो, एक बटे आठ। एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा? ये आ जाएगा दो गुड़े नौ बटे आठ। सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा नौ बटे चार। संभावना है कि यही ऑप्शन करेक्ट होगा, लेकिन कहीं ऐसा भी हो सकता है कि अगला ऑप्शन भी आ जाए, तो उसे भी हम उस मिथक को भी तोड़ते हैं। Cos C plus cos D है तो वही सेम ऑप्शन रखा गया है, गलती हुई होगी, है ना, तीन बटे दो। इसके पास आइए, ये आ जाएगा कितना, वन प्लस एक बटे दो इंटू एक बटे दो इंटू एक बटे दो, भाई कॉस साठ इंटू कॉस साठ इंटू कॉस साठ, तो एक बटे आठ। कितना आया ये? ये आया नौ बटे आठ। आना क्या चाहिए, नौ बटे चार। तो नौ बटे चार कौन सा ऑप्शन हमको दे रहा है? बी वाला ऑप्शन दे रहा है। तो 65 का कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पैंसठ का बी करेक्ट होगा सर, सत्येंद्र सर, है ना। पैंसठ में क्वेश्चन नंबर लिखा करिए साथ में, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, एक बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये 66, लाजवाब क्वेश्चन है ये, है ना। इसमें अगर सेट कर ले गए तो सेट हो जाएगा, वरना टाइम भी पूरा सेट हो जाएगा और क्वेश्चन सेट नहीं होगा। देखिएगा, ये लिखा हुआ है alpha plus beta equal to pi by two, और दूसरा दिया गया है beta plus gamma equal to alpha. तो हमें रिलेशन निकालना है, हमें रिलेशन निकालना है टेन अल्फा टेन बीटा और टेन गामा के बीच में। तो टेन अल्फा बराबर कह रहा क्या होगा, ये दिखाना है। तो यहां पे आओ पहले, ये हमको दिया गया है, इन्होंने दिया है कि alpha plus beta equal to कितना, पाई बाई टू। हम एक काम करते हैं, दोनों साइड टेन लेते हैं, तो ये हो जाएगा टेन अल्फा प्लस बीटा, यानी कि tan alpha plus tan beta divided by one minus tan alpha tan beta. और ये टेन नब्बे, टेन नब्बे का मान अनडिफाइंड, अनडिफाइंड का मतलब एक बटा जीरो है ना। क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा और हमारे पास आएगा one minus tan alpha tan beta equal to one, और ये हमको दे देगा क्या, टेन अल्फा टेन बीटा बराबर वन। ठीक है, ये दे दिया इसने। आगे इसमें भी आप टेन लीजिए, इन्होंने दिया क्या है, B plus gamma beta plus gamma equal to alpha, both side tan लीजिए तो ये आ जाएगा tan beta plus tan gamma equal to में तो इधर आ जाएगा tan alpha divided by one minus टेन बीटा और टेन गामा। लेकिन अभी मामला बनेगा नहीं, एक काम छोटा सा कर लीजिए। देखिए यहाँ पे रिलेशन इसने क्या दिया, अल्फा और बीटा का दिया था ना, ठीक है ठीक है। ये अब क्या करो, उसको उधर ट्रांसफर कर लो, गामा को उधर भेज दिया जाए, है ना। ये हो जाएगा अल्फा माइनस बीटा आ जाएगा ना, इधर गामा को यहीं रहने दो, इसे लिख दीजिए अल्फा माइनस बीटा। अब लीजिए, क्योंकि हम tan alpha into tan beta की जगह पे वन भी तो रखना चाहते हैं, है ना, उसमें सिंप्लीफाई बहुत करना पड़ेगा। अब देखिएगा टेन गामा इक्वल टू कितना हो जाएगा ये, tan alpha minus tan beta divided by one plus tan alpha और tan beta. Tan alpha plus tan beta की जगह पे वन रखेंगे तो ये वन प्लस वन यानी कि टू हो जाएगा, टू का इधर गुणा हो जाएगा, ये आ जाएगा two tan gamma equal to tan alpha और माइनस का टेन बीटा। याद आया ना, tan alpha plus tan beta की जगह वन रख सकते हैं, तो वन प्लस वन टू हो गया, टू से इसको गुणा हो गया, टेन अल्फा चाहिए अब हमको, तो टेन अल्फा बराबर कितना आ जाएगा, two tan gamma plus tan beta, है ना, टू टेन गामा, तो कितना आ गया, टेन अल्फा बराबर two tan gamma, two tan gamma plus tan beta, यानी कि बी वाला ऑप्शन छाछठ में क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, है ना साहब। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए, सड़सठ लिखा हुआ साइन सैंतालीस प्लस साइन इकसठ अंश माइनस साइन ग्यारह अंश माइनस साइन पच्चीस अंश इक्वल टू, ये किसके बराबर होगा, ये हमको बताना है सड़सठ में। छोटा सा काम करेंगे, ये साइन सैंतालीस अंश के साथ ले लीजिए, इसका कॉम्बिनेशन लीजिए साइन ग्यारह। ऐसा कर क्यों रहे हैं, क्योंकि हमें कुछ उम्मीद है यहाँ से कि अगर हम इन दोनों को जोड़ेंगे, है ना, तो हो सकता है कि घटाएंगे तो 45 में घटेगा तो कितना बचेगा यहाँ पे, एक ये हो जाएगा हमारे पास चार और इधर हो जाएगा तीन, चौंतीस, है ना, ठीक है। तो एक तो जुड़ेगा जब अट्ठावन, उनतीस बन जाएगा ये, भाई ये हो जाएगा छः और ये हो जाएगा कितना पाँच, छप्पन। करते हैं पहले इनको दोनों को साइन सी और इनके साथ इसको ले लीजिए प्लस साइन इकसठ अंश और माइनस साइन पच्चीस अंश। लगाइए सूत्र sine C minus sine D, तो ये बन जाएगा two into cos C plus D बटे दो, पैंतालीस और ग्यारह कितने हो जाएंगे, सॉरी पैंतालीस नहीं, यहाँ पे सैंतालीस है, माफी चाहेंगे, सैंतालीस है ना, फोर्टी सेवन है, सैंतालीस, ये उनतीस हो जाएगा, अट्ठावन होगा बटे दो उनतीस हो जाएगा, ये उनतीस अंश हो गया। अच्छा घटाएंगे इनको तो छत्तीस और अठारह आ जाएगा, ये अठारह के लिए परेशान थे, साइन अठारह हो जाएगा, है ना, plus sine C minus D, two into sine C plus D बटे दो, Sine C plus D बटे दो, नहीं नहीं कॉस होता ना पहले, कॉस सी प्लस डी बटे दो, तो दोनों को ऐड करेंगे, इकसठ और पच्चीस, ये छः हो जाएगा आठ, छियासी, है ना, और छियासी का आधा करेंगे तैंतालीस आ जाएगा, into sine A minus B, इकसठ माइनस पच्चीस कितना बचेगा, छत्तीस, तो छत्तीस यानी कि साइन अठारह बन जाएगा। साइन अठारह हम दोनों से कॉमन ले सकते हैं, तो दो साइन अठारह हमने लिया कॉमन, बचा क्या यहाँ पे, कॉस उनतीस प्लस कॉस तैतालीस। इन दोनों में लगाएंगे सूत्र cos C plus cos D का, तो टू इंटू साइन अठारह, two into into cos C plus D बटे दो, कॉस कितना हो जाएगा, नौ तीन बारह की दो एक और चार दो बहत्तर, छत्तीस हो जाएगा, ये कॉस छत्तीस हो जाएंगे, कॉस छत्तीस हो गया इंटू, फिर कितना हो जाएगा, दोनों को घटा लेंगे, कॉस ही रहेगा ए माइनस बी, तो ये बनेगा चौदह बचेंगे, चौदह यानी कि सात, ठीक है, दो दूनी चार हो गया, चार और कॉस सात डिग्री भी आ गया साथ में, साइन अठारह का मान रख दिया जाए, साइन अठारह का मान होता है अंडर रूट पाँच माइनस वन बटे चार, और कॉस छत्तीस का मान रखा जाए अंडर रूट पाँच प्लस वन बटा चार। देखिए इस वाले चार से तो ये वाला चार कट जाएगा और ये आ जाएगा हमारे पास कॉस सात अंश इंटू ये हो जाएगा A plus B A minus B पाँच माइनस एक, यानी कि ऊपर आ जाएगा चार, नीचे भी आ जाएगा चार, दोनों कैंसिल हो जाएंगे और ये कॉस सात अंश आपके सामने होगा, है ना। तो सड़सठ में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे क्वेश्चन नंबर अड़सठ, sixty eight, sine two A plus sine two B equal to one by two और cos two A plus cos two B equal to three by two. हमें वैल्यू निकालनी है किसकी, cos square A minus B. अच्छा, अब आपको इशारा करते हैं, बताते हैं कहाँ जाना पड़ेगा कॉस स्क्वायर बी को निकालने के लिए। हमें लगा अगर इसको हम थीटा मान लेते तो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है हमको, है ना। ए माइनस बी को अगर हम थीटा मान लेते तो कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू निकालनी है, और कॉस स्क्वायर थीटा हमको मिलेगा कहाँ से? हमें पता है कि cos two theta equal to कितना होता है, two cos square theta minus one. तो कॉस स्क्वायर थीटा हमको कैसे मिलेगा, ये बन जाए वन प्लस, हमें वैल्यू किसकी निकालनी, one plus cos two theta by two की, ये वैल्यू हमको निकालनी है, तब ये हमारा कॉस स्क्वायर थीटा बन जाएगा। ठीक है, हम निकालेंगे। एक काम करते हैं, इसे इक्वेशन वन बना देते हैं और ऊपर वाले को इक्वेशन टू बना देते हैं, दोनों को जोड़ देते हैं। दोनों को वर्ग करके हम जोड़ेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बनेगा, ऊपर बनेगा sine square two A Plus cos square two B plus two sine two A sine two B plus cos square two A plus cos square two B plus two cos two A plus cos, दोनों इक्वेशंस को वर्ग करके जोड़ा जाएगा तो sine square two A plus cos square two A मिला के वन बना देगा, plus sine square two B plus cos square two B मिला के वन बना देगी, प्लस यहां पे आएगा टू ए बी होता है ना, तो ये आ जाएगा two two sine two A sine two B sine two B plus, और इधर two cos two A cos two B, यानी क्या आ जाएगा two cos two A cos two B, और इधर वर्ग करके जुड़ेगा एक बटे चार प्लस नौ बटे चार, ये आ गया। अच्छा अब देखिएगा हम दो कॉमन ले सकते हैं, दो कॉमन भी ले सकते हैं, यहां से दो कॉमन लेंगे, देखिए वन प्लस वन टू हो जाएगा, टू लीजिए कॉमन तो कितना आ जाएगा one plus cos two A cos two B लिख लीजिए, cos two A cos two B plus sine two A sine two B equal to कितना हो जाएगा दस बट्टे चार, पांच बट्टे दो, पांच बट्टे दो। अच्छा ये सूत्र बन गया हमारा कॉस ए माइनस बी का, ये क्या बन गया cos two A minus B, cos A cos B, ये माइनस बी का बन गया, लेकिन अब ये जो दो इंटू में था ये डिवाइड में जाएगा, पांच बट्टे चार, और जो ये प्लस वन था इधर माइनस में चला जाएगा, नो डाउट है ना, हमें वैल्यू निकालनी है। अब ये बन गया कॉस टू ए, अब देखिएगा ये हो गया cos two A, half angle में इसे चेंज किया जाए, हाफ एंगल में जब आप इसे चेंज करेंगे तो आप पाएंगे कि ये बन जाएगा कॉस स्क्वायर, कितना कॉस स्क्वायर स्क्वायर कितना हो जाएगा ये ए माइनस बी, धनराज उठाओ, cos square A minus B हो जाएगा और माइनस का वन इक्वल टू आ जाएगा पाँच बट्टे चार माइनस का वन, इन दोनों को कैंसिल आउट कर दिया जाए, है ना, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा cos square A minus B equal to ये पाँच बटे आठ हो जाएगा, ये दो है ना इंटू में, ये पाँच बटे आठ बन जाएगा, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। तो सड़सठ में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, अड़सठ में डी वाला ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिएगा नेक्स्ट देखेंगे, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 69 देखेंगे, उनहत्तर। क्वेश्चन नंबर 69 हमसे कह रहा है कि, अ, tan x equal to B by A, तो हमको इसकी वैल्यू निकालनी है, निकालेंगे।
एक काम करें, ऊपर से ए कॉमन लो, जबरदस्ती कॉमन लीजिए ऊपर से ए, तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा वन माइनस का b by a divided by, नीचे से भी ए कॉमन लिया जाए one plus b by a, और ये कैंसिल हो गया भाई कॉमन के बाद, प्लस, और ये भी आ जाएगा रूट में, बी बाई ए बना रहे हैं, है ना, तो one plus b by a divided by one minus b by a. अब जहां पे बी बाई ए है वहां पे टेन एक्स रखा जा सकता है, तो रखा जाए, तो ये रूट के अंदर आ जाएगा कितना, वन माइनस का tan x divided by one plus tan x plus, यहां रूट के अंदर आ जाएगा वन प्लस टेन एक्स और divided by one minus tan x. LCM लेंगे तो ये वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा और ऊपर बनेगा हमारे पास वन माइनस टेन एक्स, है ना, वर्गमूल से बाहर निकल जाएगा, plus one plus tan x का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, स्क्वायर बनेगा और ये ऊपर बन जाएगा one plus tan x divided by, और नीचे हो जाएगा a plus b a minus b, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी, दूसरे ब्रैकेट में a minus b, a square minus b square, यानी कि ये बन गया one minus tan square a, one minus tan square x. ये दोनों कैंसिल हो गए, ऊपर क्या बचा टू और नीचे टू इंटू वन बटा रूट में आ जाएगा कितना, भाई अगर इसे हम कॉस में कन्वर्ट करते हैं साइन कॉस में, तो ऊपर हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर एक्स माइनस का साइन इनवर्स एक्स और डिवाइड में आ जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, रूट निकलेगा ऊपर जाएगा तो कॉस एक्स बनेगा, है ना, रूट से निकलेगा तो ऊपर ये कॉस एक्स बन जाएगा, कॉस एक्स बन गया डिवाइडेड बाई रूट के अंदर बचेगा cos square x minus sine square x, ये कॉस टू एक्स के बराबर होता है। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन 69 का जो है करेक्ट हो जाएगा, 69 का डी करेक्ट होगा, है ना। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 70। 70 में लिखा हुआ four sine inverse x plus cos inverse x equal to pi, हमें वैल्यू बतानी कि क्या आएगी, है ना। अब देखिएगा भाई, एक छोटा सा काम करेंगे यहाँ पे, हम फोर को लिख देते हैं थ्री साइन इनवर्स एक्स, और यहाँ पे sine inverse x plus cos inverse x बनेगा, और sine inverse x plus cos inverse x की जो वैल्यू होती है वो पाई बाई टू होती है, तो ये हो गई pi by two equal to कितना हो गया पाई, इस पाई को उधर जाके घटा दिया जाए, sine inverse x equal to, भाई पाई में पाई बाई टू घटेगा, यानी कि एक सौ अस्सी में नब्बे घटेगा तो नब्बे बचेगा, यानी कि पाई बाई टू ही बचेगा। ये थ्री जो है इधर इनटू में, उसे यहीं रहने दिया जाए अभी, अब अगली लाइन में कर लेते हैं। Sine inverse x equal to ये आ जाएगा, अब तीन दूनी छः, पाई बाई सिक्स हो जाएगा। एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, साइन पाई बाई सिक्स का मतलब होता है थर्टी, तीस अंश, कितना आ जाएगा एक बटे दो। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सत्तर का जो बी ऑप्शन होगा वो सेवेंटी का बी जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखेंगे, इकहत्तर।
सेवेंटी वन में कह रहा है कि if tan inverse two x plus tan inverse three x equal to pi by four then the value, x की वैल्यू निकालनी है हमको। देखिएगा हम यहाँ फार्मूला अप्लाई कर रहे हैं tan inverse x plus tan inverse y का। सीधी सी बात है कि ये कितना हो जाएगा, tan inverse x plus y, तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस तीन एक्स डिवाइडेड बाई वन माइनस तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर, यानी कि दो एक्स इंटू तीन एक्स इजक्वल टू कितना, ये भी हो जाएगा भाई टेन पाई बाई फोर, ये हमारे पास पाई बाई फोर है, कोई बात नहीं, ठीक है। ये कितना हो गया, ये हो गया पाँच एक्स बटे one minus six x square, ये टेन इनवर्स इसके साथ जाएगा, पाई बाई फोर बनेगा, टेन पाई बाई फोर का मान कितना होता है वन, ये हो जाएगा five x equal to one minus six x square, सबको इधर ले आओ तो ये आ जाएगा छः एक्स स्क्वायर प्लस पाँच x minus one equal to zero, है ना। कितना आ गया छः एक्स स्क्वायर धन छः एक्स माइनस का x minus one equal to zero. अब आप यहाँ पे एलसीएम लीजिए, सॉरी सिक्स एक्स कॉमन लीजिए, कितना आ जाएगा एक्स प्लस वन, यहाँ माइनस का वन कॉमन लीजिए तो ये भी हो जाएगा x plus one equal to zero. X के दो मान आएंगे, एक माइनस का वन आएगा और एक बटे छः आएगा। जो माइनस वन होगा उसे सेटिस्फाइड नहीं करेगा, है ना, यहाँ पे रखिएगा, और माइनस वन जो है उसे सेटिस्फाइड नहीं करेगा, इसलिए माइनस वन को हम छोड़ देंगे और x is equal to कितना एक बटे छः ले लेंगे, है ना। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेवेंटी वन का जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिएगा करते रह जाएंगे, साथ में करेंगे तो मजा आएगा। आप लोग जवाब नहीं दे रहे हैं आज, आज रुके हुए हैं एकदम, वरना आप लोग सैलाब ला देते हैं जवाबों का। सेवेंटी टू दिया गया है कि if cos inverse a by x plus cos inverse one by a equal to, एक काम करते हैं छोटा सा, यहां पे अप्लाई करते हैं cos inverse x plus cos inverse y, तो क्या होता है भाई, cos inverse x plus cos inverse y का फार्मूला क्या होता है, x into y, x into y, तो ये आ जाएगा a by x into one by a, ठीक है। प्लस होता है तो माइनस आता है, माइनस रूट के अंदर होता है वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो वन माइनस पहला ए स्क्वायर बट्टा एक्स स्क्वायर और into one minus y square, तो one minus one upon a square equal to same इसके साथ अप्लाई होगा, तो कितना आ जाएगा ये बी बाई एक्स। देखिए दोनों तरफ कॉस इनवर्स कॉस इनवर्स रहेगा, खत्म हो जाएगा, बी बाई एक्स उसकी टेंशन हम नहीं ले रहे, माइनस रूट के अंदर हमारा वही आएगा कितना वन माइनस का B square by x square और दूसरा रहेगा इनटू में ही one minus one upon b square. अब आप देखेंगे कि ए से ए कटेगा, बी से बी कटेगा, कट जाएगा। One upon x, one upon x यहाँ कटेगा, दोनों तरफ प्लस के रहेंगे तो ये कुल मिला के पूरा टर्म से ही कट जाएगा, पूरा पद कट जाएगा। वन अपान एक्स भी खत्म, है ना भाई। एक बटे एक्स यहाँ बचा है, अब एक बटे एक्स यहाँ बचा, तो एक बटे एक्स और एक बटे एक्स भी दोनों प्लस के हैं, दोनों हटा दिए जाएंगे और दोनों तरफ वर्ग कर दिया जाए। दोनों तरफ वर्ग करेंगे तो रूट हट जाएगा। हमारे पास सिर्फ इतना बचा है, माइनस रूट के अंदर और माइनस रूट के अंदर, दोनों तरफ हम वर्ग करेंगे तो वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा, वन माइनस ए स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में कितना, one minus one minus one upon a square, और ये बचा हमारे पास one minus b square by x square, one minus एक बटे बी स्क्वायर। ठीक है, इसका वन का मल्टीप्लाई किया जाए तो आ जाएगा वन माइनस एक बटे ए स्क्वायर, माइनस हो जाएगा ए स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर का माइनस गुणा करेंगे, ए स्क्वायर बटे में एक्स स्क्वायर माइनस माइनस हुआ प्लस ए स्क्वायर बटे ए स्क्वायर होगा, कटेगा तो एक बटे एक्स स्क्वायर बचेगा, x square is equal to same इसके साथ आ जाइए। वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो one minus one upon b square, b square upon x square का मल्टीप्लाई करेंगे, b square upon x square और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और one upon x square, one upon x square से वन अपान एक्स स्क्वायर को काट दीजिए, इस वन से इस वन को काट दीजिए और एलसीएम ले लीजिए। अभी नहीं, अभी नहीं, वन अपान बी स्क्वायर को इधर उठा लो, इधर उठा लो, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा one upon b square minus one upon a square equal to, इधर ए स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर उसको प्लस में इधर ले जाइए तो आ जाएगा ए स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर माइनस का हो जाएगा बी स्क्वायर बटे एक्स स्क्वायर। ठीक है, अब एलसीएम लीजिए इधर तो आ जाएगा a square minus b square divided by आ जाएगा a square b square, LCM आ जाएगा और a square minus b square बटे एक्स स्क्वायर आ जाएगा, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। अब आ जाएगा x square is equal to a square b square, x is equal to आ जाएगा प्लस माइनस का ए बी, तो x is equal to a b आएगा, दूसरा आएगा माइनस ए बी, दोनों वैल्यू आ रही हैं, लेकिन आप यहाँ माइनस ए बी रखिएगा सेटिस्फाइड नहीं करेगा, संतुष्ट नहीं करेगा, है ना, चेंज होके आ जाएगा। आप दोनों जगह रखिएगा तो माइनस ए बी संतुष्ट नहीं करेगा, मैं रख नहीं रहा हूं। आप यहाँ पे जहां पे एक्स है वहां पे ए बी रखिएगा, माइनस का ए बी रखिएगा, वो कैंसिल करेंगे तो दोनों एल एच एस और आर एच एस इक्वल नहीं आएंगे। तो इस कंडीशन में सिर्फ ये वाला मान लिया जाएगा प्लस वाला, ठीक है, इसे आप सेटिस्फाइड करवाइएगा, दोनों इक्वल नहीं आएंगे। जहां पे कॉस इनवर्स माइनस एक्स बचे बने तो वहां पे पाई माइनस से बदल दीजिएगा, pi minus cos inverse x, है ना, दोनों इक्वल नहीं आएंगे। आगे बढ़ेंगे हम साहब, सेवेंटी थ्री सेवेंटी थ्री एक बढ़िया क्वेश्चन है। यहाँ पे हमें टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है। <clears throat> देखते हैं। तो पहले तो सीधी सी बात है कि ये जो दो है, दो एक अन्नम दो दो दूनी चार, इससे काटा जा सकता है। अब यहाँ पे साइन इनवर्स एक्स बचा। इस साइन इनवर्स एक्स को उठा के इधर ले जाएँगे तो साइन पाई बाई टू हो जाएगा। इधर देखें, ये हो जाएगा three sine two A two theta divided by पाँच plus four cos two theta equal to, भैया ये साइन इनवर्स ये इधर हो गया हमारा, इनवर्स में जो था साइन उधर गया और ये पाई बाई टू के साथ मिल गया। अब ये इनको उनको टेन में कन्वर्ट कर लीजिए, टेन ही निकालना है तो टेन में कन्वर्ट कर लिया जाए। टेन में कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा ये? Three into two tan theta upon one plus tan square theta होता है, वो हम एलसीएम लेंगे नीचे वाले से कैंसिल हो जाएगा क्योंकि कॉस टू थीटा भी तो नीचे बैठा है। तो ये फाइव इंटू आ जाएगा वन माइनस का tan square theta plus four, इसका जो एलसीएम आया कॉस टू थीटा बराबर क्या होता है? कॉस टू थीटा बराबर होता है वन माइनस का tan square theta one plus tan square theta divide में होता है। भाई इसका हमने एलसीएम लिया तो one plus tan square theta जो साइन के साथ आया तो वो दोनों कैंसिल आउट हो गए। कितना आ गए? फोर वन माइनस का टेन स्क्वायर थीटा। नहीं नहीं ऊपर तो प्लस होगा ना इसमें, नहीं हाँ हाँ ठीक है, नीचे प्लस होता है, नीचे प्लस होता है, यहाँ माइनस होता है, ठीक है अब सही। चलिए कितना हो गया भाई ये? इक्वल टू कौन है? वन, इक्वल टू है वन, नब्बे का मान वन होता है, कितना हो जाएगा? छः, छः टेन थीटा और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा ये? पाँच प्लस पाँच टेन स्क्वायर थीटा, पाँच प्लस पाँच टेन स्क्वायर थीटा हो गया, plus four minus four tan square theta equal to कितना? वन। कितना हो जाएगा ये? छः टेन थीटा, है ना, छः टेन थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा भाई? पाँच चार नौ, इक्वल मल्टीप्लाई भी कर दीजिए लगे हाथ, नौ माइनस टेन स्क्वायर थीटा, है ना, प्लस हो जाएगा पाँच टेन स्क्वायर थीटा, माइनस के चार हैं तो ये प्लस का टेन स्क्वायर थीटा होगा, ठीक है। अच्छा ये अब सूत्र बन गया हमारा, किस चीज का सूत्र बन गया ये? ये बन गया, इसको सबको इधर उठा लाओ, टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, माइनस का छः टेन थीटा प्लस नौ इक्वल टू जीरो, ये सूत्र बन गया किसका? टेन थीटा माइनस थ्री का होल स्क्वायर बन गया इक्वल टू जीरो, है ना, A square minus two A B plus B square. तो ये अब वर्ग ले लेंगे तो दोनों तरफ क्या आ जाएगा? Tan theta minus three equal to zero, tan theta का वैल्यू कितना आ गया? थ्री आ गया। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तिहत्तर का जो सी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा, सेवेंटी थ्री का सी ऑप्शन करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सेवेंटी फोर।
ये लिखा हुआ है sec inverse one plus x square. देखिए sec inverse one plus x square लिखा है, अगर हम एक्स की जगह पे टेन थीटा रख दें तो one plus tan square theta है, सेक थीटा बनेगा, खत्म हो जाएगा, यानी कि x is equal to tan theta इसे सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी कि थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स। ये क्या बन गया, एक्स की जगह पे टेन थीटा रखिए तो हो जाएगा, अगर मान लो थोड़ी देर के लिए मेरी बात ध्यान देना, एक्स इज इक्वल टू हमने क्या रखा, टेन थीटा रख दिया, रख दिया तो क्या हो जाएगा, one plus tan square theta sec square theta हो जाएगा, और सेक स्क्वायर थीटा रूट के बाहर निकलेगा सेक थीटा होगा, तो सेक इनवर्स सेक थीटा यानी थीटा बचा, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स, तो टेन इनवर्स बन गया प्लस, और यहां पे भी अगर आप क्या रख दें, यहां पे भी रख दीजिए आप tan phi, y is equal to tan phi रख दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, सेक फाई, सेक फाई बटे ये कितना हो जाएगा, साइन फाई है वो सॉरी टेन फाई, नीचे आएगा tan phi, sec phi sec phi नीचे से काट दीजिएगा, one upon tan phi cosec, यानी कि फाई टेन फाई से सेटिस्फाइड कर रहा है, तो y is equal to tan phi रखा तो थीटा इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, tan inverse y, phi is equal to कितना हो जाएगा, टेन इनवर्स वाई। मतलब इसको अगर हम टेन में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो टेन इनवर्स वाई लिखा है, और इसको भी टेन में कन्वर्ट करिए, ये कॉट इनवर्स लिखा है ना, तो टेन में करेंगे तो ये टेन इनवर्स एक्स बन जाएगा, ये जेड है, यहाँ पे जेड है, ठीक है, तो ये हो जाएगा tan inverse z equal to कितना, पाई। सूत्र लगा दीजिए, कौन सा, tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z का कितना होता है, tan inverse x plus y plus z minus x y z divided by one minus x y minus y z minus का z s equal to pi. अब पाई इधर टेन इनवर्स है ना, तो टेन के साथ टेन पाई, टेन पाई का मान होता है जीरो, टेन पाई का मान कितना होता है जीरो, यानी कि आ गया x plus y plus z minus का x y z equal to ये जीरो में हो जाएगा। भाई जी हमने tan inverse tan pi zero रखा, टेन पाई का मान जीरो, तो ये मल्टीप्लाई में जाएगा जीरो हो जाएगा, यहां से हमको मिल जाएगा x plus y plus z equal to कितना, एक्स वाई जेड, और यही वैल्यू हमको निकालनी थी। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, 74 का जो डी ऑप्शन है वो क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, ठीक है, क्लियर हुआ ना, 74 तो क्लियर हो गया ना, आगे बढ़े ना, 75 की तरफ बढ़ा जाए, कदमों को धीरे ही सही लेकिन आगे बढ़ाते रहिए। चलिएगा, कौन सा ऑप्शन सही हो गया भाई, x plus y equal to कितना आ गया, x plus y plus z equal to आ गया x y z, D option correct हो गया। 75 देखेंगे, बस थोड़ी देर धैर्य और बनाए रखें, बहुत जल्द पहुंचने वाले हैं आगे हम। देखिए tan inverse x, sine inverse x है ये, रख दीजिए साइन इनवर्स एक्स। एक बात हमारे दिमाग में खटक रही है कि साइन इनवर्स एक्स है तो यहां पे कॉस इनवर्स एक्स बनना चाहिए, तभी पाई बाई टू होगा। Sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two, तो ये कॉट इनवर्स अभी लिखा हुआ है प्लस, तो हम चाहेंगे इस कॉट इनवर्स के लिए ट्राइंगल बना लिया जाए।
भाई अगर इसे आप कन्वर्ट करेंगे तो टेन इनवर्स बन जाएगा, टेन इनवर्स टू हो जाएगा ये, क्योंकि cot inverse one by x tan inverse x के बराबर होता है तो टेन इनवर्स टू बन जाएगा, इक्वल टू कितना है साहब, पाई बाई टू। अच्छा टू को हम लिख सकते हैं टू बाई वन, इसे लीजिए लंब, लंब बटे आधार, लंब मतलब परपेंडिकुलर इसका टू, बेस कितना हो गया वन, और इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा रूट फाइव, कितना आ जाएगा रूट फाइव। ये हो गया साइन इनवर्स एक्स प्लस, हम इसे कॉस में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये हो जाएगा कॉस इनवर्स, आधार बटे कर्ण, बेस बाई हाइपोटेनस, बेस कितना है वन, हाइपोटेनस कितना है अंडर रूट पांच, इक्वल टू कितना पाई बाई टू। और ऐसा कब होगा ये भाई हमें पता है कि साइन इनवर्स एक्स, ये दोनों एंगल अगर बराबर होते तभी तो पाई बाई टू होता है ना, sine inverse x plus cos inverse x बराबर पाई बाई टू होता है, यानी कि एक्स की जगह पे भी एक बटे अंडर रूट पांच होना चाहिए, एक्स की जगह पे भी एक बटे अंडर रूट पांच होना चाहिए, यानी कि 75 का जो ऑप्शन नंबर डी होगा वो क्या होगा, करेक्ट होगा। अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं आज आप प्रश्नों को, 75 में डी करेक्ट होगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ बढ़ेंगे। बेहतरीन क्वेश्चन, साइन स्क्वायर बहत्तर अंश माइनस साइन स्क्वायर साठ अंश की वैल्यू क्या होगी। अब देखिए सबसे अच्छा होगा कि आपको साइन बहत्तर, साइन अठारह, कॉस अठारह, साइन छत्तीस, साइन चौवन, कॉस चौवन, ये सारी वैल्यू रटी हो, साइन पंद्रह, टेन पंद्रह, ये रटी होनी चाहिए कंपटीशन फाइट करने के लिए, निकालने की जरूरत नहीं है एग्जाम टाइम, ये सब रटी होनी चाहिए, है ना। मुश्किल से दस पंद्रह मान ऐसे हैं जिनको आपको याद करना है। देखिएगा ये क्या है, sine square seventy two degree minus sine square sixty degree. Sine बहत्तर, साइन बहत्तर का मान होता है, चाहो तो बहत्तर को आप अठारह भी बना सकते हो, कॉस स्क्वायर अठारह हो जाएगा, है ना, नब्बे से चेंज कर दीजिए, अठारह बन गया, माइनस साइन स्क्वायर साठ अंश। कॉस अठारह की वैल्यू होती है, है ना, ये थोड़ी खतरनाक वैल्यू होती है, टेन प्लस कॉस है दो अंडर रूट पाँच डिवाइडेड बाई फोर, इसका स्क्वायर लगा है, लगा दीजिए। साइन साठ अंडर रूट तीन बटे दो का स्क्वायर, ठीक है, वर्ग करिए इसका। ऊपर भाई क्या होगा, वर्ग करके तो रूट हट जाएगा ऊपर वाला बस, और क्या होगा उसका, दस प्लस दो अंडर रूट पाँच और डिवाइड में कितना आ जाएगा सोलह माइनस तीन बटे चार। एलसीएम लीजिए, एलसीएम कितना आएगा, लासा कितना आएगा, सोलह, सोलह हो गया, ये कितना हो गया दस प्लस दो अंडर रूट पाँच माइनस भाई चार तिया बारह, बारह हो जाएंगे, ठीक है। कितना हो जाएगा ये, घटाएंगे दो अंडर रूट पाँच माइनस दो बटे सोलह, दो ऊपर से कॉमन लीजिए, अंडर रूट पाँच माइनस का वन, नीचे वाले को काट दीजिए, आठ हो जाएगा। अंडर रूट पाँच माइनस वन बटा आठ, तो छिहत्तर यानी कि सेवेंटी सिक्स में पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स का ए ऑप्शन जो होगा करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब, क्वेश्चन नंबर देखेंगे सेवेंटी सेवन, एक बेहतरीन क्वेश्चन, बस इसे टेक्निक से करना है। सेंट ये लिखा हुआ है, एक छोटी सी बात है, आपने बहुत पहले पढ़ी होगी, दसवीं में पढ़ी थी, tan theta, tan sixty minus theta into tan sixty plus theta, ये किसके बराबर होता है, ये टेन थ्री थीटा के बराबर होता है, है ना। सेम इसके साथ होता है sine theta sine sixty minus theta into sine sixty plus theta equal to one by four sine three theta, और कॉस के साथ भी होता है cos theta into cos sixty minus theta into cos sixty plus theta equal to one by four cos three theta. तो ये टेन के साथ होता है और हम ये बनाने की कोशिश करेंगे यहाँ पे। चलिएगा, ये छह लिखा है, है ना, ये क्या लिखा है, टेन छः, इसे रहने दीजिए, टेन छः डिग्री हो गया, ये हमारा थीटा है। अच्छा, साथ में उठा लीजिए, ये हो गया टेन, ये हो जाएगा, देखो छाछठ है ना, छाछठ को हम लिख सकते हैं सिक्सटी प्लस थीटा लिख सकते हैं ना, तो चाहे तो इसको पहले लिख लीजिए, टेन हो जाएगा हमारा कितना, ये सिक्सटी, सिक्सटी में कितना घटा दें, अठारह, साठ हमने घटा दिया, सिक्सटी माइनस अठारह बयालीस आ जाएगा। और इसको क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं सिक्सटी प्लस सिक्स, और इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं टेन अठहत्तर है ना, तो अठहत्तर मतलब कि साठ में अठारह जोड़ दिया जाए तो साठ प्लस अठारह, मामला बन रहा है थोड़ा थोड़ा सा, है ना। लेकिन अगर हमारे पास एक आइटम और होता तो टेन छः को तो पहले चुपचाप इनको अलग करिए, टेन छः डिग्री इंटू टेन, ये सिक्सटी प्लस सिक्स को अलग कर लीजिए, ये इसका दोस्त है, है ना, ये हो गया। अब देखिए इनके दोस्त ये हमारे पास, अगर हम इन दोनों को साथ में रखें, टेन सिक्सटी माइनस अठारह को और टेन सिक्सटी प्लस अठारह को अगर साथ में रखें, इन दोनों को साथ में रखें, तो इनके लिए कमी खल रही है सिर्फ एक आदमी की, किसकी, टेन अठारह, है ना। थीटा अगर मिल जाता है इनको, टेन थीटा यानी कि अठारह, टेन अठारह, टेन सिक्सटी प्लस अट्ठारह, टेन सिक्सटी माइनस अट्ठारह, ये मिल जाता। तो एक काम करते हैं, जो नहीं है उसको उपस्थित करवाया जाए। दोनों नीचे, ऊपर नीचे हमने क्या किया, मल्टीप्लाई और डिवाइड किया।
ठीक है, अब देखिए ये tan theta tan sixty minus theta tan sixty plus theta, ये वाला जो ऊपर वाला ये टेन थ्री थीटा बन जाएगा। और यहां पे आ जाइए, ये आ जाएगा टेन सिक्स डिग्री, टेन ये हो जाएगा सिक्सटी प्लस सिक्स। अब देखिए ये बना जाके हमारा टेन थ्री थीटा बन गया, ये तो ये टेन थ्री थीटा बन गया, यानी कि टेन थ्री थीटा का मतलब टेन इंटू अट्ठारह, यानी कि टेन चौवन, चौवन डिग्री, चौवन को हम लिख सकते हैं, ये इंटू में आ गया टेन चौवन, टेन चौवन को हम लिखेंगे सिक्सटी माइनस छः, डिवाइड में हमारे पास ये अभी चुपचाप बना है टेन अट्ठारह। अब यहां पे भी वो सूत्र बन चुका है फिर से, tan theta tan sixty plus theta into tan sixty minus theta, ये है ना आपके सामने, तो ये भी बन गया हमारे पास कितना, टेन थ्री थीटा, टेन छः थ्री थीटा मतलब थ्री इंटू छः डिग्री, छः डिग्री डिवाइडेड बाई कितना ऑलरेडी है हमारे पास कौन, टेन अठारह, तो कितना हो जाएगा छत्तीस अठारह, टेन अट्ठारह, टेन अट्ठारह बटे टेन अट्ठारह, दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, कितना बनेगा वन। कौन सा ऑप्शन होगा, डी वाला ऑप्शन सतहत्तर में क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, है ना, सतहत्तर का जो डी ऑप्शन होगा वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर अठहत्तर की तरफ। अठहत्तर कह रहा है कि find the general value of theta if, ये दिया गया है, हमको इसकी जनरल वैल्यू निकालनी है, है ना। हम्म, बढ़िया क्वेश्चन, देखिएगा हम इसे चाहें तो दो तरीके से कर सकते हैं। एक साइन कॉस में चेंज कर लिया जाए तो क्या बनेगा, ये ये बन जाएगा साइन ए थीटा और sine B theta equal to, भाई ये कॉस वाला होगा वन के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो ये कितना हो जाएगा cos A theta cos B theta. ठीक है, चलिए अब सबको उधर ले जाइए, ये आ जाएगा cos A theta cos B theta minus sine A theta और cos B theta equal to कितना, zero. Cos A cos B minus sine A sine B, ये कॉस ए प्लस बी का सूत्र बन गया, cos A theta plus B theta equal to कितना, जीरो। और आपको पता है जब कॉस थीटा बराबर जीरो होता है तो थीटा बराबर एन पाई, और टू एन क्या होता है, two n plus one into pi by two, है ना, अभी यूज किया था एक जगह, A theta plus B theta equal to, तब इसका व्यापक मान क्या होता है, टू एन प्लस वन, Into pi by two, pi by two, ठीक है। थीटा बराबर यहाँ से निकाला जाए भाई, ए ए प्लस बी इंटू में आ जाएगा, पाई यहाँ पे है ही ऑलरेडी हमारे पास, तो पाई बटे ए प्लस बी, और इस दो को जो बटा वाला दो है यहाँ भेजा जाए तो एन प्लस एक बटे दो हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 78 का डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे साहब क्वेश्चन नंबर 79 की तरफ। 79 इलेवेंथ का क्वेश्चन है अपनी ओल्ड बुक का, है ना। ये tan two theta equal to है टेन टू बाई थीटा, ये दिया गया है। आपको पता है कि टेन थीटा बराबर टेन अल्फा जब दिया होता है तो जो व्यापक मान होता है वो क्या होता है, two theta equal to n pi plus alpha, alpha मतलब टू बाई थीटा। अभी देखिए थीटा का मान हम सेपरेट करेंगे, ऐसे थीटा नहीं निकलेगा, है ना, सेपरेट करेंगे तो भाई क्या होगा, एलसीएम लीजिए इधर, तो ये आ जाएगा two theta equal to n pi theta plus two by theta, तो टू थीटा स्क्वायर हो जाएगा। तो ये आ गया टू थीटा स्क्वायर माइनस का एन पाई थीटा माइनस का टू इक्वल टू जीरो, तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, श्रीधराचार्य सूत्र लगाया जाए, माइनस बी तो एन पाई, माइनस का पाई है तो एन पाई हो जाएगा, plus minus under root B square तो n square pi square minus four A C, four A C minus minus plus हो जाएगा और सोलह हो जाएगा ना, दो दूनी चार दूनी और चार गुणे चार सोलह हो जाएगा, upon two A, two A two into two यानी क्या आ जाएगा फोर, तो n pi plus minus n square pi square बटे सोलह, ये वाला सी वाला ऑप्शन जो है सेवेंटी नाइन का करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एट्टी देखेंगे। आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, सब्र के इम्तहान। बहुत तगड़ा आपने सब्र और लगातार आप जुड़े रहे, है ना, ये बहुत ही शानदार था, एक प्रेरणादायी ऊर्जा दे रहा था लगातार। अब देखिएगा, ये लिखा हुआ है cos three theta cos five theta minus cos seven theta cos nine theta equal to होगा, किसके इक्वल होगा? एक काम करते हैं, सूत्र तभी बन पाएगा जब हम क्या करें, टू से मल्टीप्लाई कर दें और टू से डिवाइड कर दें, तो जो डिवाइड वाला उसको हम बटे में ले लें और मल्टीप्लाई वाले को मल्टीप्लाई कर दें, कितना आ जाएगा टू कॉस थ्री थीटा और ये cos five theta minus two इसके साथ भी आएगा टू, ये हो जाएगा कॉस सेवन थीटा और कॉस नाइन थीटा, ठीक है।
Cos two cos A cos B, cos A plus B plus cos A minus B होता है, ठीक है। तो भाई ए प्लस बी पांच तीन आठ थीटा हो जाएगा, ठीक है, plus cos A minus B, तो तीन थीटा माइनस पांच थीटा कितना बचेगा, टू बचेगा, माइनस का बचेगा तो कॉस के अंदर minus, cos minus theta cos A theta होता है, माइनस यहाँ भी कॉस, यहाँ पे क्या करेंगे cos two cos A cos B cos A plus B plus cos A minus B, minus के हो जाएंगे, माइनस का मल्टीप्लाई भी साथ में कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा, जब जोड़ेंगे दोनों को तो सोलह थीटा हो जाएगा, जब दोनों को घटाएंगे तो नौ में सात यानी कि दो थीटा बचेंगे, सात में नौ घटेंगे माइनस दो थीटा और कॉस माइनस को एब्जॉर्ब कर लेता है, कोई दिक्कत ही नहीं, तो टू थीटा हो जाएगा, और यहाँ पे ये भी माइनस का होगा तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, बचेगा क्या हमारे पास, एक बटे दो cos eight theta minus cos सोलह थीटा। चलिए अब देखेंगे एक बटे दो into cos C minus cos D का सूत्र लगाएंगे, cos C minus cos D का सूत्र होता है two into sine C plus D बटे दो, साइन सी तो आठ थीटा चौबीस बारह हो जाएगा, into sine D minus D minus C बटे दो तो सोलह थीटा माइनस आठ थीटा, आठ थीटा यानी कि चार थीटा बनेगा, है ना, दो से दो को काट दीजिए, बचेगा क्या हमारे पास, ये बचा साइन फोर थीटा और साइन ट्वेल्व थीटा, इससे ज़्यादा हल नहीं कर सकते, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे, है ना, एट्टी में डी ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए ठीक है, क्लियर हुआ। हाँ, वेरी गुड मॉर्निंग सभी को, very good morning. Vijay Yadav sir हैं, विनोद गुप्ता सर हैं, जीरो टू इनफाइनाइट और सर गुड मॉर्निंग। चलिएगा, आज की क्लास आपको कैसी लगी? क्लास को ख़त्म होने के बाद क्लास के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये जो क्वेश्चंस का सिलेक्शन था, कलेक्शन जो था वो कैसा था। इस टाइप के क्वेश्चंस कई बार एग्जाम्स में आते हैं, इंपॉर्टेंट की दृष्टि से सारे हाई प्रोफाइल क्वेश्चंस ही उठाए गए हैं, बढ़िया क्वेश्चंस उठाए गए हैं, है ना, मतलब कि जिनके सॉल्यूशंस किए जा सकते हैं या इनके उत्तर भी हमें याद होने चाहिए, है ना। तो बढ़िया क्वेश्चन हम लोगों ने रखने की कोशिश की है। चलिएगा, तो कैसा लगा ये सेशन आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अपना प्यार और दुलार यूट्यूब के कमेंट सेक्शन पे उतार दीजिएगा। थैंक यू, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।